उसको सॉल्व करते हैं। तो ऐसे केस में चांसेस हैं कि आप मेंस में क्वेश्चन सॉल्व क्विक अटेंशन एनहांस करने के लिए मैं चाहूँगा हम लोग क्विकली एक बार uh, एक छोटा सा सेशन, मेडिटेशन सेशन करें। अपने आईज क्लोज करके एक बार पूरे रूम को आप फील करिए। आप जिस चेयर पे बैठे हैं उस चेयर को फील कर रहे हैं, टच फील कर रहे हैं, आपके फीट फ्लोर को टच कर रहे हैं, वहाँ सेंसेशन फील कर रहे हैं। पूरे रूम में चारों तरफ आप विजुलाइज कर रहे हैं, सामने वॉल है, पीछे कुछ है, कुछ और ऑब्जेक्ट्स रखी हुई है, वार्डरोब है, एट्सेट्रा। वापस अपनी बॉडी पे सेंसेशन लेकर आ रहे हैं, ब्रीथ इन कर रहे हैं, पानी आपका बाहर आ रहा है। हाँ भाई जी, मेल कर दिया।
Hello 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 hello. चलिए जी, तो <clears throat> आपका स्वागत एक बार फिर से किया जाए। हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो मेरे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होंगे और asl के साथ आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। एक बार जल्दी से बता दो, ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या, so that we can start today's wonderful सा सेशन। अब बताइए, ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या? बढ़िया हो गया, अच्छा हो गया सब कुछ जीवन में। तो चलिए कोई बात नहीं, ऐसा कभी-कभी होता रहता है, तो इसको लेकर के परेशान नहीं होते हैं। इसलिए मैं आपसे हमेशा ही स्टार्टिंग में पूछ लेता हूँ कि भैया बता दो यार, अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो उसको पहले ही सॉल्व कर लिया जाए, ताकि आपकी क्लास के ख़राब होने के बिल्कुल भी चांस ना रहें और आपकी क्लास एकदम परफेक्ट तरीके से चलती रहे। सही बात है ना? हम्म, चलिए बढ़िया, शुरू करें आज की क्लास को। तो आज हमको क्या करना है, आज हमको एक चैप्टर को ख से ख़त्म करना है जिसका नाम है Moving Charge And Magnetism। मतलब हमको गतिमान आवेश और चुंबकत्व नाम के चैप्टर को Oneshot में फिनिश करना है। देखो बच्चों, इस चैप्टर को मैं करा तो दूंगा बहुत अच्छे से, आज की पूरी क्लास के बाद में आप में कॉन्फिडेंस एक नंबर आ जाएगा, बट अगर आप चाहते हैं कि हमारी आज की मेहनत बहुत अच्छे से सफल हो तो पता है उसके लिए क्या ज़रूरी है? उसके लिए ज़रूरी है कि आज की क्लास में आप एक नोट्स कॉपी लेकर के मेरे साथ बैठें। जो जो चीज़ मैं आपको लिखवाऊंगा वो वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट होगी। आप नोट्स कॉपी में मेरे साथ साथ नोट्स बनाते हुए चलें। मतलब मेरा ये कहना है कि इस चैप्टर को समझने में मज़ा तभी आएगा जब आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते हुए चलेंगे। अगर आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते हुए चलेंगे, हम Oneshot में इस चैप्टर को बहुत खूबसूरत तरीके से कवर करेंगे, मैं आपको वादा कर रहा हूँ। इस चैप्टर के एंड में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ऐसी कोई चीज नहीं होगी जो asl को के बच्चे को नहीं आती होगी इस Oneshot के एंड तक। पर उसके लिए आपको मेरे साथ साथ नोट्स बनाते हुए चलना है, और अदरवाइज नोट्स नहीं बना रहे हो तो एटलीस्ट डेरिवेशन जब मैं करवाऊँ आज की क्लास में तो उस डेरिवेशन को मेरे साथ जरूर कर लेना है। ओके बेटा, आप सभी को पता होगा कि परसों से आपका रफ्तार जो है वो शुरू हो रहा है। तो रफ्तार अपने आप में किस तरह का बैच है इसके बारे में सारी जानकारी हम लोग इस संडे के लाइव सेशन में आपको ऑलरेडी दे चुके हैं। अब पता है किस चीज़ का समय है? अब समय है रफ्तार के टाइमिंग का कि कौन सी क्लास कब आने वाली है। तो टाइम टेबल रफ्तार का जो है वो आपको मिलेगा कल शाम को छः बजे। कल आपकी asl के ऊपर मेरी तो कोई भी क्लास नहीं है। अब परसों से मेरी क्लास रफ्तार के अंदर शुरू होगी, है ना। और रफ्तार का जो टाइम टेबल है कि कब कौन सी क्लास कैसे क्या होगी, वो टाइम टेबल आपको कहाँ मिलेगा? वो टाइम टेबल कल आपको मिल जाएगा शाम को छः बजे यूट्यूब पे एक वीडियो के माध्यम से। तो कल शाम को छः बजे तक का आपको इंतजार करना पड़ेगा। कल शाम को छः बजे जो है आपको टाइम टेबल मिल जाएगा। डन। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लाइक की जरूरत होगी। आप सभी को लाइक कर देना है, अपने दोस्तों में शेयर कर लेना है, सब्सक्राइब कर लो। और सब्सक्राइब करने का फ़ायदा तभी है जब आप बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन के साथ ओपन कर लो, ताकि यूट्यूब आपके साथ नाइंसाफ़ी बिल्कुल भी ना कर सके और यूट्यूब आपको सारे नोटिफिकेशन जो है वो टाइम टू टाइम भेजता रहे। एक विशेष बात, आप जीवन में अब जो कुछ भी करने वाले हैं एग्जाम तक, उसके लिए अगर आप चाहते हैं कि आप बेस्ट करें तो आपके अंदर जो चीज़ सबसे ज़्यादा अभी ज़रूरी है ना बेटा, वो है ज़िद। क्योंकि अब जब आगे परसों से रफ्तार शुरू होगा तो रफ्तार में आपको asl की तरफ से ताबड़तोड़ कंटेंट दिया जाएगा।
95% से ज़्यादा रफ्तार लाइव ही है, आपको पता है। तो टीचर लाइव आकर के आपके साथ बातचीत करते हुए आपको पढ़ाएंगे। तो मतलब कहते हैं ना कि इतना ज़्यादा बेस्ट करने के लिए वो कहते हैं पूरी कायनात लगी हुई है आपका रिजल्ट बनाने के लिए। और आप अपने रिजल्ट से पता है कितनी दूरी पे खड़े हो? आप अपने रिजल्ट से केवल और केवल इस दूरी पे खड़े हुए हो। अगर आपके अंदर से अभी निकल कर के आ जाए एक जिद कि नहीं यार मैं करूंगा और करके दिखाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं करके दिखाऊंगा, अगर ये जिद अभी आपके अंदर उत्पन्न हो जाए ना प्यारे बच्चों को रोक नहीं सकता यार आपको, कोई नहीं रोक सकता। ये जिद ही है जो आपको रोक के रखी है कि अभी आपने जिद ठान रखी मैं नहीं करूंगा, इस जिद को बदल दो कि मैं करके दिखाऊंगा। तो हैशटैग जिद करने की, इसलिए जिद कर कि भाई जिद करो कि कुछ करना है। <laughs> तो अभी सारे कमेंट बंद, कोई बच्चा कोई भी कमेंट नहीं करेगा, केवल एक ही कमेंट आना चाहिए कमेंट सेक्शन में, वो है हैशटैग जिद कर। फटाफट जल्दी, अभी केवल एक ही कमेंट आना चाहिए, अभी केवल एक ही कमेंट आना चाहिए और कोई कमेंट नहीं आना चाहिए, वो है हैशटैग जिद कर। अभी केवल एक ही कमेंट आना चाहिए <clears throat> और सारे कमेंट बंद कर दो। अभी हमें केवल एक ही कमेंट चाहिए, अभी केवल एक ही कमेंट आना चाहिए, फिर इस क्लास को शुरू करना है, इसके अलावा कुछ नहीं, केवल एक ही कमेंट आना चाहिए और वो कमेंट होगा हैशटैग जिद कर। फटाफट प्यारे बच्चों, फटाफट फटाफट झटाझट हैशटैग जिद कर। और अभी तक भी आपको ये पता ही नहीं है कि रफ्तार क्या चीज़ है, तो संडे को एक सेशन हुआ था, उस सेशन को ज़रूर से देख लीजिए। अब जैसे ही ashish singh lectures के मेन पेज पे जाएंगे अपने यूट्यूब चैनल के, वहाँ पे एक वीडियो मिलेगा आपको asl इवेंट के नाम से, तो asl इवेंट जरूर देख लेना, आपको आइडिया हो जाएगा। ये वो बैच है वैसे जो आपको अभी भी 100 में से 100 दिलवा सकता है, और ये बैच परसों से स्टार्ट हो रहा है। इसकी जो फर्स्ट लाइव क्लास है, रफ्तार बैच की फर्स्ट लाइव क्लास जो है वो हो जाना है 15 दिसंबर। इतनी शिद्दत के साथ में हिंदी माध्यम के बच्चों को asl वापस से 45 दिनों में इतने शानदार तरीके से कंटेंट पढ़ाने वाला है कि किसी को कुछ नहीं भी आता होगा तो वो बच्चा भी 90 प्लस के आगे खड़ा होगा। यह है रफ्तार की शक्ति। चलिए शुरू करें। ओके, तो हैशटैग जिद कर आ गया है बेटा। बाकी आपको जानकारी चाहिए तो उसके लिए ये सारे प्लेटफॉर्म्स अपने हैं, इनको आप ज्वाइन कर सकते हो। ये मोबाइल नंबर एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन मोबाइल नंबर आपकी सेवा में हाजिर हैं। एप्लीकेशन जिसकी जरूरत आपको परसों से बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है, उस एप्लीकेशन का नाम है ashish singh lectures प्रो, उसको ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल है अपना, इंस्टाग्राम हटा दो भले कोई दिक्कत नहीं है, व्हाट्सएप भी ज्वाइन कर लो। ये दो तीन जगह ज्वाइन करके रखने से आपको सारा टाइम टेबल वगैरह सब कुछ मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करें। विद्युत और चुंबक इनको अलग अलग पढ़ा जाता था, मतलब ऐसा लगता था कि विद्युत का विद्युत का चुंबक से कोई कनेक्शन नहीं है और चुंबक का विद्युत से कोई कनेक्शन नहीं है। इन दोनों को बिल्कुल सेपरेट रखते थे। क्या रखते थे? इन दोनों को बिल्कुल सेपरेट रखा जाता था। तो पहले ऐसा सोचा जाता था कि विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों बिल्कुल एक दूसरे से क्या है, अलग हैं। बाद में यह पता चला कि विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र भयंकर तरीके से आपस में कनेक्टेड है और उस कनेक्शन के बारे में पता चलने के बाद में विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र को अलग-अलग नहीं देखा गया, उनको साथ-साथ ही पढ़ा गया और वहां से इस चैप्टर की शुरुआत होती है। तो मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में लेके जाना चाहता हूं और बैकग्राउंड में छुपा हुआ है ऑर्स्टेड का प्रयोग। आप अच्छे से जानते हो कि अपने Oneshot में अपन जल्दबाजी नहीं करते, आराम से पढ़ाते हैं और अपने Oneshot में बच्चे को जीरो से पढ़ाया जाता है। तो इस चैप्टर की शुरुआत वास्तव में कहाँ से हुई मैं आपको बताना चाहूँगा। इस चैप्टर की शुरुआत हुई है ऑर्स्टेड के प्रयोग से। तो ऑर्स्टेड का प्रयोग, ऑर्स्टेड्स एक्सपेरिमेंट से इस चैप्टर की शुरुआत होती है। एक्चुअल में क्या हुआ, बड़ा मजेदार एक्सपेरिमेंट था। ऑर्स्टेड अपनी टेबल पर बैठ करके कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। क्या कर रहे थे? कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। सर परिभाषाओं के साथ सब कुछ, हाँ बेटा, रफ्तार के अंदर आपको सारी परिभाषाएं वगैरह सिखाई जाएंगी। वो Oneshot अलग टाइप के होंगे, रफ्तार के Oneshot में सब में परिभाषा वगैरह सब कुछ आएगा, ठीक है। सर मेरी क्लास इलेवन की फिजिक्स केमिस्ट्री वेस्ट हो गई, नहीं पढ़ी है सर, आशा 2025 में कवर हो जाएगा कि 100% आशा बनाया उसके लिए है। अभी बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, अब सब कुछ छोड़ो, इधर पढ़ाई पे ध्यान दो, अभी इधर पढ़ाई पे ध्यान देंगे। ऑर्स्टेड का प्रयोग क्या था, वो अपनी टेबल के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। उस एक्सपेरिमेंट में क्या था आपको मजा आ जाएगा सुन करके। कुछ नहीं था, फर्जी एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, कुछ ऐसे ही खेल रहे होंगे प्रतिरोध के साथ में। प्रतिरोध था, करंट बैटरी जुड़ी हुई थी और वो ऐसे ही कुंजी वुंजी लगा करके कुछ गेम खेल रहे थे। मतलब वो कोई ऐसे ही एक्सपेरिमेंट कर रहे थे अपना कुछ दूसरा, ठीक है। बस उनसे क्या हुआ, उनसे यह हुआ कि गलती से उस टेबल के ऊपर एक चुंबकीय कंपास रखा हुआ था, एक सुई रखी हुई थी, चुंबकीय सुई, इसको अंग्रेजी भाषा में कंपास कहते हैं।
कंपास या चुंबकीय सुई की एक खासियत होती है। क्या खासियत होती है? कंपास या चुंबकीय सुई की खासियत ये होती है कि अगर आसपास कहीं भी चुंबकीय क्षेत्र है तो ये सुई के अंदर क्या आता है? विक्षेप आता है, विचलन आता है। जैसे अगर आप अगर आप किसी अगर आप किसी चुंबक को इसके पास लेकर के जाओगे, यदि आप किसी चुंबक को इसके पास लेकर के जाओगे तो ये चुंबकीय सुई में विक्षेप आएगा, मतलब ये हिलेगी। ओके, मतलब चुंबकीय सुई, इसको हिंदी में कहते हैं चुंबकीय सुई। मैं सिंपल भाषा में समझाऊं तो चुंबकीय सुई एक ऐसी चीज है जिसको डिस्टर्ब करने के लिए, जिसको हिलाने के लिए, जिसको परेशान करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता होती है। अगर आपके आसपास चुंबकीय क्षेत्र है तभी इस सुई में क्या होगी? दिक्कत क्रिएट होगी, इसमें हिलावट आएगी, इसमें विचलन आएगा। ऑर्स्टेड क्या देखते हैं, ये ऐसे ही पड़ी हुई है इनकी टेबल के ऊपर। ऑर्स्टेड देखते हैं कि जैसे ही उन्होंने इस सर्किट को बंद कर करके स्टार्ट किया करंट का फ्लो, ऑर्स्टेड देखते हैं कि करंट के फ्लो करते ही इस सुई के अंदर विचलन उत्पन्न होता है। ओहो हो, ये क्या हो गया? मतलब जैसे ही अपन ने यहां पर, जैसे अपन ने यहां पर, जैसे अपन ने यहां पर करंट को फ्लो करवाया, करंट को शुरू कराया, करंट के शुरू करते ही एकदम से चुंबकीय सुई में क्या आ गया? विचलन आ गया। भाई ऑर्स्टेड का दिमाग खराब हो गया कि चुंबकीय सुई को डिस्टर्ब करने की शक्ति, चुंबकीय सुई को हिलाने की शक्ति, चुंबकीय सुई के अंदर विचलन उत्पन्न करने की शक्ति केवल इस दुनिया में एक ही बंदे के पास है और वो है चुंबकीय क्षेत्र। और यहां तो आसपास कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं है, फिर इसके अंदर विचलन कैसे हुआ? ऑर्स्टेड एक साइंटिस्ट थे, हमारी तरह छोटे बच्चे नहीं थे, तो उनको एक बात समझ में आ गई तुरंत कि भाई अभी मैंने जो किया है, मैंने क्या किया, करंट फ्लो कराई, मतलब करंट फ्लो कराने से इसके अंदर डिस्टर्बेंस आया है। बस फिर क्या था, ऑर्स्टेड ने एक्सपेरिमेंट को अलग अलग तरीके से करना शुरू कर दिया। उन्होंने इसकी डायरेक्शन को बदल के देखा। जब उन्होंने करंट की डायरेक्शन को बदल के देखा तो चुंबकीय सुई में विचलन भी बदल गया। जैसे मान लो अभी विचलन इस तरह से है, उन्होंने क्या किया, करंट की डायरेक्शन को चेंज कर दिया। मान लो अभी विचलन ऐसे हुआ ना इसके अंदर, उन्होंने करंट की डायरेक्शन को जब चेंज किया, साइंटिस्ट लोगों का यही काम होता है, साइंटिस्ट लोगों का यही काम होता है कि जो चीज़ देख रहे हो उसकी बाल की खाल निकालो। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने करंट की डायरेक्शन को चेंज करके देखा। तो जब उन्होंने करंट की डायरेक्शन को चेंज किया, अब करंट की डायरेक्शन को कैसे चेंज किया होगा, उन्होंने करंट की डायरेक्शन को चेंज करने के लिए बैटरी की डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया। तो बैटरी जो पहले ऐसे लगी हुई थी, उन्होंने बैटरी को ऐसे लगा दिया यूं। फिर उन्होंने बंद करके देखा, तो जब उन्होंने बैटरी को ऐसे कनेक्ट किया, जब बैटरी को ऐसे कनेक्ट किया, ये यहाँ से निकला, तब करंट ऐसे जाएगी, तो ये हो गई करंट की डायरेक्शन।
तो जब करंट की डायरेक्शन को रिवर्स किया गया, जब करंट की डायरेक्शन को रिवर्स किया गया, पता है वो क्या देखते हैं? जब करंट की डायरेक्शन को रिवर्स किया जाता है तो विचलन भी दूसरी डायरेक्शन में होता है। ये देखो, पहले विचलन इस डायरेक्शन में हो रहा था, अब विचलन इस डायरेक्शन में हो रहा है। तो कहने का मतलब करंट की डायरेक्शन बदलने से विचलन की दिशा भी बदलती है। फिर उन्होंने देखा करंट के मान को बढ़ा करके, करंट के मान को बढ़ाने पर विचलन बढ़ जाता है और करंट के मान को कम करने पे विचलन कम हो जाता है। तो इस प्रकार इस प्रकार ओर्स्टेड भाई साहब ने क्या किया, इस एक्सपेरिमेंट से एक कंक्लूजन निकाला, एक परिणाम निकाला। क्या? कि विद्युत धारा जो है, ये विद्युत धारा जो है, ये विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर रही है और ये चुंबकीय क्षेत्र इस कंपास को नचा रहा है। और ये एक्सपेरिमेंट किया गया था 1820 में। तो 1820 से पहले तो हमें यही लगता था कि विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र अलग अलग बला होती है, और बाद में समझ में आया कि करंट और चुंबकीय क्षेत्र का एक बहुत गहरा रिश्ता है। अगर आपकी करंट है तो आपकी करंट क्या उत्पन्न करती है? बिहार बोर्ड के लिए है क्या? शत प्रतिशत। आपकी करंट क्या उत्पन्न करती है? आपकी करंट उत्पन्न करती है चुंबकीय क्षेत्र, और वो चुंबकीय क्षेत्र जो है वो किसको हिलाने का काम कर रहा है? वो चुंबकीय क्षेत्र किसको हिलाने का काम कर रहा है? इस चुंबकीय सुई को हिलाने का काम कर रहा है। हाथ ऊपर करेंगे। ओर्स्टेड भाई साहब का एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया क्या? ओर्स्टेड भाई साहब का एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया क्या? साहब फटाफट हाथ ऊपर कर दो, जल्दी से हाथ ऊपर कर दो। ठीक है, अब इसका मैं सिंपल कंक्लूजन लिख रहा हूं, परिणाम लिख रहा हूं, ठीक है, क्योंकि हम लोग Oneshot कर रहे हैं तो मैंने आपको पूरा एक्सपेरिमेंट ओरली समझा दिया है और मैं सीधा इसके परिणाम पे आ रहा हूँ। शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चल रहे हैं अपन, तो मैं इसका सीधा आपको क्या लिखवा रहा हूँ, परिणाम। वेरी गुड बेटा। तो सीधा इसका परिणाम अपनी कॉपी में नोट कीजिए, डायग्राम आपने बना ही लिया होगा। लिखो, किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, किसी चालक तार में, किसी चालक तार में, किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, अर्थात गतिमान आवेश के कारण, अर्थात गतिमान आवेश के कारण अर्थात गतिमान आवेश के कारण, अर्थात गतिमान आवेश के कारण उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। कारण उसके चारों ओर, उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। इसे, इसे विद्युत धारा का, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव दिख रहा है क्या बेटा? ओके, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। मतलब इसको क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है magnetic effect of current. Third chapter में ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि करंट का मतलब क्या होता है। करंट का मतलब होता है बहते हुए आवेश, चलते हुए आवेश। तो करंट चल रही है मतलब आवेश चल रहा है, तो चलता हुआ आवेश, इसलिए यहां पे लिखा भी है कि जो गतिमान आवेश है, ये गतिमान आवेश अपने चारों तरफ क्या उत्पन्न करता है? एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। और उसी चुंबकीय क्षेत्र ने इस चुंबकीय सुई को क्या किया? परेशान किया और इसको हिलाने का काम कर दिया। दिक्कत, एप्लीकेशन पे क्लास कैसे ज्वाइन करेंगे सिखा दूंगा बेटा मैं उस समय, मत परेशान हो। ओके क्लियर, आगे बढ़े। चलिए अब यहां से मैं आपको एक ashish sir का कैप्सूल बताता हूं जिसको ध्यान से सुनना। ये कैप्सूल ये बोलता है कि अगर आपके पास एक आवेश है, ध्यान सुनना, अगर आपके पास एक आवेश है और आपका आवेश रुका हुआ है, आपके पास एक आवेश है, ashish sir का कैप्सूल क्या बोलता है, आपके पास एक आवेश है और आवेश रुका हुआ है, तो अगर आपका आवेश रुका हुआ है, v बराबर जीरो, मतलब वो चल नहीं रहा है बिल्कुल भी, तो वो केवल उत्पन्न करता है विद्युत क्षेत्र। तो रुका हुआ आवेश केवल और केवल क्या उत्पन्न करता है बेटा? विद्युत क्षेत्र, जिसको अंग्रेजी भाषा में क्या बोलते हैं? Electric field. मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा रफ्तार में, एकदम आराम आराम से। और आज की क्लास में अगर आप लास्ट तक रुके रह गए, आप सारे डेरिवेशंस कर जाओगे।
मेरे पढ़ाने की स्टाइल की खासियत ये है कि बच्चे को क्लास हो चाहे Oneshot हो चाहे कुछ भी हो, कभी फील ही नहीं होता कि वो प्रेशर में कुछ पढ़ रहा है, वो आराम से पढ़ता है बिल्कुल। अगर आपका आवेश एक समान वेग से चल रहा हो, मतलब वी नियत हो, ये दूसरा केस की बात कर रहा हूं, मतलब इस बार भाई साहब चल रहे हैं और इनका वी नियत है और त्वरण जीरो है। जब वेग फिक्स होता है, नियत का मतलब अगर सिंपल भाषा में बोले तो वेग फिक्स है, जैसे पांच मीटर पर सेकंड चल रहा है तो पांच मीटर पर सेकंड से ही चले जा रहा है। तो ऐसे केस में जब आपका आवेश नियत होता है, सॉरी आवेश आपका नियत वेग से चलता है, तो केवल दो ही चीजें उत्पन्न कर सकता है, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र। क्या बेटा? विद्युत क्षेत्र, इलेक्ट्रिक फील्ड, विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र, बोले तो मैग्नेटिक फील्ड, ये दो ही चीजें उत्पन्न कर सकता है। अगर आपके आवेश को आप ये छूट दे दो कि बेटा एक काम कर, बदलती हुई स्पीड से भाग, अगर आपका आवेश परिवर्ती वेग से चले, मतलब आपके आवेश का वेग नियत ना हो, मतलब आपका त्वरण शून्य ना हो, त्वरण हो कुछ ना कुछ वस्तु के अंदर, आपके आवेश के अंदर कुछ ना कुछ त्वरण हो, कभी वो चल रहा है फाइव मीटर पर सेकंड से, कभी वो चल रहा है दस मीटर पर सेकंड से, कभी वो चल रहा है फिफ्टीन मीटर पर सेकंड से, कभी वो चल रहा है ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकंड से। कहने का मतलब यह है कि अगर आप ये पाते हैं, अगर आपको ये पता चलता है कि आपका आवेश अलग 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 स्पीड से भाग रहा है, तो भाई साहब वो तीन चीजें उत्पन्न करता है। फिर क्या? वो विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न करता है, वो विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न करता है, वो चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न करता है, और साथ में वो विकिरण भी उत्पन्न करता है। और आपको जानकर के अत्यंत हर्ष होगा कि ये आपका एक चैप्टर भी है, और इस विकिरण का मतलब है कि ये बात हो रही है कौन सी विकिरण की? ई एम डब्ल्यू। सही, आपने सही सुना, ये बी एम डब्ल्यू नहीं है, ये ई एम डब्ल्यू है। ई एम डब्ल्यू का मतलब है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जिसको हिंदी भाषा के बच्चे विद्युत चुंबकीय तरंग के नाम से जानते हैं। तो अगर आपका आवेश नियत वेग से नहीं चल रहा है तो वो उत्पन्न करता है विद्युत चुंबकीय तरंगें। मतलब <laughs> ये तो पूरी फर्स्ट बुक हो गई सर हमारी। हमारा आवेश जब तक चलना शुरू नहीं करता है, ये है हमारे chapter number one and chapter number two. फिर हमारा आवेश जब चलना शुरू करता है तो वो है chapter number three, chapter number four. Four के अंदर आप गतिमान आवेश पढ़ोगे, फिर आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उसके बाद आप पढ़ते हो आपका प्रत्यावर्ती धारा, और फिर आपका फिर आपका फिर आपका आवेश जब भागना शुरू करता है अंट स्पीड से, तो आता है विद्युत चुंबकीय तरंगे, आपके इस बुक का लास्ट चैप्टर, फर्स्ट बुक का लास्ट चैप्टर। तो इस प्रकार जो है प्यारे बच्चों आपकी पूरी फर्स्ट बुक जो है वो खत्म होती है। आई बात समझ में? तो फर्स्ट बुक कैसे खत्म होती है? एक और चीज, चुंबकत्व भी तो है, तो आठवां चैप्टर हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या है? आठवां चैप्टर है। तो चैप्टर नंबर चार, तीन, चार, पाँच, छः, सात तक तो आपका आवेश नियत वेग से चलता है। उसके बाद आठवें चैप्टर के अंदर आपका आवेश अंटशंट वेग से भागना शुरू करता है और यहां से बनता है चैप्टर नंबर एट। तो आवेश के पीछे भागते भागते आपका पूरा फर्स्ट बुक खत्म हो जाता है। तो हम किसकी बात करेंगे इस चैप्टर में? हम इसकी बात कर रहे हैं कि आपका आवेश किस वेग से चल रहा है बेटा? नियत वेग से चल रहा है। ये था इंट्रोडक्शन, संपन्न हुआ। हैशटैग मक्खन अगर समझ आ गया है तो फिर अपन अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं। अब सीधा आएंगे लॉरेंज बल के ऊपर। चलो हैशटैग मक्खन, फटाफट फास्ट, हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन, जल्दी से हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन, फटाफट fast. Don't waste the time, okay, don't waste the time, जल्दी से हैशटैग मक्खन। मजा आ रहा है पढ़ने में? ऐसे ही पढ़ोगे पूरे तीन चार घंटे और मस्त चैप्टर को खत्म करेंगे। चलिए अब बात करते हैं चुंबकीय बल की। चैप्टर अब शुरू हो चुका है आपका, अब आप पढ़ रहे हो चुंबकीय बल। चुंबकीय बल इसको अंग्रेजी में मैग्नेटिक फोर्स कहते हैं। पढ़ते हैं इसके बारे में, ठीक है, ध्यान से देखना। आपके पास एक आवेश है, आपका चुंबकीय क्षेत्र पहले से उत्पन्न है, ध्यान सुनना, पहले से आपका एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न है इस डायरेक्शन में, ये पहले से ही आपका चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न है। मैं फिर बोल रहा हूं, चुंबकीय क्षेत्र को बी से प्रदर्शित करते हैं। तो आपका पहले से ही इस डायरेक्शन में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रखा है। कैसे हुआ? मैग्नेट रखा हुआ होगा, कैसे भी किया होगा, हमें क्या। यहां पहले से एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न है। अब इस पहले से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेश रखा हुआ है। इस पहले से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेश रखा हुआ है क्यू, और केवल रखा हुआ नहीं है, यह आवेश इस चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण पर v वेग से भाग रहा है।
तो पहले से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी में यदि एक आवेश थीटा कोण पर v वेग से गतिशील हो तो चुंबकीय क्षेत्र उसके ऊपर एक बल लगाएगा, और हम उसी बल के बारे में बात कर रहे हैं। तो हम किस बल के बारे में बात करें, प्लीज सभी बच्चे ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, मजा बहुत आता है बेटा पढ़ने में अगर अच्छे से सिंसियरली पढ़ा जाता है तो। मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, मैं ये बोल रहा हूं कि पहले से उत्पन्न एक चुंबकीय क्षेत्र बी पहले से उत्पन्न है, इसके अंदर एक आवेश Q v वेग से चल रहा है, कितने एंगल पे, थीटा एंगल पे। तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र है ये इस आवेश के ऊपर क्या लगाएगा दोस्त, बल लगाएगा। और उस बल की बात हम इस टॉपिक में करेंगे और उस बल का फॉर्मूला हम इस टॉपिक में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हम इस टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं, समझ आ गया क्या? लिखें, मतलब एक पहले से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र, पहले से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, टक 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 टक, और वेग भी एक सदिश राशि है बॉस, तो उसके ऊपर भी एरो बनेगा। तो लिखिए, पहले से उत्पन्न, पहले से उत्पन्न एक चुंबकीय क्षेत्र बी में, पहले से उत्पन्न एक चुंबकीय क्षेत्र बी में आवेश Q v वेग से गतिशील है, v वेग से थीटा कोण पर गतिशील है। चुंबकीय क्षेत्र B द्वारा आवेश पर चुंबकीय बल, या सिंपल बोल सकते हैं आवेश पर लगने वाला, आवेश पर लगने वाला, आवेश पर लगने वाला चुंबकीय बल। अब इसकी बात करेंगे, इसको एफ बी से प्रदर्शित करते हैं। अब हम इसके फॉर्मूले की बात कर रहे हैं।
हाँ जी बताओ, समझ आ गया? ये फॉर्मूला है Q V B sine theta. आपको इस फॉर्मूले को पूरे चैप्टर में बहुत अच्छे से याद रखना है और आज के इस चैप्टर में सबसे ज्यादा काम आने वाला फॉर्मूला भी यही है। इस फॉर्मूले में कौन क्या है वो मैंने आपको ऑलरेडी अच्छे से समझा दिया है। आवेश Q जो जा रहा है, V जिस वेग से वो जा रहा है, B जिस चुंबकीय क्षेत्र में उसको रखा गया है, और थीटा, ये थीटा किसके बीच में कौन है, फिर से मैं आपको यहां पे लिख के समझा देता हूं। ये है V तथा B के मध्य कोण। किसके बीच में कोण है बेटा? V तथा B के मध्य कोण। डन, मस्त, समझ में आ गया आपको? बताओ कोई दिक्कत परेशानी किसी को भी नहीं है? चलो अब अपन इसमें अलग अलग केस लेते हैं। केस नंबर वन, जिस डायरेक्शन में आपका चुंबकीय क्षेत्र हो, अगर आपका आवेश उसी डायरेक्शन के समांतर चलता है तो हमें यह देखना है कि क्या चुंबकीय क्षेत्र आवेश के ऊपर बल लगाएगा। आराम से सोचो कि चैप्टर कितना ही टफ हो, मैं आपके साथ हूं ना, घबराओ मत, सुनो आराम से। फॉर्मूला आपके सामने है, फॉर्मूला का डेरिवेशन है भी नहीं कोर्स में, फॉर्मूला डेरिवेशन होता भी नहीं है कुछ, सिंपल फॉर्मूला है, प्रोपोर्शनलिटी से आया हुआ है। मेरा बर्थडे नहीं भाई आज, पढ़ाई करो। केस वन क्या है? जिस तरफ विद्युत क्षेत्र है उसी तरफ अगर आपका आवेश चल रहा है, मतलब आवेश और विद्युत क्षेत्र सेम डायरेक्शन में है, तो यहां पे फॉर्मूला कितना होगा या कितना बल लगेगा, तो आप समझ पा रहे हैं दोनों अगर सेम डायरेक्शन में तो थीटा बराबर कितना है बेटा, जीरो डिग्री, और थीटा अगर जीरो डिग्री है तो F B is equal to कितना हो जाएगा, Q V B sine zero, और साइन जीरो जीरो के बराबर होता है, तो आपका बल कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। मतलब अगर आपका आवेश चुंबकीय क्षेत्र के समांतर चल रहा हो, अगर आपका आवेश चुंबकीय क्षेत्र के समांतर चल रहा हो तो उस पर चुंबकीय क्षेत्र कोई बल नहीं लगाता। ऐसे ही ऐसे ही केस टू देख लेते हैं कि आपका विद्युत क्षेत्र, आपका चुंबकीय क्षेत्र इस डायरेक्शन में है, आपका चुंबकीय क्षेत्र इस डायरेक्शन में है और आपका आवेश इसके विपरीत दिशा में है। चुंबकीय क्षेत्र इस डायरेक्शन में है और आपका आवेश इसके विपरीत दिशा में है, ऐसे चल रहा है, ये इस तरफ है विद्युत, आपका चुंबकीय क्षेत्र इस तरफ है, आवेश ऐसे चल रहा है। तो यहां अगर अपन एंगल की बात करें तो यहां एंगल कितना है, 180 डिग्री। ओके, इसको बोलते हैं, इस केस को बोलते हैं कि आवेश विद्युत, अ, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर चल रहा है, पैरेलल, और इसको बोलते हैं कि ये चुंबकीय क्षेत्र के प्रति समांतर चल रहा है, प्रति समांतर। तो अगर समांतर चलोगे बल जीरो लगेगा। प्रति समांतर में भी चेक कर लेते हैं, तो प्रति समांतर में कमेंट करके बताओ कितना आएगा बल, क्यू वी बी साइन 180 डिग्री। आपको बताते हुए मेरे को बेहद खुशी हो रही है कि 180 का मान भी जीरो होता है, तो यहां भी एफ बी कितना आ जाएगा, जीरो। मतलब विद्युत क्षेत्र के समांतर चलो या विद्युत क्षेत्र के प्रति, आ, बार बार देखो मेरे से गलती होती है, मैं इस चैप्टर में कई बार चुंबकीय क्षेत्र को विद्युत क्षेत्र बोल देता हूँ, क्योंकि हम फर्स्ट सेकंड चैप्टर में वही आदत रहती है, तो समझ जाना है ना। चुंबकीय क्षेत्र के अगर आप समांतर चल रहे हो या चुंबकीय क्षेत्र के प्रति समांतर चल रहे हो, दोनों ही केस में बल कितना आता है, जीरो। समांतर प्रति समांतर बल कितना, जीरो। ठीक है साहब। केस नंबर थ्री, आपका इस प्रकार से हो, इस प्रकार से हो चुंबकीय क्षेत्र और आप उसके लंबवत चलो, लंबवत, या आपका जो आवेश है वो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत चले, तो यहां पर V और B के बीच का जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो अगर चुंबकीय क्षेत्र और आवेश की गति एक दूसरे के लंबवत हो, परपेंडिकुलर, तो ऐसे केस में F का मान कितना आएगा, क्यू वी बी साइन 90 डिग्री। और मेरे को बताते हुए अत्यंत हर्ष हो रहा है कि साइन 90 डिग्री का मान मैक्सिमम होता है साइन के केस में, ये मान मैक्सिमम होता है और कितना होता है, वन होता है। तो यहां पे बल लगेगा एकदम मैक्सिमम, कितना लगेगा, क्यू वी बी, क्योंकि साइन 90 डिग्री वन होता है। ये चीज तो प्यारे बच्चों समझ आ गया। अगर 90 डिग्री पे आपका आवेश प्रवेश कर रहा है चुंबकीय क्षेत्र में तो उस पर बल कैसा लगेगा, मैक्सिमम लगेगा, और जो बल लगेगा वो कितना लगेगा, क्यू वी बी लगेगा। ये तीनों केस आपने डिस्कस किए। अब यहां पर एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आपके बल की डायरेक्शन। डायरेक्शन के लिए आपको इसका देखना पड़ेगा वेक्टर फॉर्म। तो मैं आपको थोड़ा सा ashish Sir के कैप्सूल के फॉर्म में बताना चाहता हूं, साइड में कोने में यहाँ पे, कि अगर दो वेक्टर ऐसे होते हैं ए बी कॉस थीटा, तो ये होता है ए डॉट बी, ओके। और कहीं पे दो वेक्टर ऐसे हों ए बी साइन थीटा, तो उसको लिखा जाता है ए क्रॉस बी। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आप वेक्टर में पढ़ के आए होंगे, नहीं आए तो कोई बात नहीं, यहाँ बची दिखानी पड़ेगी। तो यहाँ पे Q V B sine theta है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसको वेक्टर फॉर्म में जब लिखेंगे तो वेक्टर फॉर्म में ऐसे लिखा जाएगा कि चुंबकीय बल का वेक्टर फॉर्म बराबर होगा वी बी साइन थीटा को वैसे देख के लिखो तो वी क्रॉस बी लिख दिया जाएगा। अब समझिए बेटा, मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा और आराम से हो जाएगा टॉपिक, परेशान मत हो। ज़्यादा जल्दी जल्दी करोगे ना कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ऊपर से निकल जाएगा सब कुछ। बैठे बैठे बची दिखाते रहना टॉपिक के साथ। तो जो डायरेक्शन वी क्रॉस बी की होती है वही डायरेक्शन एफ की होती है, ठीक है। तो यहां से देख के क्या समझ में आ रहा है कि जो डायरेक्शन वी क्रॉस बी की होगी, जो डायरेक्शन वी क्रॉस बी की होगी वही डायरेक्शन एफ की होगी। अब ये डायरेक्शन कैसे निकालते हैं इसको सिखाता हूं, जल्दी से मेरे साथ सीख लेना बेटा। कभी भी आपको ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालनी हो तो मैं सिखाता हूं कैसे निकालते हैं। जैसे ये ए वेक्टर है मान लो आपका, और ये मान लो आपका बी वेक्टर है, इनके बीच में एंगल थीटा है। आपको ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालनी है, कैसे निकालेंगे समझाता हूं। जो वेक्टर सबसे पहले लिखा हुआ है, जो वेक्टर सबसे पहले लिखा हुआ है उसकी तरफ अपनी उंगलियां खोल दीजिए। जो वेक्टर सबसे पहले लिखा हुआ है, जो वेक्टर सबसे पहले लिखा हुआ है उसकी तरफ अपनी उंगलियां खोल दीजिए। सबसे पहले कौन लिखा हुआ है? ए लिखा हुआ है। ए की तरफ अपनी उंगलियां खोल दीजिए। अपनी उंगलियों को सीधे हाथ राइट हैंड से करना है। फिर अपनी उंगलियों को ए से बी की तरफ लेकर के जाइए। अब आप अपनी उंगलियों को ऐसे तो लेके जा नहीं सकते, तो ए से बी आप अपनी उंगली को ऐसे लेके जाएंगे। तो पहले वाले वेक्टर की तरफ अपनी उंगली खोल दीजिए, दूसरे वाले की तरफ लेके जाइए, अंगूठा बताएगा ए क्रॉस बी की डायरेक्शन। तो ये डायरेक्शन अंदर की ओर आ रही है, जो डायरेक्शन अंदर की ओर आती है इसका मतलब एक तीर है जो आपसे दूर जा रहा है, तीर के पीछे वाला हिस्सा ऐसा दिखता है, तो ये होता है, इसका मतलब होता है कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, कागज के तल के लंबवत, परपेंडिकुलर का मतलब लंबवत ही होता है वैसे, तो कागज के तल के लंबवत, कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर।
ओके, तो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन ऐसे दी जाती है। अब अगर मान लो कोई आपसे सवाल इस प्रकार से पूछ ले कि सर यही सेम है, सिनेरियो सेम है, बिल्कुल सिनेरियो अलग नहीं है, सर बी क्रॉस ए की डायरेक्शन बताओ, वो कैसे निकालोगे? वापस समझाऊं, जो सबसे पहले लिखा हुआ है उसकी तरफ उंगलियां खोल दो, जो बाद में है उसकी तरफ उंगलियां घुमाओ, अंगूठा बताएगा डायरेक्शन। अंगूठा अंदर की तरफ जा रहा है, आपसे तीर दूर जाएगा, आप ती, आप तीर को यहाँ से देखोगे, आपसे तीर दूर जा रहा है तो आपको तीर के पीछे का क्रॉस दिखेगा, तो इसलिए अपन इस प्रकार के दिशा को क्रॉस से दिखाते हैं। क्रॉस का मतलब क्या होता है? कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, कागज के तल के लंबवत बेटा अंदर की ओर, समझ रहे हैं बात को? कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर। चलिए खेलते हैं। इसमें जो पहले उसकी तरफ फिंगर्स कर दीजिए, दूसरे की तरफ घुमाइए। तो यहाँ पहले कौन है? बी। तो बी की तरफ अपने फिंगर्स कर दी, सीधे हाथ की उंगलियां खोल दो बी की तरफ। आप बोलोगे ऐसे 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 कैसे भी खोल सकते हैं, पर घुमा केवल इसी तरह से चलते हैं, ऐसे घुमा नहीं सकते, यूँ घूमेगा नहीं, तो घूमेगा केवल ऐसे ही। तो पहले वाले की तरफ उंगलियां कर दी, दूसरे वाले की तरफ घुमाएंगे, बाहर की तरफ आएगा चुंबकीय क्षेत्र। अगर ऐसे चुंबकीय क्षेत्र तुम्हारी तरफ आ रहा हो, तो अगर ऐसे चुंबकीय क्षेत्र तुम्हारी तरफ आएगा तो तुम्हें केवल डॉट दिखाई देगा। तो अगर चुंबकीय क्षेत्र हमारी तरफ आ रहा होता है तो ये डॉट होता है। इसको ऐसे बोलते हैं कागज के तल के लंबवत। आप कागज बोल सकते हो क्योंकि आप कॉपी में लिख रहे हो, मेरे लिए स्मार्ट बोर्ड है। तो कागज के तल के लंबवत, ये कागज का तल है एक तरह से आपके लिए जिस पे अपन लिख रहे हैं। तो कागज के तल के लंबवत, कागज के तल के लंबवत बाहर की ओर, कागज के तल के लंबवत बाहर की ओर। बताओ बेटा, हैशटैग मक्खन बोलो, हैशटैग मक्खन की नहीं, हैशटैग मक्खन की नहीं, मक्खन। चलो अब उन लोगों के लिए जो ये कहते हैं ना कि हमें समझ में जल्दी आता है, हम तो एकदम वो हैं, क्या बोलते हैं, परफेक्ट, उनके लिए सवाल। बच्चे बहुत यहाँ पे ऐसे हैं जो बहुत जल्दी चीज़ों को समझते हैं, एकदम होशियार बच्चे हैं हमारे पास। तो चलिए, ये ncert का प्रश्न आपकी पेशे खिदमत, सॉल्व करो। सवाल को पढ़ो और सॉल्व करने की कोशिश करो। ncert का सवाल है।
कमेंट सेक्शन में आंसर बताओ बेटा। तो 4.2 हो गया ना, 4.1 भी तो है। पहले ये वाला करो, पहले इस सवाल को ट्राई करो। देखो ध्यान समझना, पर इसमें तो आप कैसे कर पाओगे, आपने अभी तक वो चीज़ सीखी नहीं है ना। आप फिर इसी को करो यार, इसी को करना पड़ेगा, वो अभी सीखा नहीं है आपने। देखो लॉरेंज बल का मतलब मैं आपको बाद में समझाऊंगा, पर पहले आप ही समझिए कि यहां पर आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि इन्होंने एक्स अक्ष इसको बोला है, इन्होंने इसको जेड अक्ष बोला है, और अंदर की तरफ जो अक्ष है उसको वाई बोला है। ठीक है, अब ये देखिए चुंबकीय क्षेत्र कौन से अक्ष में है, पहले इसका पता लगाते हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र क्रॉस की फॉर्म में, क्रॉस का मतलब पता है क्या होता है? कागज के तल के लंबवत, कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, ये क्रॉस का मतलब होता है। और कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, इस प्रश्न के अनुसार, इस प्रश्नानुसार वो अक्ष कौन सा है? वाई अक्ष है। तो मतलब जो आपका चुंबकीय क्षेत्र है वो इस सवाल में अंदर की तरफ है, मतलब वाई अक्ष की तरफ है इस सवाल के हिसाब से। देख लो ना, इसने कहा तो है कि अंदर वाले अक्ष को वाई लेना है, ठीक है। और आपका आवेश किस तरफ चल रहा है? ये जा रहा है आपका आवेश, आपका आवेश जा रहा है एक्स अक्ष के ऊपर।
ये आपका आवेश जा रहा है एक्स अक्ष पे, ये आवेश का वेग है। अब आपको अच्छे से पता होना चाहिए बल का जो फॉर्मूला है वो होता है Q V cross B। मतलब बल की दिशा निकालने के लिए आराम से देखना बेटा, लॉरेंज बल को भी समझा दूंगा मैं। लॉरेंज बल का मतलब अभी आप समझ लो इस सवाल के हिसाब से चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल, सिंपल। तो आपको चुंबकीय बल की बात करनी है अभी। तो चुंबकीय बल की दिशा कैसे निकालोगे, क्या सिखाया? ए क्रॉस बी की दिशा कैसे निकालते हैं? वी से बी की तरफ उंगलियां घुमाई जाएगी, क्योंकि ए क्रॉस बी की दिशा आपको ये देगा, तो यहाँ पे ए क्रॉस बी की जगह क्या है, वी क्रॉस बी। तो वी क्रॉस बी की जो डायरेक्शन होगी वो एफ बी की डायरेक्शन होगी, वी क्रॉस बी की जो डायरेक्शन होगी वो एफ बी की डायरेक्शन होगी। खेलें तो आपको वी से उंगलियां किस तरफ घुमानी है, बी की तरफ घुमानी है। अंगूठा बताएगा एफ की डायरेक्शन। ओए होए, इधर सुनो, आपको वी से बी की तरफ उंगलियां घुमानी है सीधे हाथ की, अंगूठा will tell the direction of F B. खेलें। चुंबकीय क्षेत्र किस तरफ है? कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, तो चुंबकीय क्षेत्र आपका अंदर की ओर है, चुंबकीय क्षेत्र आपका अंदर की ओर है। ये रहा चुंबकीय क्षेत्र, ये रहा, ये अंदर की ओर है। आवेश आपका किस तरफ जा रहा है? सामने, ऐसे जा रहा है आपका आवेश, ये रहा, ये आपका आवेश जा रहा है। तो ये जो आपका चुंबकीय क्षेत्र है, ये चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, आपका आवेश सामने जा रहा है। कलर दूसरा लूं समझाने के लिए, तो मैं आपको किसी भी हद तक जाऊंगा। तो ये सामने की तरफ आपका आवेश ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये आपका आवेश जा रहा है ऐसे, क्लियर। ये देखो, अब आवेश की तरफ, जिस तरफ आवेश जा रहा है उस तरफ अपनी उंगलियां कर दीजिए, टेन टेन है। और घुमाना किस तरफ है? चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, ऐसे। कर पाओगे क्या दोस्तों? आवेश की तरफ उंगलियां कर दीजिए, उंगली ऐसे सारी की सारी सीधे हाथ की, और चुंबकीय क्षेत्र अंदर है तो उसकी तरफ ऐसे अंदर घुमाइए, ऐसे ऐसे ऐसे। अंगूठा बताएगा बल की दिशा को। अंगूठा किस तरफ बता रहा है? ऊपर। ऊपर कौन सा अक्ष है? जेड अक्ष। मतलब यहां पे जो बल की दिशा आ रही है वो ऐसे आ रही है ऊपर की तरफ। तो ये जो दिशा है ये हो गई आपकी जेड अक्ष। कब? जब Q पॉजिटिव है, आवेश पॉजिटिव है तब। अगर Q नेगेटिव हो जाए, जैसे इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा है ना सवाल में, तो यदि Q नेगेटिव हो तो डायरेक्शन इसकी उल्टी हो जाएगी, Z ऊपर तो नीचे आ जाएगी माइनस Z, तो डायरेक्शन हो जाएगी माइनस Z एक्सिस। अगर Q पॉजिटिव है बेटा, अगर Q पॉजिटिव है तो डायरेक्शन हो गई Z एक्सिस, अपन ने निकाल ली, और नेगेटिव हो तो इसका अपोजिट, तो Z के अपोजिट क्या आता है नीचे? Minus Z। हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन अगर आपको ये पूरा सवाल अच्छे से समझ में मेरे द्वारा आ गया है तो।
आ गया। पॉजिटिव है नेगेटिव है कैसे, सवाल ने दे रखा है ना, इलेक्ट्रॉन ऋणावेश, तो आपने ये जो फॉर्मूले से डायरेक्शन निकाली वो पॉजिटिव के लिए, उसके अपोजिट कर दो। जैसे यहाँ से जेड एक्सिस आ रहा है तो इसके अपोजिट माइनस जेड, तो एक तरह से अपन देखें सवाल के हिसाब से तो ये प्रोटॉन के लिए तो हो जाएगी, ये प्रोटॉन के लिए सही है, तो प्रोटॉन के लिए डायरेक्शन हो जाएगी वो हो जाएगी जेड एक्सिस, ये हो गया बी पार्ट का आंसर। और अगर आवेश नेगेटिव है, जैसे यहाँ पे अपन को इलेक्ट्रॉन दे रखा है, तो आवेश अगर नेगेटिव है तो जेड का उल्टा होता है माइनस जेड नीचे की तरफ, तो ये हो जाएगी आपके आंसर ए इलेक्ट्रॉन के लिए। आ गया मजा। तो सवाल को करने के लिए ज़रूरी क्या है कि आपने कंसेप्ट को सही से सीखा हो। अगर आप कंसेप्ट को सही से नहीं सीखेंगे सवाल आएगा ही नहीं, कभी समझ में नहीं आएगा। चलिए साहब आगे बढ़े, इस सवाल में थोड़ा टाइम लगेगा। चलो अब हेडिंग लगाओ। अब यहाँ से मस्त टॉपिक की शुरुआत होने जा रही है। हेडिंग लगाओ, चुंबकीय क्षेत्र में आवेश की गति। अब हम मस्त टॉपिक पढ़ने वाले हैं, चुंबकीय क्षेत्र में आवेश की गति। बड़े ध्यान से देखना इस टॉपिक को। Motion of a charge in magnetic field. Sir ये कैसे पता चला कि पॉजिटिव की तरफ ऊपर होती है? बेटा क्यू पॉजिटिव है ना, फॉर्मूले में, फॉर्मूले में क्यू पॉजिटिव है तभी तो एफ की डायरेक्शन एफ की जो डायरेक्शन आ रही है इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग क्यू पॉजिटिव है तभी आ रही है। जैसे यहाँ नेगेटिव लगा दोगे तो जो डायरेक्शन आपने निकाली है उस डायरेक्शन के आगे नेगेटिव लग जाएगा। और वेक्टर में आपने पढ़ा होगा कि नेगेटिव का मतलब होता है अपोजिट कर दो। जैसे अगर ए वेक्टर, ए वेक्टर इस डायरेक्शन में है तो नेगेटिव ए वेक्टर इस डायरेक्शन में होता है। तो यहाँ पे अगर क्यू पॉजिटिव है तो जो आपने एफ बी की डायरेक्शन निकाली है, जब क्यू नेगेटिव होगा तो एफ बी की जो डायरेक्शन आई है उसका अपोजिट कर दो। ये लॉजिक है इसके पीछे। वेक्टर की कमजोरी है ना, वेक्टर पढ़ा हुआ नहीं है आपका, इससे थोड़ी दिक्कत आ रही है आपको। चलो तो चुंबकीय क्षेत्र में आवेश की गति देखें, इसमें अपन लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारे केस नंबर वन से। इसमें हम केस जीरो वन से शुरू करते हैं। हेडिंग लगाओ, जब आवेश एक समान चाल से, जब आवेश एक समान चाल से, जब आवेश एक समान चाल से एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत गति करता है, एक समान चाल से एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत गति करता है, लंबवत गति करता है। ठीक है, क्या मतलब है इसका, मजा आएगा, ध्यान सुनना। आपके पास एक चुंबकीय क्षेत्र है इस प्रकार का, ये आपके पास चुंबकीय क्षेत्र है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है। ये आपके पास एक समान चुंबकीय क्षेत्र है और ये कहाँ है, इसकी डायरेक्शन समझ में आती है आपके? डायरेक्शन इसकी है कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर। एग्जाम में आ जाएगा डेरिवेशन में, मुंह देखते रहना अपने पड़ोसी का। तो अब इस कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर डायरेक्शन आ जाती है आपके चुंबकीय क्षेत्र की, ये डायरेक्शन है। अब आपका आवेश जो है इस चुंबकीय क्षेत्र में, आपका आवेश जो है इस चुंबकीय क्षेत्र में इस प्रकार लंबवत प्रवेश करता है। हमको यह पता लगाना है कि इसकी गति किस प्रकार की होगी। हमको क्या पता लगाना है कि इसकी गति किस प्रकार की होगी। शुरू करें। आप कुछ मत करो, आप एक काम करो, आप इसके ऊपर लगने वाले बल की डायरेक्शन निकालो, दैट्स इट। इसके ऊपर लगने वाली बल की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है एफ बी बराबर क्यू वी क्रॉस बी। तो बल की दिशा कैसे निकालोगे? उंगलियों को कहां से कहां घुमाना है? वी से बी की तरफ घुमाना है। शुरू करें। आपका आवेश किस दिशा में जा रहा है? यह आवेश के जाने की दिशा है। चुंबकीय क्षेत्र कहां है? चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है। ऐसे चुंबकीय क्षेत्र दिख नहीं रहा होगा ना।
ये तो आपका आवेश किस तरफ जा रहा है? सीधे उंगली को उसकी तरफ कर दो, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगली को घुमाइए, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, क्रॉस का मतलब क्या होता है? अंदर की तरफ। तो आवेश इस तरफ जा रहा है, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगली को घुमाइए, बल की दिशा ऊपर आएगी। तो यहां पे जहां पे अभी स्थिति है, यहां पे बल की दिशा किस तरफ आ रही है? यहां पे बल की दिशा ऐसे आ रही है, ऊपर की तरफ, ऐसे। आप अगर और भी केस में काम करेंगे, मान लेते हैं यह आवेश इस जगह पर है, इस जगह पर है। अब इसके वेग की दिशा क्या होगी? ये। अब एक काम कीजिए, अब बल की दिशा निकाल के देखिए, वेग कहां है? ऊपर की तरफ, चुंबकीय क्षेत्र कहां है? अंदर की तरफ, ऐसे ये स्थिति बन रही है। देखो बल की वेग की दिशा में उंगलियां कर दीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, चुंबकीय क्षेत्र कहां है? अंदर। तो वेग की दिशा में उंगलियां कर दीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, बल की दिशा कहां आ रही है? इस तरफ। तो यहां पे बल की दिशा कैसी आ रही है? इधर आ रही है। यह हो गया चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल। किसी भी पॉइंट पे निकाल के चेक कर लो, किसी भी पॉइंट, ये सब आपके ncert में है, आपके सिलेबस में है। इधर आते हैं, यहां आ जाए, ncert में ओपन करते ही टॉपिक है बेटा। ये आपका आवेश चल रहा है। इस तरफ देखो, आवेश के चलने की दिशा क्या है? ये है। चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है। क्या यहां पे आप निकाल सकते हो बल की दिशा? वेग की तरफ उंगलियां कर दीजिए दोस्त, चुंबकीय क्षेत्र अंदर है, वेग की तरफ उंगली करके चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाओ, बल किस तरफ आएगा? नीचे की तरफ आएगा। तो यहां जो बल लगेगा, यहां बल कैसे लग रहा है? नीचे की तरफ लग रहा है।
ये लो, बोलिए समझ आ रहा है क्या? आपका आवेश जब यहां होगा, मतलब हमेशा बल केंद्र की तरफ लग रहा है, मोटी मोटी बात यही है। जैसे आपका आवेश इस तरफ है, अब इस जगह बल निकाल के देख लो, बल की डायरेक्शन क्या आ रही है, केंद्र की तरफ ही आएगी दोस्त। आवेश नीचे की तरफ गति कर रहा है, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, तो नीचे की तरफ सीधे हाथ की उंगलियां कर दीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगलियों को घुमाइए, क्योंकि आपको कहां से कहां घुमाना है, वी से बी की तरफ। तो वी से बी की तरफ उंगलियों को घुमाइए, अंगूठा बताएगा, अंगूठा बताएगा, अंगूठा बताएगा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चुंबकीय बल की दिशा। तो यहां चुंबकीय बल की दिशा ऐसे आ रही है। क्या आपने एक चीज नोटिस करी मेरे साथ अभी कि जब आपका, जब अब मैं आपको समझाता हूं ऊपर नीचे कैसे हो गया। जब भी आपका आवेश लंबवत चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करता है, चुंबकीय क्षेत्र हमेशा उसके ऊपर बल लंबवत लगाता है और केंद्र की तरफ लगाता है। जैसे अगर आपका आवेश यहां से थोड़ा भी आगे जाए ना इस तरफ, यहां देखो, अगर आपका आवेश यहां भी हो तो इसके वेग की दिशा होगी ये, और जब आप चुंबकीय बल की दिशा निकालेंगे तो वेग की दिशा हो गई ये, दूसरा पेन, वेग की दिशा हो गई ये, और चुंबकीय बल, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई अंदर की तरफ ऐसे। तो इस जगह पर जब आप कंसेप्ट लगाएंगे तो ये रहा वी, वी से अंदर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र है बेटा ऐसे, ये हो गई वेग की दिशा। हमेशा जब आप उंगलियों को वी से बी की तरफ घुमाएंगे ऐसे आएगा चुंबकीय बल। आप ये नोटिस करेंगे कि हमेशा जो चुंबकीय बल है वो एक केंद्र की तरफ लग रहा होगा ऐसे। मतलब आपका आवेश जब लंबवत प्रवेश करेगा, मैं कंसेप्ट के ऊपर आ रहा हूं, जब आपका आवेश लंबवत प्रवेश करता है चुंबकीय क्षेत्र में तो चुंबकीय क्षेत्र हमेशा उसके ऊपर बल इस प्रकार से लगाता है कि वो बल हमेशा एक गोले के केंद्र की तरफ लग रहा होता है। वो बल हमेशा, वो बल हमेशा कहां लग रहा होता है, गोले के केंद्र की तरफ लग रहा होता है। और जब आपको ऐसा कोई चीज देखने को मिले जहां बल हमेशा किसी गोले के केंद्र की तरफ लग रहा हो, तो इसका मतलब उस बल को अभिकेंद्रीय बल बोलते हैं, और वो बल हमेशा वस्तु को गोल गोल घुमाने में ही काम आता है। तो यदि आपको कभी भी ऐसा लगे कि आपकी जो वस्तु है उस वस्तु के ऊपर हमेशा केंद्र की तरफ एक बल काम कर रहा है, आपकी जो वस्तु है उसके ऊपर हमेशा की तरफ, जब भी को कहीं भी हो, हमेशा उसकी तरफ, उसके लिए केंद्र की तरफ एक बल काम कर रहा है, तो इसका मतलब वो वस्तु गोल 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 घूम रही है और ये जो बल है ये बल वस्तु को गोल घुमाने में काम आ रहा है। क्या सच में आपने ये टॉपिक पहली बार पढ़ा है आज? मेरे को तो नहीं पता था कि आपने टॉपिक नहीं पढ़ा है। ये टॉपिक तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। बोर्ड में भिड़ते ही यहाँ से सवाल आता है, ऐसे क्या कर रहे हो? समझ गए ना? जा रहा है, बढ़िया। मतलब अगर आप, अब मैं ज़्यादा बल यहाँ पे बनाऊंगा तो आप ज़्यादा कंफ्यूज होगे, तो अब मैं ज़्यादा बल यहाँ से नहीं बना रहा, आपको वापस आपको समझाने के लिए बस बल बनाए गए थे। चलो एक रहने देता हूँ, बाकी आपको समझाने के लिए इतने सारे बल बनाए थे, इतने सारे बलों की भी हमें आवश्यकता नहीं है, है ना, इतने सारे बलों की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। आपको हम एक, सॉरी, आपको हमने एक बल से समझा दिया, वो बहुत है। तो आपको समझाने के लिए इतने ज़्यादा बलों की आवश्यकता भी नहीं है, ठीक है। चलिए बढ़िया। अब यहाँ पे एक बात बता दूं आपको, आपने बी की दिशा क्या ली थी? कागज के, चलो मैं समझा रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर, है ना। चलो आप पहली बार पढ़ रहे हो, वापस समझा देता हूँ। एसलियंस ध्यान देंगे। अरे सवाल के रूल अभी जरूरत ही नहीं है, इधर ध्यान दो जो पढ़ा रहा हूँ उसके ऊपर, फालतू टॉपिक पे मैसेज कर रहे हो, इधर ध्यान दो, फोकस। आपका आवेश, ध्यान से फोकस के साथ, आपका आवेश जब भी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करेगा, आपका आवेश जब भी चुंबकीय क्षेत्र, मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं, आपका आवेश जब भी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करेगा, चुंबकीय क्षेत्र उसके ऊपर ऐसे बल लगाएगा कि वो बल हमेशा एक गोले के केंद्र की तरफ लग रहा होगा, और इस प्रकार बल के, इस प्रकार के बल को सेंट्रीपिटल बल कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, और ये बल गोल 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 घुमाने में काम आता है। तो यहां पर आपने देखा जब आपका आवेश यहां था, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, बल केंद्र की तरफ, फिर आपका आवेश यहां पहुंचा, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, बल वापस से केंद्र के ऊपर। जब आपका आवेश यहां पहुंचा, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, बल वापस केंद्र की तरफ। जब आपका आवेश यहां पहुंचेगा, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, आप ऐसे घुमाएंगे, बल वापस केंद्र की तरफ। जब आपका आवेश यहां पहुंचेगा, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, आपका बल ऐसे है, आपका बल ऐसे, आपका आवेश ऐसे जा रहा है, तो आवेश ऐसे, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ, बल नीचे की तरफ लगेगा। यहां पे आप चेक करेंगे, हर जगह कहीं भी चेक करो ना, आपको डरते हैं क्या, कहीं भी चेक करो, यहां भी देखोगे तो आपका जो आवेश है वो नीचे की तरफ जा रहा है, चुंबकीय क्षेत्र अंदर ऐसे है, तो बल हमेशा किस तरफ लग रहा है, बल हमेशा केंद्र की तरफ ही लग रहा है, तो बल हमेशा केंद्र की तरफ ही लगेगा। तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र हमेशा कैसे बल लगाता है बेटा, केंद्र की तरफ बल लगाता है, और यहाँ पे वस्तु जो है वो गोल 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 घूमना शुरू कर देती है। मतलब यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं, यहाँ हम ये बोल सकते हैं कि जो चुंबकीय बल, अब इसका मान कैसे निकालोगे, इसका मान होता है एफ बी बराबर Q V B sine theta, sine नब्बे डिग्री। क्यों नब्बे डिग्री चेक कर लो, वी और बी के बीच में कितना एंगल है, वी ऐसे है, बी, बी बोले तो चुंबकीय क्षेत्र कहाँ है, अंदर की तरफ। तो आप खुद देखो ना, मुझे बताने की जरूरत है क्या कि ये वी है, इसके अंदर लग रहा है ऐसे चुंबकीय क्षेत्र, तो दोनों एक दूसरे से कितने एंगल पे है, नब्बे डिग्री पर है। अरे बोलो यार, जल्दी बोलो, कितने एंगल पे है, नब्बे डिग्री पे। चुंबकीय क्षेत्र अंदर है, वी उधर है, नब्बे डिग्री के एंगल पे, तो वी नब्बे डिग्री हो गया, तो यहाँ से एफ बी बराबर कितना आ गया, क्यू वी बी, साइन नब्बे आपका वन हो गया, ये हो गया आपका क्यू वी बी। ठीक है साहब, तो यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं कि चुंबकीय बल जो है, यहाँ हम ये बोल सकते हैं कि चुंबकीय बल जो है वो चुंबकीय बल किसकी भूमिका निभा रहा है, अभिकेंद्रीय बल की भूमिका निभा रहा है। बेटा अगर किसी को भी, मैं आपको वापस समझा दूं थोड़ा सा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा तेजी से, कि अगर किसी को भी गोल गोल घूमने का मन करे, तो अगर कोई भी गोल गोल घूमना चाहता है इस दुनिया में, अगर कोई भी आर त्रिज्या के गोले में वी वेग से एम द्रव्यमान की वस्तु अगर गोल गोल घूमना चाहती है, तो उसको हमेशा अंदर की तरफ एक बल की आवश्यकता होती है, जिसका मान है M V square by R, और इसको कहते हैं अभिकेंद्रीय बल। क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल। एक बात को हमेशा ध्यान रखना, अगर इस पूरी दुनिया में किसी भी एम द्रव्यमान की वस्तु को वी वेग से आर त्रिज्या के गोले में चक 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 गोल गोल घूमना है, तो उसके लिए हमेशा उसको अंदर की तरफ, हमेशा उसको अंदर की तरफ एक बल की आवश्यकता होती है, जिस बल को क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल।
जैसे एक स्कूल को चलाने के लिए हमेशा प्रिंसिपल की आवश्यकता होती है। अब प्रिंसिपल जो भी बनता है हम बोल देते हैं कि साहब हमारे प्रिंसिपल हैं। जैसे शर्मा जी प्रिंसिपल बने तो प्रिंसिपल पे principal is equal to Sharma ji, अगर वर्मा जी प्रिंसिपल बने तो principal is equal to Verma ji. तो एक्चुअल में यहाँ पे समझने की कोशिश करना, जैसे सूर्य और पृथ्वी के केस में, सूर्य के और पृथ्वी के केस में सूर्य केंद्र है, पृथ्वी गोल गोल चक्कर लगा रही है, तो पृथ्वी को भी केंद्र की तरफ एक बल चाहिए होता है। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच में इस बल की भूमिका कौन निभाता है? गुरुत्वाकर्षण बल। कौन निभाता है? गुरुत्वाकर्षण बल मेरे दोस्त। ऐसे ही यहां पर इस चक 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 गोल गोल घूमने में कौन निभा रहा है? चुंबकीय बल जो है वो अभिकेंद्रीय बल की भूमिका निभा रहा है। तो हम चुंबकीय बल क्यू वी बी को किसके बराबर कर देंगे? M V square by R के बराबर कर देंगे। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि Q V B is equals to M V square by R. इसको हमेशा के लिए ध्यान रखना, यहां से बहुत सारे डेरिवेशन हो सकते हैं और यहां से बहुत सारी चीजें निकल करके आ सकती है। डन। ये पेज अगर आपके समझ में आ गया है तो फटाफट से इस पेज पे लिख दो हैशटैग मक्खन, फिर मैं अगले पेज पे फटाफट इसके बचे हुए डेरिवेशन करवा देता हूँ। मोटी मोटी बात समझ में आ गई कि अगर चुंबकीय क्षेत्र और आवेश का वेग लंबवत है तो वो वेग इसको गोल गोल घुमाने का काम करेगा। ये मोटी मोटी बात है। गोल गोल घुमाएंगे तो जो चुंबकीय बल है वो किसकी भूमिका निभाएगा मेरे दोस्त? चुंबकीय बल घुमाएगा, भूमिका निभाएगा अभिकेंद्रीय बल की। जैसे प्रिंसिपल की भूमिका कोई निभाता है, वैसे अभिकेंद्रीय बल भी हमेशा अंदर की तरफ एक आवश्यक बल होता है। बोलो साहब, कोई दिक्कत है तो बता दो यार, नहीं है तो मैं आगे बढ़ जाऊं, बस मुझे डेरिवेशन करना है इसका। अब आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, आप लोगों से पूछ पूछ के ही आगे बढ़ूंगा। आप बोलोगे समझ आ गया, आगे बढ़ जाएंगे। वापस एक बार सुन लो <clears throat> क्योंकि इसका सेकंड पार्ट थोड़ा टफ है इसलिए बोल रहा हूँ। अगर आपका आवेश के पास ऐसा कोई वेग है जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है तो वो उस आवेश को गोल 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 घुमाएगा। यदि आवेश का कोई वेग चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है तो वह उसे गोल गोल घुमाएगा। इस कैप्सूल को लिख के रख लो, अगले टॉपिक में काम आएगा। ठीक है, आवेश को अगर इस साइड से एंटर करोगे तो वैसे घूमेगा, देखो ना बल तो वैसे ही लगेगा, यूं लेके आओगे तो वी इस तरफ होगा, बी अंदर की तरफ, बल नीचे, तो ऐसे घूमेगा। जैसे अगर एक बच्चा बहुत होशियार बच्चा हमारे पास, वो बोला है मैं ऐसे लेके आऊँ आवेश को, भाई तो आवेश को ऐसे लेके आओगे, चुंबकीय क्षेत्र अंदर नीचे की तरफ लगेगा तो वो आवेश ऐसे घूमेगा, उसका केंद्र नीचे होगा। क्या फर्क पड़ता है, गोल गोल तो घूमना ही है उसको भी, गोल गोल तो घूमना ही है उसको भी। ठीक है, चलो अब इस डेरिवेशन को आगे बढ़ाते हैं। मुझे लगता है आपको समझ में आ गया है, इतना काफ़ी है। तो अभी अभी आपने सीखा कि चुंबकीय बल जो है, ये जो चुंबकीय बल है ये अभिकेंद्रीय बल के बराबर है, तो मतलब चुंबकीय बल एफ बी जो है वो अभिकेंद्रीय बल एफ सी के बराबर है, उससे निकल के आ गया। यहाँ से आया क्यू वी बी बराबर M V square by R. ठीक है, ओके, नाइस, वेरी नाइस। अब यहाँ से आप अगर ध्यान से देखें तो एक वी से एक we cut जाएगा, तो ये आ गया क्यू बी बराबर एम वी बाय are. यहाँ से आप वेग का मान निकाल सकते हो कि वी का मान कितना निकल करके आ रहा है, Q B R by M. अब यहाँ से कुछ फॉर्मूले निकलेंगे जो आपको याद करने पड़ेंगे। तो एक फॉर्मूला अभी अभी निकल करके आया है जो आपको तुरंत याद कर लेना चाहिए कि V बराबर Q B R by M. अब एक बात बताओ, अगर कोई गोल गोल घूम रहा है तो उसके लिए आवर्तकाल भी कोई चीज़ होती है। आपको पता है आवर्तकाल क्या होता है, टाइम पीरियड क्या होता है? जैसे यहाँ पे आपका आवेश आर त्रिज्या के गोले में गोल गोल घूम रहा है, तो अगर कोई भी आर त्रिज्या के गोले में गोल गोल घूम रहा है, अगर कोई भी आर त्रिज्या के गोले में गोल गोल घूम रहा है वी वेग से, तो एक चक्कर में कितना समय लगता है उसे आवर्तकाल कहते हैं। जैसे भाई साहब हमारे, भाई साहब हमारे यहां से, भाई साहब हमारे यहां से शुरू करें और एक चक्कर लगा के वापस यहीं आ जाएं। तो अगर हमारे भाई साहब यहां से शुरू करके एक चक्कर लगा के वापस यहां पे आ जाएं, तो एक चक्कर में उनको कितना समय लगेगा प्यारे बच्चों, इसी को कहते हैं आवर्तकाल। तो आवर्तकाल क्या होगा? एक चक्कर में लगा समय।
तो आवर्तकाल होगा दोस्तों एक चक्कर में लगा समय। डन। कैसे निकालेंगे भाई? चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, तो समय बराबर हो जाएगा चाल बराबर दूरी बटा समय, तो समय बराबर हो जाएगा दूरी बटा चाल, सिंपल। अब आप खुद सोचो एक चक्कर में दूरी कितनी तय होगी। अगर हम एक चक्कर की बात करें और आपका बंदा यहां से चलना शुरू करे और एक चक्कर लगा करके वापस यहीं पे आ जाए, तो आप खुद सोचें क्या वो पूरी परिधि के ऊपर चलेगा? हाँ सर, एक चक्कर में वो पूरी परिधि के ऊपर चलेगा सर, सही बात है। तो दूरी अगर हम एक चक्कर की बात कर रहे हैं तो एक चक्कर में दूरी कितनी तय होगी? परिधि के बराबर। और परिधि कितनी होती है? टू पाई आर होती है। किस चाल से चल रहा है? वी चाल से। क्या वी का फॉर्मूला हम निकाल चुके हैं? हाँ जी सर, पुट कर दीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आप समय निकालेंगे तो आवर्तकाल टी बराबर आ रहा है टू पाई आर, वी का मान यहाँ से आ जाएगा कितना? Q B R by M, M चला जाएगा ऊपर, तो आर से आर कट गया, ये आ गया two pi M upon Q B. ये होता है आवर्तकाल का फॉर्मूला, एक चक्कर में लगा समय। ये है एक चक्कर में लगा समय। और इसमें एक बढ़िया कैप्सूल दूं आपको, ये एक चक्कर में लगा समय जो है ना, <laughs> आपको एक कैप्सूल देता हूं बढ़िया, यहीं पे ashish sir का कैप्सूल। एक चक्कर में लगा समय जो है ना, एक चक्कर में लगा समय वेग पर निर्भर नहीं कर रहा, वेग पर निर्भर नहीं करता। चेक कर लो, एक चक्कर में लगा समय वेग v पे निर्भर ही नहीं कर रहा है। देख लो आप, यहां पे v आ रहा है कहीं पे भी? यहां पे कहीं पे भी v नहीं आ रहा, मतलब एक चक्कर में लगा समय सेम ही रहने वाला है, एक चक्कर में लगा समय सेम ही रहने वाला है, एक चक्कर में लगा समय v पर निर्भर नहीं कर रहा है। ये बहुत बड़ी बात है, एक चक्कर में लगा समय जो है वो v पर निर्भर नहीं कर रहा है।
हाँ जी, ऑल क्लियर, ठीक है, चलो आगे बढ़े। क्या आपने आवर्ती के बारे में सुना है? आवर्ती जिसको अंग्रेजी में फ्रीक्वेंसी कहते हैं। आवर्ती अर्थात फ्रीक्वेंसी, इसका मतलब होता है एक सेकंड में चक्करों की संख्या। एक सेकंड में, एक सेकंड में चक्करों की संख्या। ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना। एक चक्कर में कितना समय लगता है वो है आवर्तकाल। एक चक्कर में लगा समय आवर्तकाल होता है। और एक सेकंड में कितने चक्कर हो रहे हैं, एक सेकंड में चक्करों की संख्या आवर्ती होती है। अब अगर मैं ऐसा बोलूं तो गलत तो नहीं होगा कि अगर आवर्तकाल कैपिटल टी है, मतलब टी सेकंड्स में कितने चक्कर हो रहे हैं, एक चक्कर हो रहा है, गलत तो नहीं है ये? भाई आवर्तकाल का मतलब होता है एक चक्कर में लगा समय। तो अगर आवर्तकाल कैपिटल टी है, इसका मतलब कैपिटल टी सेकंड्स में कितने चक्कर हो रहे हैं, एक चक्कर। तो एक सेकंड में कितना चक्कर होगा, एक सेकंड में चक्कर होंगे एक बटा कैपिटल टी। और एक सेकंड में जितने भी चक्कर होंगे, एक सेकंड में जितने भी चक्कर होंगे उसी को क्या बोलेंगे, आवर्ती। तो आवर्ती म्यू जो है वो वन अपॉन टी होती है, मतलब आवर्त काल का उल्टा होती है। रटना है तो रट लो, समझना है तो समझ लो बेटा। मैंने बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करी है आपको कि टी सेकेंड्स में अगर एक चक्कर हो रहा है, टी, भाई आवर्तकाल का मतलब क्या है? आवर्तकाल का मतलब है एक चक्कर में लगा समय। तो अगर आवर्तकाल पांच सेकंड है, मतलब पांच सेकंड लगे हैं एक चक्कर में। अगर आवर्तकाल टी है, मतलब टी सेकंड लगे हैं एक चक्कर में, यही मतलब होता है आवर्तकाल का। अब अगर टी सेकंड्स में एक चक्कर हो रहा है तो एक सेकंड में कितने चक्कर होंगे, एक बटा टी। तो यहां से इसको उल्टा कर दो बस, तो आवर्ती का फॉर्मूला इस वाले केस में क्या आ जाएगा, इसका रिवर्स कर दो, क्यूबी बाय टू पाई एम, बात खत्म। ये आ गया सब। क्लियर है क्या? अरे बोलो भाई बोलो, सबको समझ में आ गया क्या? किसी को कोई परेशानी तो नहीं हो रही है यहाँ पे? पक्का? चलिए अब कोणीय वेग की बात कर लें जरा हल्की सी, यहीं पे कर लें, जगह तो है यहाँ पे खूब। कोणीय वेग एक होता है चाल, एक होता है वेग। कोणीय वेग होता है कोणीय विस्थापन बटा समय, कोणीय विस्थापन बटा समय। एग्जाम में आएगा फिर तोते उड़ेंगे तुम्हारे, ध्यान से देख लो। कोणीय विस्थापन डिवाइड बाय समय। नाउ फोकस प्लीज। आप जब एक चक्कर की बात करते हो, सोचो यहां से चलना शुरू किया, जब एक चक्कर लगा करके वापस यहां पे आओगे, जहां से आपने चलना शुरू किया वहीं पे एक चक्कर लगा के जब वापस आओगे तो एंगल कितना चल लिए होगे? 360 डिग्री। भाई जहां से आपने चलना शुरू किया घूम करके अगर वापस वहीं पर आओगे तो एंगल कितना स्वाइप किया होगा आपने, कोणीय विस्थापन कितना खींचा होगा आपने? 360 डिग्री। 360 डिग्री का मतलब होता है 2 पाई, तो कोणीय विस्थापन कितना हो गया होगा? 2 पाई। तो एक चक्कर के लिए अगर अपन बात करें तो ओमेगा बराबर एक चक्कर में कोणीय विस्थापन कितना हो रहा है बेटा? 2 पाई, दिखा दिया आपको, 360 डिग्री मतलब 2 पाई। एक चक्कर में लगे समय को अपन क्या बोलते हैं? आवर्तकाल कैपिटल टी। तो एक समय में लगा कितना हो जाएगा? आवर्तकाल कैपिटल टी। चलो, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, वन अपॉन टी क्या होता है? आवर्ती, तो इसको आवर्ती म्यू के बराबर भी लिख सकते हैं, कैसे भी कर लो। फॉर्मूला लगा दो फटाफट से, two pi by capital T. Capital T का मान कितना है? Two pi M upon Q B. तो two pi M Q B चला जाएगा ऊपर, तो यहाँ पे ये टू पाई से टू पाई कट गया, बच्चों को दिख रहा नहीं दिख रहा? ठीक है। तो यहाँ से ओमेगा इज इक्वल टू कितना आ गया? क्यू बी बाय एम। तो इसके ऊपर सवाल आ जाए तो घबराना नहीं है, हो जाएगा ईजीली। ठीक है, आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते थे, इसको टू पाई से गुणा कर दो, टू पाई टू पाई कट जाएगा, क्यू बी बाय एम, कैसे भी निकाल लो, बस ध्यान रखिएगा ये सारे फॉर्मूले आपके काम के हैं। ठीक है, तो these formulas are very important formulas, very very important. Done. Hashtag मक्खन, एक टॉपिक आपका बहुत अच्छा टॉपिक था ये, इसमें समय भी लगता है बेटा, टॉपिक में दम है ना, तो ये आपका बहुत ही शानदार वाला टॉपिक जो है यहाँ पे मैंने समाप्त किया। बताओ साहब कमेंट करके समझ आ गया क्या? जी जान लगती है बेटा ऐसे टॉपिक्स में। हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन, समझ आ जाए तो फटाफट से।
मजा आ गया। चलो बायो-सावर्ट नियम पे आऊंगा, एक डेरिवेशन और बचा है उसके बाद सब करा दूंगा मैं आपको, बायो-सावर्ट नियम, एम्पियर का परिपथीय नियम, सब कुछ। बेटा इस पे एक टॉपिक था पहले ncert में, साइक्लोट्रॉन, इस पे बेस था वो, तो उसको हटा दिया गया, ठीक है। तो साइक्लोट्रॉन का मेन प्रिंसिपल यही होता है। चलो हम्म चलो साहब हेडिंग लगाओ। <clears throat> जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र से, हेडिंग लगाओ, ये था केस वन। अब आते हैं केस टू पे, मजेदार केस है ये। जब आवेश, जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण पर, जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र से, जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण पर, जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण पर वेग v से प्रवेश करता है, वेग v से, वेग v से, वेग v से प्रवेश करता है। तो जब आपका आवेश चुंबकीय क्षेत्र से थीटा कोण पर वेग v से प्रवेश करता है, यहां अपन चेक करेंगे कैसे क्या रहता है। शुरू करें, मजा आएगा आपको। तो यहां पे अपन ऐसा केस ले रहे हैं कि ये आपका चुंबकीय क्षेत्र है, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं इसको, दिखेगा नहीं अदरवाइज। ये आपका चुंबकीय क्षेत्र है, इस चुंबकीय क्षेत्र के, इस चुंबकीय क्षेत्र से ऐसे आपका आवेश जो है v वेग से चल रहा है, कितना एंगल, थीटा एंगल के ऊपर। अब यहां पे मेरी बात को ध्यान से सुनना प्यारे बच्चों, आपका आवेश क्यू है, डेफिनेटली बात है, आवेश क्यू है तभी तो चल रहा है, चल कौन रहा है, आवेश क्यू ही तो चल रहा है। यहाँ लंबवत प्रवेश नहीं कर रहा है, यहाँ पे क्यू से चल रहा है।
वी वेग चल रहा है थीटा एंगल के ऊपर। आपको ashish sir ने एक बात बताई थी, शायद आप लोगों को याद ना हो, इलेवेंथ क्लास में मैंने आपको फिजिक्स पढ़ाई थी तब, कि जब भी आपको किसी वेक्टर के बारे में कुछ भी पल्ले नहीं पड़ रहा हो तो सबसे पहले उस वेक्टर के घटक कर देते हैं। तो अगर आपको कोई भी वेक्टर समझ में नहीं आ रहा है, आपके एकदम ऊपर से जा रहा है, आप परेशान हो रहे हो उस वेक्टर को लेके, तो घबराने की ऐसी कोई जरूरत नहीं है। वेक्टर के घटक कर दीजिए। अगर आपको वेक्टर समझ में नहीं आ रहा है तो वेक्टर के घटक कर दिए जाते हैं। देखेंगे ध्यान से, जैसे ये वेक्टर घटक कैसे करते हैं, अले छल, ये आपने हमें बताया ही नहीं बेटा, पढ़ोगे मैं सब बताऊंगा। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। वेक्टर का घटक करते हैं तो एंगल की तरफ आता है कॉस और एंगल के अपोजिट आता है साइन। बेटा घटक करने का मतलब ये नहीं घटक करने के बाद तीन लोग होते हैं, A cos theta, A sine theta और ए, नहीं, ए के ही दो हिस्से कर दिए। जैसे ये आपका ए है, आपने इस ए के दो हिस्से कर दिए, एक हो गया ए कॉस थीटा और एक हो गया ए साइन थीटा। अगर आप अकेले ए की बात कर रहे हो तब ठीक है, और जब आप इसके घटक कर देते हो तो फिर ए को भूल जाओ, अब ए दो हिस्सों में टूट चुका है, अब इन दोनों के बारे में बात करना और ए के बारे में बात करना एक जैसी चीज है। कभी कभी कुछ बच्चे भावनाओं में इतने बह जाते हैं कि उनको लगता है कि जब हम घटक कर देते हैं तो A sine theta, A cos theta और ए, ये तीन चीजें हैं। नहीं बालक, ये ए वेक्टर है, इस ए वेक्टर के अगर आपने दो टुकड़े कर दिए तो अब आपको वेक्टर को पढ़ने की जरूरत नहीं है, अब इन दोनों टुकड़ों की हरकतें देख लो, वही आपके पूरे वेक्टर की हरकत होगी। ठीक, चलिए दोस्तों, अब इस वेक्टर के आपके कहने पर मैं घटक कर देता हूं। इसका एंगल की तरफ जो घटक आएगा, ये चुंबकीय क्षेत्र है आपका, फॉर your kind information, ये चुंबकीय क्षेत्र है, इसे थीटा एंगल पर प्रवेश किया है। ओके चलिए साहब, तो आपका इस तरफ जो घटक आएगा ये वाला, एंगल की तरफ जो घटक आता है उस घटक को बोलते हैं कॉस। तो ये घटक होगा v cos theta, और एंगल के अपोजिट जो घटक आएगा ये, ये कौन सा घटक आएगा, ये होगा v sine theta. तो v के हमने दो घटक कर दिए, तो v के हमने दो घटक कर दिए, v के हमने दो घटक कर दिए, एक v cos theta और एक v sin theta. हमने v के दो घटक कर दिए, एक v cos theta और एक v sin theta. अब प्यारे बच्चों, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, क्या आपको याद है ashish sir ने एक कैप्सूल दिया था अभी के अभी? देखें कि यदि आवेश का कोई वेग b के लंबवत है तो वो उसे गोल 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 घुमाएगा।
यदि आपके वेग का कोई भी घटक, वापस बोल रहा हूं, यदि आपके वेग का कोई भी घटक चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, 90 डिग्री, टेन टेन है, ऐसे ऐसे 90 डिग्री है, तो वो गोल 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 घुमाएगा और उसके गोल गोल घुमाने में त्रिज्या, उसका केंद्र, उस गोले का केंद्र कैसे निकालेंगे? केंद्र बल की दिशा में होगा। यहां लिख लो, और केंद्र, गोले का केंद्र दिख रहा है, एफबी की दिशा में होगा। प्यारे से बच्चों, मैं किसी टॉपिक को टाइम देता हूं ताकि अगला टॉपिक अच्छा समझ में आए। यहां पर वी था, ऐसे वी था, ऐसे वी था, अरे बोलो ना, ऐसे वी था, ऐसे बी था, वी वेग, बी चुंबकीय क्षेत्र, बल किस तरफ आ रहा था? ऊपर। तो जो बल की दिशा थी वही गोले के केंद्र की दिशा थी कि नहीं थी? हाँ सर थी। चलो फिर इधर आ जाओ वापस। अब यहां पे मुझे एक बात बताओ, वो कौन सा बल है, वो कौन सा वेग है जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है? बताओ देख करके। यहां पे कौन सा वेग है, यहां पे कौन सा वेग है, यहां पे, यहां पे कौन सा वेग है, यहां पे कौन सा वेग है जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है? कमेंट करके बताओ, सभी का आंसर आना चाहिए, फिर आगे बढ़ूंगा मैं। ऐसे फर्जी फर्जीवाड़े में आगे नहीं बढ़ेंगे। यहां पे मुझे बताओ कौन सा वेग है, यहां पे मुझे बताओ कौन सा वेग है जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है? बोलो रे, नाम बताओ उस वेग का। आने लगा कमेंट, we sine theta, बिल्कुल सही, सही पकड़े हैं। वैसे इसको शॉर्ट में बोलूं तो ऐसे बोल सकते हैं वी परपेंडिकुलर, क्योंकि इसके लंबवत, और ये वी पैरेलल, क्यों? क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, चुंबकीय क्षेत्र लंबवत है। तो आपको नहीं लगता कि वी साइन थीटा गोल गोल घुमाएगा? हाँ सर। एक बात बताओ, जिस तरफ भी घुमाएगा, जिस भी गोले में गोल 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 घुमाएगा, उस गोले की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? उस गोले का केंद्र कैसे निकालेंगे?
उस गोले का केंद्र कैसे निकालेंगे? क्या सिखाया ashish sir ने, क्या दिया था कैप्सूल? बल की दिशा निकाल लो, बल ही बताएगा केंद्र। निकाले बल की दिशा। बल की दिशा के लिए ashish sir ने कोई कैप्सूल दिया था क्या? हाँ दिया था। F बराबर Q V cross B। इसमें जो बल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है उससे उंगलियां B की तरफ घुमाइए और बल F को पाइए। जो वेग चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है उससे उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, बल की दिशा पाइए। वापस से, अरे कम ऑन, बोलो मेरे साथ, जहां भी बैठे हो चिल्लाओ तेज आवाज में, घर वालों को भी तो पता चले कि बच्चा बैठ के चुंबकीय क्षेत्र पढ़ रहा है। बोलो, उंगलियों को उस वेग, जो वेग चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है उससे चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए और बल की दिशा पाइए। करें, और बल की दिशा ही गोले के केंद्र की दिशा होगी, ashish sir ने बोला था। आ जाओ। तो वेग किस तरफ है बच्चा, बोल, वेग किस तरफ है? ऊपर की तरफ। लंबवत वाले की बात करनी है मुन्ना। वेग किस तरफ है? ऊपर। चुंबकीय क्षेत्र कहाँ है? सामने। वेग की तरफ उंगलियां कर दीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, अंगूठा बताएगा केंद्र की दिशा उस गोले की जिसमें वो गोल गोल घूमने वाला है। मतलब इस केस में, इस केस में, इस केस में ऊपर की तरफ आपका वेग है जो लंबवत है, चुंबकीय क्षेत्र सामने की तरफ है, तो अंदर केंद्र है, मतलब ये ऐसे गोल गोल घूमेगा, ऐसे यूं। वापस से, हे इधर ध्यान दो, ऊपर वेग है जो लंबवत वाला है, चुंबकीय क्षेत्र सामने है, तो सीधे हाथ की उंगलियां वेग की तरफ कर ली, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए। सीधे हाथ की उंगलियां वेग की तरफ कर दी, सीधे हाथ की उंगलियां वेग की तरफ कर दी, सीधे हाथ की उंगलियां वेग की तरफ कर दी, सीधे हाथ की उंगलियां वेग की तरफ कर दी। अब चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, अब चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए, अंगूठा बताएगा केंद्र को, अंगूठा अंदर आ रहा है मतलब केंद्र ऐसे होगा। तो ये जो v sin theta है, ध्यान दे इधर, ये जो v sin theta है ये आपके आवेश को ऐसे गोल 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 घुमाएगा। तो ये v sin theta आपके आवेश को ऐसे गोल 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 घुमाएगा। ये v sin theta, ये v sin theta आपके आवेश को ऐसे गोल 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 घुमाएगा, यूं खचा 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 ऐसे। पक्का डन। तो v sin theta गोल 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 घुमाएगा, तो मेरे दोस्त v cos theta क्या करेगा? V cos theta तो आगे की तरफ लग रहा है, तो v cos theta आवेश को आगे लेके जाएगा।
ये हो गया ashish sir का कैप्सूल इस टॉपिक के लिए कि v sine theta गोल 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 घुमाएगा कैसे, यूं, और v cos theta आगे लेके जाएगा, क्योंकि v cos theta आगे की तरफ है सिंपल, तो v cos theta तो इसको बस आगे लेके जाएगा यूं, और v cos theta इसको गोल गोल घुमाएगा। अब आप सोचो गोल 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 भी घूमना है और आगे भी जाना है, तो v cos theta उसको गोल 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 घुमाएगा और v sorry v sin theta उसको गोल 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 घुमाएगा और v cos theta उसको आगे लेके जाएगा। तो गोल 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 घूमते हुए अगर वो आगे की तरफ भागता है तो इसको बोलते हैं कुंडलिनी गति, और ये गति इस प्रकार की होगी कि आपका आवेश जो है वो ऐसे जाएगा, ये लो, ऐसे आपका आवेश जाएगा। सही है, डन। हाँ, तो यहां पे v parallel v cos theta ये कौन सी गति करवाएगा, ये इससे रेखीय गति करवाएगा, आगे लेके जाएगा। और v perpendicular जो क्या है, v sin theta, ऐसे चलेगा। हम्म तो v sin theta जो है वो इससे क्या करवाएगा, वृत्ताकार गति करवाएगा। ठीक है भाई, समझ आ गया सबको, आ गया क्या? <clears throat> चलो आगे बढ़े। अब मैं आपसे पूछूं कि एक चक्कर में ये कितना आगे बढ़ा, तो एक चक्कर में ये जितना आगे बढ़ेगा इसको कहते हैं पिच। और पिच क्या होती है, पिच को कहते हैं हिंदी में चूड़ी अंतराल।
तो पिच का मतलब होता है ये एक सेकंड में कितना आगे बढ़ा। भाई ये गोल गोल भी घूम रहा है, आगे बढ़ रहा है, एक सेकंड चक्कर में, सॉरी एक चक्कर में, ये होता है एक चक्कर में तय रेखीय गति, रेखीय दूरी। ये होगा एक चक्कर पश्चात तय रेखीय विस्थापन, ये होता है एक चक्कर पश्चात तय रेखीय विस्थापन। अब ये बात बताओ, ऑब्वियस बात है आगे बढ़ रहा है वो, तो जब तक आपके आवेश का एक चक्कर होगा वो जितना आगे बढ़ चुका होगा उसको पिच कहते हैं। भाई ऐसा यहीं घूम रहा होता तो पिच जीरो होती, और वो आगे भी बढ़ रहा है ना, तो एक चक्कर में वो जितना आगे बढ़ेगा, वापस देखो, एक चक्कर में वो जितना आगे बढ़ेगा, ये जो दूरी है इसको बोलते हैं पिच। कैसे निकालेंगे? उसको आगे कौन लेके जा रहा है? दूरी बराबर चाल इंटू समय। उसको आगे कौन लेके जा रहा है? We cos theta, मतलब we parallel. और एक चक्कर में समय लगता है उसको क्या बोलते हैं? आवर्तकाल। तो अभी जो आवर्तकाल का मान आएगा वो यहाँ पे रख देना, we parallel आपके पास है ही, तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हो पिच। अब आवर्तकाल का मान वगैरह अपन कैसे निकालेंगे उस पर बात करते हैं। देखो आपको पता है गोल गोल घुमाने के लिए, गोल गोल घुमाने के लिए पहले फॉर्मूला था M V square by R बराबर क्यू वी बी, ये फॉर्मूला था। अब अगर आप ध्यान से देखें तो बात बस इतनी सी तो है कि अपन इस फॉर्मूले में वो वेग लेते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत होता है। देखो ध्यान से, इस फॉर्मूले में, इस डेरिवेशन में अपन ने वो वेग लिया जो चुंबकीय क्षेत्र के क्या था, लंबवत था। अब अगर आप इस डेरिवेशन में ध्यान से देखें तो इस डेरिवेशन में चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत कौन सा बल है, तो इस डेरिवेशन में चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, भाई ये ये वाला तो चुंबकीय क्षेत्र के पैरेलल है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत कौन है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है we sine theta. तो अपन को इस डेरिवेशन में यहां पर जो बल लेना, जो वेग लेना है वो कौन सा लेना है, we perpendicular. बस इतना सा चेंज है इस फॉर्मूले में, इतना सा चेंज है इस फॉर्मूले में। इस फॉर्मूले में ये जो वेग है बेटा, ये तो वेग कौन सा वाला लेते हैं, लंबवत वेग लेते हैं। तो यहाँ पे लंबवत वेग क्या है, we sine theta, V sine theta लेंगे, सिंपल। चलो सॉल्व करो फिर इसको, वही वैसे ही आएगा, सेम सेम वैसे ही आएगा मेरे दोस्त, घबरा क्यों रहे हो। तो यहाँ पे भी वही आएगा कि वी लंबवत बराबर उससे वो कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो ये आएगा Q B R by M. तो वी लंबवत बराबर आएगा किसके, Q B R by M के। यहाँ पे वही सेम डेरिवेशन। आवर्तकाल निकालोगे तो वहां पे आवर्तकाल कैसे निकाला था याद करो, दूरी बटा सॉरी हाँ दूरी बटा चाल। तो दूरी कितनी दूरी कितनी है? यहाँ पे भी दूरी वही है टू पाई आर. चाल कितनी है? उसको लेके कौन जा रहा है? उसको गोल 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 कौन घुमा रहा है? वी लंबवत। तो जहां जहां पहले के डेरिवेशन में सिंपल we था, वहां इस डेरिवेशन में आ जाएगा वी लंबवत। इतना ही फर्क आएगा दोस्त। चलो पुट करो ऊपर से वैल्यू, तो वी लंबवत की वैल्यू पुट करोगे तो टी बराबर आ जाएगा टू पाई आर, वी लंबवत आ जाएगा वही same Q by R upon M, M ऊपर चला जाएगा, आर से आर कट गया, टाइम पीरियड वही आ गया same two pi M upon Q B. और ये भी वेग पे निर्भर नहीं कर रहा जैसे पहले नहीं कर रहा था। अब यहाँ से आपको बहुत दिमाग तो आप में है ही वैसे भी, तो अब आप कर लेंगे। आवर्ती क्या होती है? एक बटा आवर्तकाल, तो निकाल लो, क्यों घबरा रहे हो। तो यहाँ से निकालेंगे, इसका उल्टा कर दो तो Q B upon two pi M, ये हो गया आपका आवर्तकाल। ठीक है, और खेलने थोड़ा सा, घबराहट मत करो बेटा, अभी तो बहुत पढ़ना है, मस्त तरीके से पढ़ा रहे हैं आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओमेगा बराबर क्या होता है? टू पाई बाई टी, पहले ही देख चुके हैं इसका अपन, बस मान रख दो। तो टू पाई बाई टी कितना है बेटा? टी यहाँ से आ रहा है two pi M upon Q B, तो ये आ जाएगा two pi M, Q B ऊपर चला जाएगा तो टू पाई टू पाई कट जाएगा, तो ओमेगा इज इक्वल्स टू आ जाएगा Q B by M. Bihar board का साइक्लोन रफ्तार में पढ़ेंगे बेटा, ठीक है, रफ्तार में पढ़ेंगे। ये Oneshot में नई ncert के हिसाब से रखा है, रफ्तार में हम लोग करेंगे उसको, घबराओ मत, ठीक है। बोलिए, मस्त समझ में आ गया। तो ये आपके चैप्टर का फेज़ वन फिनिश होता है, जहाँ पे हम लोगों ने इस बल की बात की और इस बल को लेकर के डिस्कस किया। अब यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट और है जो मैं यहाँ ऐड करवा देता हूँ कि लॉरेंज बल क्या होता है। देखो, मान लो एक आवेश है और वो आवेश विद्युत क्षेत्र में भी रखा है और चुंबकीय क्षेत्र में भी रखा हुआ है, दोनों में रखा हुआ है। तो विद्युत क्षेत्र भी उस आवेश के ऊपर बल लगा रहा है और चुंबकीय क्षेत्र भी उस आवेश के ऊपर बल लगा रहा है। तो अगर आपके आवेश के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र भी बल लगाए और आपके आवेश के ऊपर विद्युत क्षेत्र भी बल लगाए, तो लगने वाला कुल बल कितना होगा? लगने वाला कुल बल होगा विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र के बल का वेक्टर सम। सही बात है।
तो अगर आपका कोई आवेश, अगर आपका कोई आवेश विद्युत क्षेत्र में भी उपस्थित है और चुंबकीय क्षेत्र में भी उपस्थित है, दोनों इसके ऊपर क्या लगाते हैं? बल। तो दोनों जब बल लगा रहे हैं तो उस पर लगने वाले नेट बल का परिमाण क्या होगा? उसके ऊपर लगने वाला नेट बल क्या होगा? तो उसके ऊपर लगने वाला नेट बल पता है क्या होता है? पता है क्या होता है? पता है? F E plus F B, दोनों के योग के बराबर होता है। अगर आपको दो थप्पड़ पड़ते हैं तो आपको कुल थप्पड़ कितने पड़े? दोनों थप्पड़ को जोड़ दो, सिंपल। यहां पे आपको फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया जाता है कि विद्युत क्षेत्र का बल होता है Q इंटू ई, पढ़ाते हैं। और आपको चुंबकीय क्षेत्र का बल हमने अभी पढ़ा दिया Q V cross B, ये लो। इनको अगर जोड़ दिया जाए तो Q को कॉमन निकाल लीजिए, अंदर आ जाएगा E plus V cross B। घबराने की कोई बात नहीं है। ये जो बल अभी हमने आपके सामने लिखा है टोटल बल, इसी बल को बेटा लॉरेंज बल के नाम से जानते हैं। तो अगर किसी वस्तु के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र दोनों का बल लग रहा हो, वापस से, अगर किसी वस्तु पर, देखो ध्यान से, ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूं मैं, क्या बोल रहा है बच्चा, वी कॉस में रेखीय गति कैसे करेगा बेटा? सुनो, मैंने बोला वेग के दो घटक हो गए, अभी ये तो हो गया, समझ में आ गया ये कि विद्युत क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र जोड़ करके आ जाएगा लॉरेंज बल, ठीक है, खत्म बात। इधर आओ, अभी भी कंफ्यूजन है, दूर कर देते हैं। मैंने कहा आपके वेग के दो घटक हो गए, एक घटक हो गया जो ये रहा, एक घटक हो गया ये रहा। अब ये जो घटक है ये इसको गोल गोल घुमाने का काम कर रहा है, और ये जो घटक है ये सामने की तरफ है, ये आगे लेके जाने का काम कर रहा है। तो v cos थीटा, देखो v cos थीटा पे b का तो कोई प्रभाव होगा नहीं, क्यों? क्योंकि b अपने समांतर और प्रति समांतर कोई बल नहीं लगाती। अगर आपके कोई वेग, अगर आपका कोई वेग b के समांतर है तो फिर बल जीरो होता है। तो v cos थीटा पे b का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। B का प्रभाव, b मतलब चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव केवल किस पे पड़ेगा? V sin थीटा पे। तो v sin थीटा आपका लंबवत है, तो ये v sin थीटा b के लंबवत है, तो ये गोल गोल घुमाएगा ऐसे ऐसे ऐसे, और v cos थीटा सामने की तरफ लगा अखिलेश बेटा, तो v cos थीटा सामने सामने, जैसे मैं तुम्हें धक्का दूं ऐसे कि तुम्हें सामने की तरफ तुम्हारा कोई वेग है तो तुम कहाँ जाओगे? आगे जाओगे ना। तो सामने अगर आपका कोई वेग है तो आप आगे जाते हैं, और यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि ये गोल गोल भी घूम रहा है, तो गोल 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 घूमते हुए सामने जाओगे तो ये आपका हेलिकल मोशन, इसको बोलते हैं हेलिकल मोशन। तो अच्छा हो मैं यहाँ पे आ गया, मैं लिखना भी भूल गया था। इसको बोलते हैं हेलिकल मोशन। क्या बोलते हैं इसको? हेलिकल मोशन, या फिर हिंदी में इसको बोलते हैं कुंडलिनी गति।
इसको बोलते हैं हेलिकल मोशन या फिर इसको बोलते हैं कुंडलिनी गति। ठीक है, चलो बस अब ये फर्स्ट पोर्शन कंप्लीट होता है। अब हम चल रहे हैं इस चैप्टर के सेकंड पोर्शन की तरफ। चलें, तैयार, बढ़े आगे। चलो अब आप इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हो बायो-सावर्त का नियम। तो हेडिंग लगाएंगे बायो-सावर्त का नियम। सिंपल भाषा में समझाऊंगा, फिर सीधा डेरिवेशंस करवाएंगे। बायो-सावर्त लॉ कहते हैं इसको। ये बायो का नहीं है, हमारा फिजिक्स का ही है बायो-सावर्त लॉ। समझें इसको बच्चा, मजा आएगा आपको, बहुत बहुत मजा आएगा इस लॉ को समझने में। शुरू करते हैं। ये कहता है कि मान लो आपके पास कोई अनंत धारावाही चालक है। ये केवल कब लगाना है, जब हमें कुछ अपार, कोई ऐसा अंट संट कुछ आ जाए जिसके बारे में हमें कुछ पता ही नहीं हो। तो अगर आपके पास कोई अनंत धारावाही चालक है, एक ऐसा चालक जो अनंत है, एक ऐसा चालक जिसमें से करंट फ्लो कर रही है, तो एक अनंत करंट वाला चालक, इधर भी अनंत है, इधर भी अनंत है, बस इसमें से एक चीज है करंट आई फ्लो कर रही है। ठीक है, अगर हम इसका एक छोटा सा अल्पांश लेते हैं डीएल, एक अनंत धारावाही चालक का आपने एक छोटा सा, ऊपर ले लो भले कोई दिक्कत नहीं, आपने एक छोटा सा अल्पांश लिया डीएल। डीएल एक वेक्टर है जिसकी डायरेक्शन वही होगी जो करंट की है। तो अगर आपने एक अनंत धारावाही चालक का एक छोटा सा अल्पांश लिया डीएल और उस अल्पांश से थीटा एंगल पर एक पॉइंट स्थित है आर दूरी पर P, इस छोटे से अल्पांश डीएल के कारण उस पॉइंट P पर जो इससे आर और थीटा पॉइंट पर स्थित है, अगर आप इसके कारण इस पॉइंट पर चुंबकीय क्षेत्र का छोटा सा मान लिखना चाहो तो उसका फॉर्मूला आपको बायो सावर्त के नियम से निकल के आता है। क्या ये चुंबकीय क्षेत्र इस छोटे से अल्पांश के कारण समानुपाती होता है कितनी करंट भेजे उसके, समानुपाती होता है अल्पांश कितना बड़ा लिया है उसके, समानुपाती होता है जो बीच में कोण बन रहा है उसके साइन थीटा के, वृत्त समानुपाती होता है बीच की जो दूरी है उसके आर स्क्वायर के। तो अगर इन सभी चीजों को कनेक्ट करते हैं तो यहां से जो छोटा सा चुंबकीय क्षेत्र निकल के आता है वो समानुपाती होता है, पता है किसके, I D L sine theta upon R square के। समानुपातिकता हटती है तो एक कांस्टेंट आता है mu naught upon four pi, और ये आता है mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. Direct नियम है, तुम्हें या मुझे इस नियम को डायरेक्ट याद ही करना पड़ेगा। मैंने भी अपने टाइम पे इसको डायरेक्ट याद किया था क्योंकि जो नियम है वो है साहब, अब हमने तो बनाया नहीं है, तो जिन्होंने बनाया उनकी इज्जत करते हुए इसको डायरेक्ट याद ही करना पड़ेगा। हाँ, हम लोग इसको समझ सकते हैं कि ये नियम आखिर है किस चीज़ से संबंधित, इसमें क्या है, हम समझ सकते हैं। वापस देखो, अगर आपके पास कोई अनंत धारावाही चालक है और उस अनंत धारावाही चालक का एक छोटा सा अल्पांश आपने ले लिया, उस छोटे से अल्पांश के कारण आर दूरी पर जो बिंदु P स्थित है, जो थीटा एंगल पे है, उस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र का जो मान है, इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र का जो मान है उसका फॉर्मूला होगा mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. यह कहलाता है आपका कंसेप्ट। म्यू नॉट का जो मान है वो फिक्स होता है फोर पाई इंटू दस की घात माइनस सेवन। इस हिसाब से अगर आप mu naught upon four pi का मान देखेंगे तो न्यूमेरिकल्स में आपको लिखना है दस की घात माइनस सात। क्लियर? कॉस क्यों नहीं आया ये बायो सावर्त से पूछना पड़ेगा और वो भाई साहब अभी अवेलेबल नहीं है। ठीक है साहब। तो अनंत धारावाही चालक के अल्पांश के कारण आर कॉमा थीटा पर स्थित बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र का मान, चुंबकीय क्षेत्र डीबी का मान, ये सारे पॉइंट आ गए। उसके बाद इन सबसे आप ये लिख सकते हैं और इससे वो लिख सकते हैं। इतनी थ्योरी आती है इसमें। अब सबसे बड़ा पंगा है जो सबसे इंपॉर्टेंट भी है, वो है इसकी डायरेक्शन का, इस डीबी की डायरेक्शन का। मैं आपको जो देने जा रहा हूं वो आपका भयंकर कैप्सूल आज तक का, ashish sir का भयंकर कैप्सूल। सुनना, आप सभी के पास हाथ हैं, हाथ में अंगूठा भी होगा और चार उंगलियां भी हैं। आपको अंगूठा कर देना है करंट की डायरेक्शन में, उंगलियां कर देनी है उस बिंदु की तरफ जहां पे आपको चुंबकीय क्षेत्र देखना है, और आपके पास अंदर एक हथेली है, वो हथेली आपको बताएगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। वापस से आपके पास, और सीधा हाथ होना चाहिए, this is your right hand. तो जो आपका सीधा हाथ है ये, इसके अंगूठे को, इसको करो मेरे साथ, जिस तरफ करंट है उस तरफ कर दो। किस पॉइंट पे आपको चुंबकीय क्षेत्र देखना है उस पॉइंट पी पे, उसकी तरफ उंगली खोल दो। अब जो आपका ये पाम है, पाम मतलब हथेली, एक ही होती है इंसान के पास, तो जो आपकी हथेली है, अभी मत बोलना से मेरी हथेली ये है, हथेली ये नहीं होती, हथेली ये होती है। तो अंगूठे को, सीधे हाथ के अंगूठे को कर देंगे करंट के डायरेक्शन में, जिस पॉइंट पे पता लगाना है उस पॉइंट पे उंगली घुमा देंगे ऐसे, और ये जो आपकी हथेली है, ये हथेली आपको बताएगी किसकी डायरेक्शन, डीबी की डायरेक्शन, चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन। याद रहेगा, कॉपी कर लो, कॉपी कर लो, कर लो, कर लो, घबराओ मत, कॉपी कर लो। अब करते हैं डेरिवेशन। अब देख लो, इस हिसाब से देखें तो यहाँ अंदर की तरफ है, अंदर की तरफ मतलब क्रॉस है, कागज के तल के लंबवत अंदर की तरफ, कई बार बता चुका हूँ। यहाँ करंट ऐसे अंदर की तरफ है, ठीक है। बायो-सावर्त नियम एग्जाम में पूछ लेते हैं, इसके साथ में इसका एक डेरिवेशन भी पूछते हैं। तो अब इसके दो इंपॉर्टेंट डेरिवेशन हैं, वो दो इंपॉर्टेंट डेरिवेशन अपन करने जा रहे हैं। ठीक, शुरू करें, चलो बायो-सावर्त के नियम की एप्लीकेशन पे आ जाते हैं फटाफट से। लिखिए application of Biot Savart law, application Application of Biot Savart law. पहला, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण, वृत्ताकार धारावाही कुंडली, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र। शुरू करें। तो ये आपके पास एक कुंडली है, ठीक है साहब। इसमें से कहीं से आपको मानना पड़ेगा कि कट है, और कट करके हमने करंट जो है वो फ्लो करवा रखी है ना, तो कहीं पे आपको ये मानना पड़ेगा कि अपन इसमें बैटरी लगा रखी है, ठीक है। तो कहीं पे आपको ये मानना पड़ेगा कि इसमें बैटरी लगी हुई जिसके कारण इसमें करंट फ्लो कर रही है, ठीक है। चलो करवाएं करंट को फ्लो। मान लो क्लॉकवाइज करंट फ्लो कर रही है ऐसे, तो इसमें इसके कारण ऐसे करंट फ्लो कर रही है, प्लस से निकल रही है, माइनस में जा रही है ऐसे, ठीक है। इसके केंद्र पर ये जो पॉइंट है ओ, इस पर अपन को चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। ये जो कुंडली है इसके केंद्र पे जो पॉइंट है वहां चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है, ठीक है। आपको पता है कि आपको यहां पे एक छोटा सा अल्पांश लेना पड़ेगा, उसके बिना नहीं बन पाएगा। अल्पांश के लिए हमारे पास फॉर्मूला है, उसको हम बाद में समाकलन करके पूरे के लिए निकाल सकते हैं। तो हमने इसके ऊपर एक छोटा सा अल्पांश ले लिया, बिल्कुल छोटा सा, ये हमने एक छोटा सा अल्पांश ले लिया डीएल। आप समझ सकते हैं कि अगर इस अल्पांश को मैं इसके केंद्र से कनेक्ट करूंगा तो त्रिज्या के बराबर दूरी होगी और ये एंगल 90 डिग्री होगा। समझते हैं इस बात को भाई, एंगल तो 90 डिग्री होगा ना। अगर आप किसी भी बिंदु को केंद्र से जोड़ेंगे तो एंगल कितना आएगा, 90 डिग्री। तो अगर अपन देखें तो एक बात अपन डायरेक्टली बोल सकते हैं कि अल्पांश डीएल के कारण, अपन मान लेते हैं कि अल्पांश डीएल के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है, अल्पांश डीएल के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है वो चुंबकीय क्षेत्र कितना है, डीबी है, राइट। अब बायो सावर्त के नियम से आप डीबी को क्या लिख सकते हैं, mu naught upon four pi I dl sine theta upon R square. अब जरा समझने की कोशिश करना इसमें कौन क्या है। Mu naught upon four pi तो ठीक है, कांस्टेंट है, भूल जाओ। I dl sine theta, sine का मतलब क्या है, देखो ये थीटा एंगल है डीएल और आर के बीच में, मतलब करंट और आर के बीच में। करंट ऐसे इस जगह पे ऊपर और आर ऐसे है, तो एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो यहां पे बेटा थीटा कितना है, 90 डिग्री। थीटा हो गया 90 डिग्री डिवाइड बाय आर, त्रिज्या कितनी है इसकी, आर होती है दूरी, जिस पॉइंट की दूरी चेक करो, आर क्या होता है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की दूरी। तो यहां हमें जहां चेक करना है उस पॉइंट की दूरी इस पॉइंट से कितनी है अल्पांश से, कैपिटल आर। तो यहां हमारे केस में कितना हो गया ये कैपिटल आर का होल स्क्वायर। साइन 90 कितना होता है, 1 होता है, तो ये आ गया म्यू नॉट बराबर mu naught upon four pi D L D B बराबर mu naught four pi I D L upon R square. ये आ गया छोटे से अल्पांश के कारण, छोटे से अल्पांश डीएल के कारण चुंबकीय क्षेत्र डीबी। यह आ गया छोटे से अल्पांश, यह आ गया छोटे से अल्पांश डीएल के कारण चुंबकीय क्षेत्र डीबी। यह आ गया छोटे से अल्पांश, छोटे से अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र। अब आपको टोटल चुंबकीय क्षेत्र चाहिए मेरे दोस्त, अगर आपको टोटल चुंबकीय क्षेत्र चाहिए तो आपको डीबी का क्या करना पड़ेगा, समाकलन करना पड़ेगा संपूर्ण सतह के लिए। तो डीबी का समाकलन कर दिए संपूर्ण के लिए, तो ये आ जाएगा mu naught upon four pi I D L upon capital R square. चलिए यहाँ से सब कुछ कांस्टेंट है, इसके लिए बाहर निकाल दीजिए। तो mu naught upon four pi capital R square बाहर आ गया, आई भी बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा आपका डीएल।
अब डीएल के बारे में जरा बुद्धि लगा के सोचिए क्या है डीएल। डीएल इस पूरे पूरे के पूरे सर्किल की जो परिधि है, उस परिधि का छोटा सा मुन्ना है। तो छोटे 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 ऐसे मुन्ना को जोड़ते चले जाओगे तो क्या हासिल होगा, जरा सोचिए। ये इस पूरी परिधि का, ये इस इस पूरी परिधि का, ये इस पूरी परिधि का छोटा सा हिस्सा है। अगर ऐसे अपन छोटे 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 हिस्सों को जोड़ते चले जाएं, क्या होगा, पूरी की पूरी परिधि मिल जाएगी आपको। डीएल का डीएल का जो समाकलन है, थोड़ा जगो बेटा, लिखो कमेंट सेक्शन में टू पाई आर। तो डीएल का समाकलन कितना आ जाएगा, टू पाई आर। तो ये हो गया mu naught I upon four pi r square into two pi capital R. तो यहां से बी बराबर, चलो अब देखो इस एक आर से ये एक आर कट गया, तो इस टू पाई से ये कट गया, तो टू बचा केवल। तो यहाँ पे छोटे से बच्चों फटाफट से लिख लो mu naught I upon two, mu naught I upon two R. Note करिए mu naught I upon two. एक बार का ध्यान रखना, अगर इसमें एन फेरे हों इस कुंडली के अंदर, एन लपेटा दिया हुआ हो, तो बी हो जाएगा mu naught N I upon two R, N फेरे हो तो। यहां तक समझ में आ गया हो तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में हैशटैग मक्खन। फिर जो डेरिवेशन अपन शुरू करने जा रहे हैं ना, वो बहुत ही कातिलाना डेरिवेशन है, मजा आ जाएगा आपको उसमें। ब्रेक नौ बजे मिलेगा बेटा, ठीक है, तो ब्रेक मिलेगा नौ बजे, ध्यान रखना, ब्रेक अभी नहीं मिलेगा। तो नौ बजे तक तो चुपचाप पढ़ते रहना, दिमाग मत चलाना अपना, <clears throat> ठीक है। चलो नोट करो।
हम्म बोलो। जग ऊपर ही होगा यार। <clears throat> सुन, जग सुन लिया करण, जग और सबसे बड़ी थाली। चलें आगे, चलो साहब। अब सेकंड पॉइंट लिखिए। धारावाही वृत्ताकार कुंडली के, धारावाही वृत्ताकार कुंडली के, धारावाही वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर स्थित, अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर, अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना, चुंबकीय क्षेत्र की गणना। मस्त टॉपिक है ये। और सॉरी नौ बजे नहीं, तुम्हें ब्रेक मिलेगा नौ पंद्रह या नौ बीस के आसपास दूंगा, ठीक है। एक घंटा और पढ़ाऊंगा फिर ब्रेक दूंगा। अब से, अब से एक घंटा और, मतलब जब हमारे को पढ़ते पढ़ते तीन घंटे हो जाएंगे ना तब ब्रेक दूंगा। मैं तो भूल ही गया था अपनी क्लास थोड़ी लेट शुरू हुई थी, तो जब हमको पढ़ते पढ़ते तीन घंटे हो जाएंगे तब ब्रेक दूंगा, ठीक है। अपने आप को थोड़ा सा एक्टिव रखो और पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। अब सीखना पड़ेगा बेटा, एग्जाम पास में आ गए, अब नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे फिर, अब नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे। ध्यान सुनना। अब आपके पास एक धारावाही कुंडली है, और उसको करंट दी गई है। अक्ष होता है जो बीच में से गुजरता है, ये अक्ष होता है। इस अक्ष पर एक बिंदु स्थित है P, सीधा है ना।
इस पॉइंट P पर, इस पॉइंट P पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। ठीक है साहब, हमने इसमें करंट जोड़ रखी है इस प्रकार, ऐसे हमने करंट जोड़ रखी है, तो करंट इसमें ऐसे प्रवाहित हो रही है, ठीक है, ऐसे प्रवाहित हो रही है करंट। ये वाला हिस्सा पीछे, ये वाला हिस्सा आगे है, मतलब करंट ऐसे है यूँ। अभी थाली आ जाए फिर समझाता हूं। ये जो हमारे पास, ये जो हमारे पास रिंग है, इसकी जो त्रिज्या है वो है कैपिटल आर। कितनी है रिंग की त्रिज्या, कितनी है? Capital R. और ये जो पॉइंट P है, ये पॉइंट P कितनी दूरी पर स्थित है? ये पॉइंट P इसके केंद्र से x दूरी पर स्थित है। ये पॉइंट P इसकी कितनी दूरी पर स्थित है? ये पॉइंट P इससे x दूरी पर स्थित है। और हमें इस पॉइंट P पर इस पूरी रिंग के कारण चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। तो जो आपकी रिंग है उस रिंग का अक्ष क्या होता है? जो उसके केंद्र से गुजरता है। तो ये आपकी पूरी रिंग है, इस पूरी रिंग का अक्ष क्या होगा? जो उसके केंद्र से गुजरेगा। अब इसकी गणना करने के लिए हमने दो अल्पांश मान लिए। इसकी गणना करने के लिए हमने दो अल्पांश मान लिए। एक अल्पांश हमने यहां पे मान लिया डीएल और एक अल्पांश हमने यहां पे मान लिया डीएल। इस अल्पांश की इस पॉइंट P से दूरी निकाल लेते हैं, कितनी होगी ये दूरी, कितनी होगी चेक कर लेते हैं। ये दूरी x है, ये दूरी r है, तो ये हो जाएगा कर्ण, तो ये दूरी हो जाएगी x square plus R square. इसमें किसी को दिक्कत?
बेटा जी ये जो आपका अल्पांश है, इस अल्पांश की जो दूरी है कैसे निकालेंगे? ये हो गया क्या, ये आपका बन रहा है ना यहाँ पे, क्या बोलते हैं उसको, समकोण त्रिभुज। तो क्या ये कर्ण के बराबर होगा? होगा ना। या लंब हो गया आपका, ये लंब हो गया, या आधार हो गया। तो लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर का अंडर रूट क्या होता है? क्या होता है? कर्ण ही होता है, कर्ण हो गया। अब समझना मजे की बात, सबसे मजे की बात, यहां से सिमिलरली ये जो दूरी होगी, ये दूरी भी क्या होगी? कर्ण के बराबर होगी, under root x square plus capital R square. यहां तक समझ में आ गया सबके? अब मेरा एक सवाल है, जिस सवाल को ध्यान से सुनना। अगर आपके दिमाग में, मैं क्या बोल रहे हो सर, I am sorry, मुझे माफ कर दीजिए मिस्टर अभय, क्या हो गया, किस बात के लिए माफी मांग रहे हो? मैं तो नाराज ही नहीं हूँ आपसे, मैं आपसे क्यों नाराज होऊंगा बेटा? फिर भी अगर कोई बात है तो ठीक है, मैं तो खुश हूँ हमेशा आपसे, हर बच्चे से खुश हूँ, ठीक है। चलो ध्यान दो, बात यह है, एक सवाल सबसे पहले तो आपको अगर ये लगता है कि ये जो रिंग है ये इस बोर्ड पे रखी हुई है तो ये गलत है। ये रिंग इस बोर्ड पे नहीं है, ये रिंग ऐसे है यूं, और इस रिंग के अक्ष पर एक पॉइंट P है जिस पे हमें चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी। इमेजिन करो फिर थाली आती होगी, ये आपकी रिंग है ऐसे, इसके अक्ष पर एक पॉइंट P ये रहा, इस रिंग के अंदर करंट ऐसे फ्लो कर रही है, ऊपर आपकी तरफ नीचे आपसे दूर, ऐसे करंट फ्लो कर रही है। इस रिंग में ऊपर मैंने एक अल्पांश माना, माना है छोटा सा, उस अल्पांश से इस अक्ष पर स्थित पॉइंट P की जो दूरी है ये वाली, ये है under root x square plus R square. तो ये जो रिंग है, इस रिंग के टॉप पर जो आपने अल्पांश माना है वो इस वायर से या इस लाइन से यहां पर जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री बन रहा है। यही चीज है जो आपको समझने में दिक्कत होती है और यही चीज समझाने के लिए मैं यहां पे आया हूं।
ठीक है, तो शुरू करें। तो हालांकि प्रॉपर रिंग तो हमारे पास नहीं है, प्रॉपर रिंग तो हमारे पास नहीं है, पर हमारे पास ये थाली जरूर है, इसके साथ खेलते हैं। ये जो आपकी थाली है, मान लो ये रिंग है, अंदर से खाली है, हालांकि ये थाली है पर ये मान लो कि अंदर से खाली है, तो एक रिंग हो गई। अब इस रिंग का ध्यान से समझना, इस रिंग पर, इस रिंग के सेंटर से जो लाइन जा रही है, जैसे मैं आपको बना के दिखाऊं, ये इसके सेंटर से, ये कलर नहीं चलेगा बॉस, ये लेते हैं, इसके सेंटर से ये जो लाइन जा रही है इसको बोलते हैं अक्ष। इसके ऊपर एक पॉइंट पी स्थित है, इस पॉइंट पी पे हमें चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। इस थाली के ऊपर यहां पर मैंने एक अल्पांश माना है, यहां पे ये, यार इसे तो कैसे दिखेगा, मार्कर में भी इंक नहीं है, रुको रुको समझा के तो रहूंगा, कुछ भी हो जाए आज। खाना अंदर खाते हैं, मैं पीछे की तरफ निशान कर रहा हूं। यहां पे, यहां अपन ने एक छोटा सा अल्पांश मान लिया, ये छोटा सा अल्पांश मान लिया, दिख रहा है, ये छोटा सा अल्पांश मान लिया। अब सोचना, ये जो छोटा सा अल्पांश है, मान लो ये मार्कर ही वो छोटा सा अल्पांश है, मार्कर का ये ढक्कन जो है, ये ढक्कन, ढक्कन से याद आया, ढक्कन, ये रहा ढक्कन, ये ढक्कन एक अल्पांश है मान लेते हैं, ठीक है, ये रुक जा यार, ये ढक्कन एक अल्पांश है, ये वो अक्ष है, तो ये आपकी थाली है, इसके अक्ष पर, ये रहा इसका अक्ष, तो इसके अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर, तो ये आपकी थाली है, इसके अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर यहां पर अपन को चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। तो ये जो आपका अल्पांश है, वो अल्पांश ये रहा ऊपर छोटा सा, ये आपका अक्ष हो गया। अब सोचो, दिमाग से दिमाग लगाना थोड़ा सा, ये जो पॉइंट है आगे वाला, इस पॉइंट से अगर मैं इसके ऊपर एक लाइन से जोड़ूं, ओए इधर ध्यान दो, इस पॉइंट को इधर, इस पॉइंट को अगर मैं एक लाइन से इसके साथ जोड़ूं, तो ये जो अल्पांश है, ये अल्पांश इस पॉइंट को, इस पॉइंट को जहां पे मैं उंगली बजा रहा हूं, इस पॉइंट से जब जोड़ूंगा तो ये अल्पांश कितने डिग्री के एंगल पे होगा? देखो 90 डिग्री के एंगल पे होगा। क्या ये 90 डिग्री वाला पॉइंट समझ में आ गया है सबके?
अरे बोलो, तुमसे ही बात कर रहा हूं, बोलो ना। ये आपका थाली है, इसको रिंग मान लो, इसके अक्ष पर पॉइंट ये हो गया, यहां आपने छोटा सा अल्पांश लिया, मान लो मेरी उंगली अल्पांश है, हटाओ यार, अंगूठा अल्पांश है मेरा, ये अंगूठा मेरा अल्पांश है। तो अगर ये अंगूठा मेरा अल्पांश है तो सोचो यहां एक पॉइंट है, इस पॉइंट को इस अंगूठे से कनेक्ट करो ऐसे, ये देखो कर दिया कनेक्ट। अब मेरा अंगूठा उस लाइन के साथ कितना एंगल बना रहा है, दिख रहा है तुम्हें? नब्बे डिग्री का एंगल बना रहा है, दिख रहा है? अरे हम हाँ मक्खन कुछ तो बोलो, वापस समझाऊं? ओके वापस समझाता हूं भाई, ध्यान से सुनना। ये थाली ऐसे है, रिंग ऐसे है, इस रिंग के ऊपर इधर अपन ने एक छोटा सा अल्पांश लिया, ये छोटा सा अल्पांश मेरी उंगली के बराबर है, मान लो ये रहा, ये छोटा सा अल्पांश है मेरी उंगली के बराबर, अंगूठा बीच में आ गया, अंगूठा अंदर जा, ये मेरी उंगली के, ये अल्पांश है, ये अल्पांश है मेरी उंगली, ठीक है, मेरी उंगली अल्पांश है। इसके अक्ष ये रहा, ये इसका अक्ष है, इसके अक्ष पे कोई पॉइंट है। अब इसके अक्ष पर ऐसे, इसके अक्ष पर कोई पॉइंट है, उस पॉइंट को मैं उंगली के साथ जोड़ रहा हूं, तो उस पॉइंट को इस उंगली के साथ आप ऐसे जोड़ रहे हो, ये देखो ऐसे। अब आप ध्यान से देखो एंगल कितना बन रहा है, ये पॉइंट बिल्कुल, ये उंगली बिल्कुल सीधी है, और ये एंगल कितना बन रहा है, देखो कितना बन रहा है एंगल, नब्बे डिग्री। ओके, ये जो उंगली है बेटा ये छोटी सी है ना, तो यहां से अगर आप किसी भी पॉइंट को कनेक्ट करोगे तो एंगल हमेशा नब्बे डिग्री ही बनेगा। मैं इसको ऐसे भी समझा सकता हूं कि मान लेते हैं कि ये जो रिंग है, इस रिंग का अल्पांश ये रहा मार्कर। अब रिंग को हटा दो, मार्कर को ले लो। अब मार्कर को आप यहां स्थित किसी पॉइंट से जोड़ रहे हो, ये जोड़ो ऐसे, जोड़ दिया। अब आपको देखने में समझ में नहीं आएगा, पर जब आप मार्कर को ऐसे जोड़ोगे और यहां मैं आपको ला करके एंगल दिखाऊंगा, ये एंगल नब्बे डिग्री होगा। ये रहा मार्कर, इस मार्कर को अक्ष पर स्थित किसी बिंदु से जोड़ो, जोड़ दिया आपने। अब देखो ये एंगल कितना आ रहा है, नब्बे डिग्री आ रहा है। अब तो समझ में आ गया। बोलो बोलो, तुम्हारा मुंह तो खोलो, अब क्या थाली बजवाओगे मेरे से? यहां भी एंगल कितना बनेगा, नब्बे डिग्री। अब बात कर लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन की। करंट कैसे चल रही है? करंट यूं चल रही है ऐसे, खट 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 खट। तो करंट यहां पे ऐसे चल रही है ऐसे, करंट यूं चल रही है खट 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 खट। तो इस अल्पांश पे अब अपन को यहां पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा चाहिए इस अल्पांश के कारण। क्या बताया था मैंने आपको कैप्सूल में, याद है कि भूल गए? करंट की डायरेक्शन में अंगूठा कर दो, जिस पॉइंट पे देखना है उस पॉइंट पे उंगलियां कर दो, थंब जो हथेली है वो बताएगी दिशा, याद है? चलो आगे आ जाओ।
करंट कैसे चल रही है इसके अंदर कोई बच्चा समझता है क्या इस बात को? करंट यूं चल रही है, खट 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 खट, मतलब ऊपर करंट ऐसे जा रही है तुम्हारी तरफ, ऊपर करंट तुम्हारी तरफ, ऊपर करंट तुम्हारी तरफ, नीचे करंट तुमसे दूर। तो करंट ऐसे चल रही है, ऊपर तुम्हारी तरफ, नीचे तुमसे दूर, ऊपर तुम्हारी तरफ, नीचे तुमसे दूर। तो ऊपर करंट है तो करंट की तरफ अंगूठा कर दो मेरे लाल। किस पॉइंट पे आपको चुंबकीय क्षेत्र चेक करना है? इस पॉइंट पे। तो अंगूठा करंट की तरफ और उंगलियां उस पॉइंट की तरफ जिस पॉइंट पे आपको चुंबकीय क्षेत्र चेक करना है। अंगूठा करंट की तरफ। तो करंट कैसे है इस थाली में? तुम्हारी तरफ तुमसे दूर, तुम्हारी तरफ तुमसे दूर, तुम्हारी तरफ तुमसे दूर। हाँ समरजीत सही बोल रहा हूं बेटा, डीएल और रेखा के बीच में कौन? तुम्हारी तरफ तुमसे दूर, तुम्हारी तरफ तुमसे दूर, तुम्हारी तरफ तुमसे दूर, तुम्हारी तरफ तुमसे दूर। तो तुम्हारी तरफ करंट है, करंट की तरफ सीधे हाथ का अंगूठा। किस पॉइंट पे चेक कर रहे हो उस पॉइंट पे कर दो थंब, उंगलियां, उंगलियां, अंगूठा करंट की तरफ, उंगलियां उस पॉइंट की तरफ। हथेली बताएगी चुंबकीय क्षेत्र को, तो हथेली बताएगी चुंबकीय क्षेत्र को, हथेली बताएगी चुंबकीय क्षेत्र को। अब भी समझ में नहीं आया ना तो स्क्रीन से निकल के मारूंगा भाई, मार्कर किधर चला गया। हम्म, तो ये रहा करंट, अंगूठा करंट की तरफ, पॉइंट की तरफ उंगलियां, हथेली बताएगी चुंबकीय क्षेत्र को। तो इसके लंबवत हथेली ऐसे आ रही है, तो ये आ गया चुंबकीय क्षेत्र डीबी। इसके कारण, इसके कारण बोलो। एक प्यारा सा बच्चा आया है मार्केट में, वो प्यारा सा बच्चा ये सोच रहा है कि मैं इस एंगल को 90 डिग्री बोल रहा हूं, तो उसके दिमाग में एक बात चल रही है, 90 90 180 प्लस ये भी कुछ कोण होगा, ये तो असंभव है। मेरे प्यारे से बच्चे, मैं इसको 90 डिग्री नहीं बोल रहा हूं, मैं 90 डिग्री किसको बोल रहा हूं वो समझो। इस थाली के ऊपर, इस थाली के ऊपर तुमने अल्पांश कहां लिया था? ये अल्पांश लिया था। इस अल्पांश, ये अल्पांश ऐसे है, ऐसे है, इस अल्पांश, इस अल्पांश, इस अल्पांश और अक्ष के साथ, इस अल्पांश और इस लाइन के साथ बोल रहा हूं। तो ये जो अल्पांश है, वास्तव में ये अल्पांश ऐसे है, तो इसका इस लाइन के साथ जो एंगल है ये 90 डिग्री है, मैं इसकी बात कर रहा हूं। और यहां जो एंगल लिया हुआ है वो कौन सा है, समझना। अल्पांश का एक पॉइंट पकड़ लो, उससे थाली के केंद्र तक जाओ, फिर अक्ष तक जाओ, ये इस ट्रायंगल की बात हो रही है, इस ट्रायंगल की बात हो रही है। तो मैं इस ट्रायंगल में एक ही 90 डिग्री है, किसमें, इसमें। मैं जो 90 डिग्री की बात कर रहा हूं वो कौन सा है, ये जो मार्कर रखा हुआ है, इस मार्कर और इस लाइन के बीच में जो एंगल है ये वाला, ये 90 डिग्री है। और यहां ये जो एंगल है ये कौन सा है, पहले मैं जिसको 90 डिग्री बोल रहा हूं वो कौन सा है, ये रहा आपका अल्पांश, इस अल्पांश का इस लाइन के साथ ये एंगल, ये 90 डिग्री है। और जिस एंगल को तुम सोच रहे हो वो एंगल कौन सा है, जो मेरी उंगली और इस लाइन के बीच में बन रहा है ये वाला, इसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं। अब तो समझ में आया, अब समझ में आया इम्तियाज? इतना फील करा दूंगा, इतना फील करा दूंगा कि तुम मजा आ जाएगा तुम्हारे को। इस, इस अल्पांश डीएल और इस लाइन के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है। ये मैं किसकी बात कर रहा हूं, ये एंगल कौन सा है, यहां से सीधी लाइन खींचो, फिर यूं जाएगी, फिर यूं जाएगी, ये एंगल अलग है। मैं बात किसकी कर रहा हूं, मैं इस एंगल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इस एंगल की बात नहीं कर रहा हूं। अपन को इस फॉर्मूला लगाने के लिए कौन सा एंगल चाहिए होता है, देखो अल्पांश और पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन के बीच का एंगल चाहिए होता है। तो अल्पांश कौन सा है आपका, यहाँ पे अल्पांश आपका ऐसे है, तो इसको और इस लाइन को जोड़ने वाला जो एंगल है वो हमें यहां चाहिए होगा फॉर्मूले में, इसलिए। अब तो आ गया मक्खन, अपने हाथ में थाली लेके चेक कर लेना। अब डायरेक्शन समझा दूं, चलो अब डायरेक्शन समझ लो एक बार वापस से। ये डेरिवेशन लोग इतना गलत पढ़ाते हैं बेटा, इतना गलत पढ़ाते हैं जिसकी कोई हद नहीं है। इसको बहुत कम टीचर सही पढ़ाते हैं, ध्यान दो। अब थाली ऐसे रखी हुई है, पहली बात तो थाली ऐसे नहीं है, थाली यूं है, रिंग ऐसे है। तो यहाँ करंट आपकी तरफ, यहाँ से करंट आपकी तरफ और नीचे करंट आपसे दूर, यूं चल रही करंट आपकी तरफ, आपसे दूर, आपकी तरफ, फिर आपसे दूर, फिर आपकी तरफ, फिर आपसे दूर, फिर आपकी तरफ, फिर आपकी तरफ। यहाँ करंट कैसे है, आपकी तरफ है। तो करंट की दिशा में करंट यूं है, तो करंट की दिशा में अंगूठा कर दीजिए और उंगलियां कर दीजिए जिस पॉइंट पे आपको चेक करना है। तो करंट की दिशा में अंगूठा कर दीजिए, उंगलियां कर दीजिए जिस पॉइंट पे आपको चेक करना है, उसके लंबवत आएगा डीबी, तो इसके लंबवत आता है डीबी। यहां चेक करते हैं, यहां करंट कहां है, अंदर की तरफ है। यहां करंट कहां है, अंदर की तरफ है।
यहाँ करंट कहाँ है? अंदर की तरफ है। यहाँ करंट कहाँ है? अंदर की तरफ है। तो अंगूठा अंदर, उंगलियां उस पॉइंट पे, वापस come on, come here, come here, उंगलियां, करंट अंदर की तरफ है, उंगलियां इस तरफ, करंट इस तरफ है, अंगूठा इस तरफ, सॉरी अंगूठा करंट की तरफ, उंगलियां उस पॉइंट की तरफ जिस पॉइंट पे आपको चुंबकीय क्षेत्र देखना है। हथेली बताएगी डायरेक्शन, तो इसके लंबवत हथेली बताएगी डायरेक्शन, तो इसके लंबवत हथेली बताएगी डायरेक्शन, तो इसके लंबवत ये हो जाएगी डीबी की डायरेक्शन। अब सबसे घटिया बात पता है क्या है? कई लोग क्या करते हैं, कई लोगों को ये लगता है, मैं वापस बनाऊंगा क्योंकि वो पेन गलत चल गया था, इसके लंबवत ये ऐसे आ जाएगी चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन, इसके लंबवत। कई लोगों को लगता है कि इस लाइन को आगे बढ़ा दो तो डीबी आ जाएगा, कुछ को लगता है इस लाइन को आगे बढ़ा दो तो डीबी आ जाएगा। मेरे जैसा टीचर होना तो तुम्हें यहीं पे जीरो नंबर दे दे अगर वो ये पाले कि तुम बेवकूफ़ों ने इस लाइन को आगे बढ़ा के डीबी बनाया हुआ है और इस लाइन को आगे बढ़ा के डीबी बनाया हुआ है। मैं वही समझ जाऊंगा तुम्हारे कंसेप्ट कमजोर हैं, क्योंकि ये डीबी इसका है और इसका डीबी कैसे निकलेगा? अंगूठा करंट की डायरेक्शन में, पॉइंट की तरफ उंगलियां, लंबवत आएगा डीबी, ऐसे डीबी आया हुआ है। तो इस लाइन से इस डीबी का कोई मतलब नहीं है। यहां करंट अंदर की तरफ, जिस पॉइंट पे निकालना उस पॉइंट की तरफ गए लंबवत, तो इसके, इसका करंट, इस करंट का डीबी यहां पे आया हुआ है, तो इसका इस लाइन से कोई मतलब नहीं है। तो जो बच्चा ये बेवकूफी करेगा, जो बच्चा ये बेवकूफी करेगा कि इस लाइन को आगे बढ़ा के डीबी बना देगा और इस लाइन को आगे बढ़ा के डीबी बना देगा, एग्जाम में उसका बहुत बुरा हाल होगा। जीरो नंबर भी टीचर दे सकता है अगर मेरा जैसा हुआ तो। वो समझ जाएगा कि तुम लोग घोंचू किस्म के बच्चे हो और तुमने कंसेप्ट के नाम पे बिल्कुल घास काटी है अपनी क्लास में, वो समझ जाएगा क्योंकि इसके लंबवत है, अरे कहाँ चला गया, इसके लंबवत ये है और इसके लंबवत ये है। ठीक है साहब, चलो बेटा आ जाए अब आगे डेरिवेशन कर लें फटाफट से, अब तो हो गया बस, अब कुछ ज़्यादा करना नहीं है, थोड़ा एंगल समझ लो बस हल्का सा। बेटा अगर ये एंगल फाई है, ये एंगल भी फाई होगा, ये एंगल भी फाई होगा और ये एंगल भी फाई होगा। अब इसकी मैथमेटिक्स में ज़्यादा जाऊंगा नहीं मैं अंदर, वो टाइम इतना है नहीं। इस डीबी का इधर घटक करेंगे तो ये आएगा डीबी कॉस फाई और सामने की तरफ इसका घटक आएगा डीबी साइन फाई।
और इसका भी इधर घटक आएगा डी बी साइन फाई, और इसका इधर घटक आएगा D B cos phi. Angle की तरफ साइन, एंगल के अपोजिट कॉस। आप ये बात समझ सकते हैं शायद कि कॉस से कॉस कट जाएगा, तो नेट बी जो आएगा वो आएगा D B cos phi plus D B cos phi. Net phi जो आएगा वो क्या आएगा, D B cos phi plus D B cos phi, है ना। Sorry sorry sorry, D B cos phi तो कट गया ना, तो नेट जो आएगा वो क्या आएगा, डी बी साइन फाई। तो जो डी बी साइन फाई है उसका समाकलन आएगा। तो जो नेट बी आएगा बेटा, नेट चुंबकीय क्षेत्र जो आएगा वो क्या आएगा, सारे डी बी साइन फाई जुड़ेंगे ना, तो ये सारे डी बी साइन फाई जुड़ेंगे, तो सारे D phi D B sine phi का समाकलन आएगा। बस अब इस फॉर्मूले में हमें एक चीज़ नहीं पता है, वो है डी बी। तो डी बी निकाल लेते हैं। डी बी अपन निकालेंगे किससे, mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square, Biot Savart के नियम से। यहां मेरे साथ मेहरबानी करके समझना, mu naught upon four pi, I तो आई है, डी एल डी एल है, साइन कितना होगा, एंगल देखो। मैं आप सभी बच्चों को यही समझा रहा था कि आपने थाली के ऊपर जो अल्पांश लिया, एंगल थीटा क्या होता है समझना। एंगल थीटा क्या होता है, एंगल थीटा क्या होता है, एंगल थीटा होता है अल्पांश और जिस बिंदु पे निकाल रहे हो उस पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन के बीच में एंगल, अल्पांश और लाइन के बीच में एंगल, अल्पांश और लाइन के बीच में एंगल, अल्पांश और लाइन के बीच में एंगल। तो इस थाली का अल्पांश क्या है, ये जो डीएल आपने लिया है बोर्ड पे ऐसे नहीं है, ये डीएल वास्तव में ऐसे है। तो ये डीएल इस पेन के बराबर है, ये डीएल इस पेन के बराबर है ऐसे, ये डीएल है, ये देखो ये ऐसे डीएल है, ये डीएल है। अब ये जो डीएल है, ये डीएल दिखाने के लिए मैं ऐसे दिखा दूं, ये डीएल हो गया, ये आपकी लाइन है, तो इस डीएल के साथ ये आपकी लाइन जुड़ गई। तो अब ये जो डीएल है इस लाइन के साथ कितना एंगल बना रहा है चेक करो, दिख रहा है कितना एंगल बन रहा है इस डीएल का इस लाइन के साथ, 90 डिग्री। तो इस एंगल की बात कर रहा था, तो ये हो गया आपका साइन 90। इसलिए इतना खून जला जला के तुमको मैंने ये टॉपिक पढ़ाया, और सच्ची बता रहा हूँ अच्छे से पढ़ लो, बहुत बुरा मारूंगा नहीं तो कैमरे में से निकल करके, ध्यान रखना। रात को सपने आएंगे मेरे कि ashish Sir पढ़ा रहे थे मैंने पढ़ा नहीं, मुझे लगेगा पाप। 90 degree upon R square, R होता है दूरी, ये दूरी कितनी है बेटा, under root x square plus R square, तो ये हो गया under root x square plus R square का होल स्क्वायर। साइन 91 होता है, तो ये डी बी कितना आ गया, ये डी बी आ गया mu naught upon four pi I D L divide by under root हट जाएगा स्क्वायर करने में, तो ये हो गया X square plus capital R square, ये आ गया आपका डीबी। अब इस डीबी का मान आपको यहाँ रखना पड़ेगा और फिर साइन फाई के साथ में समाकलन। ये अलग चीज़ है, ये क्या है, ये बता रहा है कि ये जो डीबी निकल के आया है, एक डीबी ऐसे एक डीबी ऐसे घटक किए तो डीबी साइन थीटा ऐड हो रहा है और डीबी कॉस थीटा कैंसिल हो गया, डीबी साइन थीटा ऐड हो रहा है और डीबी कॉस थीटा कैंसिल हो गया। डायरेक्शन समझ में आ गया, दस बार समझा दिया, वापस समझा दें एक बार। आपका करंट कैसे जा रहा है वो देख लो फिर से, करंट कैसे जा रहा है देख लो फिर से। इसमें ऊपर की तरफ तो करंट के डायरेक्शन में उंगली कर दो, अंगूठा कर दो, उंगली उस पॉइंट की तरफ कर दो इस पर निकालना है, हथेली बताएगी डीबी की डायरेक्शन। ये ऐसे जाकर के अंदर जा रहा है तो करंट अंदर की तरफ जा रही है, करंट अगर अंदर की तरफ जा रही है, करंट अगर अंदर की तरफ जा रही है, करंट अगर अंदर की तरफ जा रही है तो करंट की डायरेक्शन में अंगूठा कर दो, उंगलियां कर दो उस बिंदु की तरफ, हथेली बताएगा डीबी की डायरेक्शन। ऐसे बोलो साहब। Pranaya Patel, thank you so much बेटा। ठीक है, फिर मजा आ गया आपको। अब इस डीबी डीबी का कॉस तो कैंसिल हो गया, साइन ऐड हो गया। डीबी कैसे निकाला, वो अपने बायो सावर्ट लॉ से अलग निकाल लिया। ये मारकर किधर चला जाता है भाई, मारकर किधर गया है, मारकर मारकर कहाँ गया, अरे गजब हो गया, कहाँ चला गया मारकर, अच्छा ये रहा, ठीक है। हम्म तो ये डीबी किससे लिखा आपने, ये डीबी आपने लिखा बायो सावर्ट से। अब बुरा मत मानना, बस मेरे को सॉल्व करना अगले पेज पे। इस डीबी का मान मैं यहाँ पे रखूंगा और समाकलन कर दूंगा। साइन फाई निकाल लो इस ट्रायंगल से, इस ट्रायंगल से साइन फाई निकाल लो, इस ट्रायंगल से, बुरा तो नहीं लगेगा तुम लोगों को। इस ट्रायंगल से साइन फाई क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, लंब बटा कर्ण। तो लंब कितना है, लंब तो आर के बराबर है यहाँ पे, और कर्ण कितना है, कर्ण है ये under root X square plus R square. बेटा मैंने इस टॉपिक को ऐसे समझाने की कोशिश की है कि कोई दिक्कत आए ही नहीं, फिर भी आ रही है तो वीडियो को तीन चार बार वापस देख लेना, हर तरह समझा दिया मैंने। और थाली लेके बैठना हाथ में, मेरे साथ साथ बना के देखना थाली के ऊपर निशान। तो ये रहा डीबी, डीबी यहाँ पे पुट करना, साइन यहाँ पे पुट करना, सॉल्व करना है। चलो करते हैं अगले पेज पे। तो बी बराबर आ रहा है समाकलन डीबी साइन फाई का संपूर्ण रिंग के लिए ना। चलो शुरू करते हैं। तो समाकलन डीबी कितना है बॉस, ये रहा, लिख लो इसको, mu naught upon four pi I D L, mu naught upon <clears throat> Four pi I D L upon x square plus capital R square गुणा साइन फाई कितना है, साइन फाई का मान हीरा capital R divide by under root x square plus capital R square, तो ये आ गया R divide by under root x square plus capital R square. चलो सॉल्व करते हैं। इसमें सब कुछ तो कांस्टेंट है बेटा, ध्यान से देखो, इसमें सब कुछ तो कांस्टेंट है, बाहर निकल जाएगा। पहले सॉल्व कर लेते हैं। चलो तो समाकलन phi mu naught upon four pi I D L, ये आ जाएगा x square plus R square गुणा आर। इस अंडर रूट को, किसी के भी अंडर रूट को ऐसे लिख सकते हैं अपन, किसी के भी अंडर रूट को ऐसे पावर में वन बाई टू लिख सकते हैं। तो किसी के भी अंडर रूट को ऐसे पावर में वन बाई टू लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। चलो नोट करने का टाइम दे दूंगा, अभी चिंता मत करो, साथ साथ नोट करना चाहिए यार बेटा, ऐसी भी क्या बात है। तो देखो <clears throat> अब एक चीज़ समझते हो कि ए की पावर एम, ए की पावर एम गुणा ए की पावर एन जो है वो होता है ए की power m plus n. A की पावर एन एम गुणा ए की पावर एन होता है ए की पावर एम प्लस एन, मतलब बेस सेम होता है तो पावर जुड़ जाती है। तो यहाँ बेस सेम है, पावर में वन है, बेस सेम है, पावर में हाफ है, जुड़ जाएगी। तो क्या आएगा, टोटल समाकलन mu naught upon four pi I D L, ध्यान से देखना, one plus one by two जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा x square plus R square one plus one by two. बुरा तो नहीं मान रहा कोई बच्चा यहाँ पे बैठ के कि सर आप तो गलत पढ़ा रहे हो, हमें समझ में कम आ रहा है, दिक्कत तो नहीं हो रही? सर दो डीबी ऐड होंगे। नहीं बेटा, दो डीबी ऐड क्यों नहीं किया अपन ने? क्योंकि ऐसे छोटे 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 अल्पांश ऊपर के जितने भी हैं उन सबसे डीबी साइन फाई बनेगा। ऐसे नीचे के जितने, ये तो अपन एक लिया है, ऐसे यहाँ पे बहुत सारे और होंगे ना, तो यहाँ नीचे जितने भी छोटे छोटे हैं उन सबसे इधर काफी सारे डीबी साइन फाई बनेंगे, और इधर जितने छोटे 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 इतने सारे हैं उनसे काफी सारे डीबी साइन फाई बनेंगे, तो सारे डीबी साइन फाई को जोड़ना पड़ेगा ना, ये कहना बात।
ठीक है, आ गया, बढ़िया। चलो हाँ, तो फिर सब बाहर आ जाएगा, तो ये अब ये हो जाएगा थ्री बाई टू, है ना। तो बी बराबर mu naught upon four pi बाहर आ गया, ये हो जाएगा x square plus R square की पावर थ्री बाई टू, आपका आई बाहर आ जाएगा, कैपिटल आर बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा केवल समाकलन डी एल का। तो डी एल के अलावा सब बाहर आ जाएगा, म्यू नॉट बाहर, आई बाहर, आर बाहर, सब कुछ बाहर। चलो डी एल क्या है, इस थाली के, थाली नहीं रिंग, इस रिंग का एक छोटा सा हिस्सा, तो ऐसे सभी सारे डीएल को जोड़ेंगे तो क्या मिल जाएगा, थाली की पूरी परिधि मिल जाएगी। तो थाली की पूरी परिधि मतलब टू पाई कैपिटल आर, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, टू पाई कैपिटल आर के। यहाँ से बी इज इक्वल्स टू आ गया mu naught into I into capital R into two pi R divide by four pi x square plus R square की पावर थ्री बाई टू। चलो बच्चा, अब यहाँ पे अपन एक शर्त ले लेते हैं, छोटी सी शर्त, कि यदि x बहुत बड़ा है r से, मतलब ये पॉइंट अपन ने काफी दूर लिया है और इस कैपिटल R की तुलना में x जो है वो बहुत बड़ा है, तो ऐसे केस में प्लस माइनस में अपन इस x को बड़ा मानते हुए इस r को नगण्य कर सकते हैं। नेग्लेक्ट केवल प्लस माइनस में करते हैं, गुणा भाग में नेग्लेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहां से आ जाएगा b बराबर mu naught I two pi capital R square हो जाएगा, आर आर स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड बाय फोर पाई, अंदर क्या बचेगा, केवल एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर की पावर हो जाएगी थ्री बाई टू। ध्यान रखना, अगर एक्स स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू है, आप गुणा करेंगे तो ये टू की पावर थ्री बाई टू से गुणा होगा, दो से दो कट जाएगा, ये आ जाएगा एक्स की पावर थ्री। क्यों? क्योंकि अगर ए की पावर एम की पावर एन होती है तो गुणा कर देते हैं ऐसे, तो यहाँ गुणा हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सिंपल, सिंपल, ये आ जाएगा सिंपल।
एक्स क्यूब, क्या आ जाएगा सिंपल एक्स क्यूब, डन। तो आपके ये पाई से ये पाई कट जाएगा, इस टू से ये टू कट गया, तो ये कितना आ गया आपका निकल करके यहाँ से बी बराबर निकल करके आ गया mu naught I capital R square divide by two x cube. Check कर लो, ठीक है। और इन केस अगर आप नगण्य नहीं करते हैं, ठीक है, नगण्य कर देंगे तब तो ये हो जाएगा, और इन केस नगण्य नहीं करते हैं तो फॉर्मूला क्या रहेगा देख लेते हैं। पाई से पाई कट जाएगा, टू से यहाँ पे टू आ गया, तो बी बराबर आ जाएगा mu naught I capital R square divide by two x square plus capital R square की पावर थ्री बाई टू। वैसे ये ज़्यादा काम आएगा, नगण्य करने वाला केस आपको उतना मिलेगा नहीं, तो उसको लिखने का कोई खास मतलब नहीं है, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला, देख लो आराम से, ये ज़्यादा काम का है। आ गया समझ में? नगण्य करने वाला केस मिलेगा नहीं आपको ज़्यादा, जो मेन केस है वो लिख लीजिए। यहाँ अक्ष निरक्ष नहीं है बेटा, यहाँ पे केवल अक्ष ही है। अक्ष का मतलब हो गया सेंटर लाइन, ये इसके ऊपर। चलो अब आराम से नोट कर लो, कुछ बच्चे नोट करने का भी कहते हैं, देख भी लो इसको, डायग्राम तुमने बना ही लिया होगा, इसको आराम से नोट कर लो, फिर अगले डेरिवेशन की तरफ बढ़ेंगे। बताओ साहब हो गया क्या?
हो गया बेटा। हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन। हाँ सर आज वाला तो सारा समझ में आया है, वेरी गुड, मजा ही आ गया, ये सुन करके मजा आ गया मेरे को तो। ठीक है साहब, अब नहीं है चैप्टर ज़्यादा बड़ा हो गया, चैप्टर मैक्सिमम खत्म। अब क्या है, अब एम्पियर का परिपथीय नियम, परिनालिका, बस इतना सा टॉपिक बचा है, अब तो हो जाएगा, अब मुश्किल से एक घंटे में चैप्टर हो जाएगा। ठीक है साहब, अब इसी में अगर अपन एन फेरों की बात करें तो इसी में एन फेरों के लिए क्या करेंगे, एन से गुणा कर देंगे, और तो क्या है, एन से गुणा कर देंगे। अब एक काम करते हैं, ये जो फॉर्मूला बना है ना, इस फॉर्मूले का एक स्पेशल केस निकालते हैं। ठीक है, अगर मैं इस x को जीरो कर दूं तो हम कहां पहुंच जाएंगे, केंद्र पे पहुंच जाएंगे। सोचो, अगर हम x को जीरो कर दें, x क्या है, अक्ष पे स्थित बिंदु पॉइंट P की दूरी केंद्र से, तो अगर x जीरो हो जाए तो आप कहां पहुंच जाओगे, केंद्र पे पहुंच जाओगे। भाई साहब अगर आप x को जीरो कर दो, सोचो ना, सोचो मेरे साथ मिलके, अगर आप x को जीरो कर दो तो कहां पहुंच जाओगे, क्या O पे पहुंच जाओगे क्या? हाँ सर पहुंच जाएंगे सर। तो अगर आप x को जीरो करोगे तो केंद्र पे पहुंच जाओगे। फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला भी क्या निकल के आया आपके पास, b बराबर <clears throat> क्या है formula, n into n mu naught I R square divide by two x square plus R square की पावर थ्री बाई टू, ये आया। चलो साहब इसमें रखो, रखो यहाँ पे मान x बराबर ज़ीरो का, देखिए क्या आता है। तो यहाँ x बराबर ज़ीरो रखेंगे तो b बराबर आएगा n mu naught I R square divide by, रख दीजिए x की जगह ज़ीरो, आर स्क्वायर बचेगा, टू से टू कट जाएगा, r की पावर थ्री, तो भी n हटा दो ना अभी थोड़ी देर के लिए, n हटा दो, एक सिंगल कुंडली के लिए बात कर रहे हैं पर थोड़ी देर के लिए n हटा दो। तो ये हो जाएगा mu naught I capital R square divide by two R cube. R cube क्यों? क्योंकि आर की पावर टू थ्री पावर टू से गुणा होगी तो टू से टू कट जाएगा, आर स्क्वायर से एक आर चला गया, कितना आ गया बेटा बी, केंद्र पर कितना आ गया, ये केंद्र पे आया ना एक तरह से, हाँ जी, तो केंद्र पे कितना आया mu naught I upon two R, ठीक है। पाई वाई कुछ नहीं है ना, पाई वाई कुछ नहीं है ना, ठीक है। तो ये निकल करके आ गया, ये केंद्र पे निकल करके आ गया साहब। अब आप चेक करो, क्या कुंडली के केंद्र पे आपका डेरिवेशन में यही आया था? जब कुंडली के केंद्र के लिए आपने ड्राइव किया था तो यही आया था mu naught I upon two R, check कर लो, हाँ आ गया सर याद, यही आया था, यही आया था ना, तो केंद्र पे यही वैल्यू आती है, बस यही बात बोल रहे थे कि केंद्र पे यही वैल्यू आती है। सर पहले वाला है, हाँ Nikita, very good, perfect, perfect है साहब। <clears throat> अब आप पढ़ेंगे एम्पियर का परिपथीय नियम। तो चलो हेडिंग लगाओ, एम्पियर का परिपथीय नियम, फटाफट से हेडिंग लगाओ। अब हम पढ़ने जा रहे हैं, अब हम नई चीज शुरू करने जा रहे हैं। अब हम पढ़ रहे हैं एम्पियर का परिपथीय नियम, एम्पियर का परिपथीय नियम, हेडिंग लगाओ, एम्पियर का परिपथीय नियम। ये गाउस के नियम के जैसा है थोड़ा थोड़ा, तो आपको देखने में थोड़ा गाउस के नियम जैसा लगेगा ये, ठीक है। बताया ना मैंने आपको, ब्रेक आपको नौ बीस पे मिलेगा और ब्रेक मिलेगा आपको पाँच मिनट का, बस पाँच मिनट में जाके ऐसे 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 करके आ जाना, इतना ही ब्रेक दूंगा। फिर आराम से, फिर टॉपिक ज़्यादा नहीं बचेगा, दस सवा दस तक तो मैं Oneshot ही खत्म कर दूंगा, तो क्यों परेशान हो रहे हो, बस पाँच मिनट का ब्रेक दूंगा ताकि तुम्हारा माइंड फ्रेश हो जाए आगे की चीज़ों को समझने के लिए। तो एम्पियर का परिपथीय नियम, एम्पियर सर्किटल लॉ लिखेंगे, एम्पियर चिरकुटल लॉ, चिरकुट सर्किट, एम्पियर का चिरकुटल लॉ, एम्पियर का सर्किटल लॉ, बड़ा मस्त लॉ है। ये कहता है जैसे गाउस के अंदर आप एक बंद लूप लेते थे ना, वैसे ये बोलता है कि अगर आपके पास कोई बंद लूप है तो यहां पे अगर हमारे पास कोई बंद लूप हो, अगर हमारे पास कोई बंद लूप हो तो उस बंद लूप को हम यहां पर एम्पियर का लूप कहते हैं। क्या कहते हैं? एम्पियर का लूप कहते हैं। उस बंद लूप में आपने मान लो कोई छोटा सा अल्पांश ले रखा है डीएल, क्या ले रखा है? छोटा सा अल्पांश डीएल। इस बंद लूप में कुछ करंट्स हैं जो निकल रही हैं, इस बंद लूप में कुछ करंट है जो निकल रही है, इस बंद लूप में कुछ करंट है जो निकल रही है, कुछ वायर है जो इसके अंदर से निकल रहे हैं, कुछ वायर है जो इसके अंदर से निकल रहे हैं। वायर के साथ साथ करंट भी निकलेगी, ऑब्वियस सी बात है। जैसे ये करंट गई आई वन, ये करंट गई आई टू, ये करंट गई आई थ्री, ये करंट गई आई फोर, ऐसे। तो अगर आपके पास एक एम्पियर का बंद लूप है और उसमें एक छोटा सा अल्पांश है डीएल, अंदर बहुत सारी करंट है और सभी करंट के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है वो चुंबकीय क्षेत्र बी है, तो जो बी डॉट डीएल होगा उस बी डॉट डीएल का समाकलन बराबर होगा म्यू नॉट सिग्मा आई के। सुनने में अजीब लगता है, बट जब आपको अभी मैं इसकी एप्लीकेशन कराऊंगा तो आपके भेजे में बात अच्छे से बैठ जाएगी। Mu naught B dot DL, अब समझना डॉट का मतलब होता है कॉस थीटा। तो यहां पे जो आपने एम्पियर का लूप लिया है उसका जो डीएल है वो बी के साथ जो एंगल बना रहा है उसके हिसाब से निकल जाएगा। इसको पता है क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकलन। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र का, इसको बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकलन। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकलन। इंग्लिश में बोलते हैं line integral of magnetic field. इसको बोलते हैं line integral of magnetic field. क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं line integral of magnetic field, चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकलन। और सिग्मा आई क्या चीज है वो समझ लो। सिग्मा आई है एम्पियर के पथ में, एम्पियर के लूप में मौजूद सभी धाराओं का बीज गणितीय योग। एम्पियर लूप में मौजूद, क्या हो गया भाई, एम्पियर बोर्ड हीट हो गया दिखता है। एम्पियर लूप में मौजूद, एम्पियर लूप में मौजूद सभी धाराओं का, एम्पियर लूप में मौजूद सभी धाराओं का बीजगणितीय योग। एम्पियर लूप में मौजूद सभी धाराओं का बीजगणितीय योग। तो ये जो है ये है एम्पियर का सर्किट लॉ। जैसे गाउस के लॉ में क्या होता था, गाउस के लॉ में होता था ना कि बंद लूप है आपके पास, अंदर जो भी आवेश है, जो फ्लक्स जाएगा वो सभी आवेशों का योग डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट। यहां पे जो चुंबकीय क्षेत्र का रेखा समाकलन है वो बराबर होगा mu naught into sigma I के। म्यू नॉट वही जो भी आपने पढ़ा है, four pi into ten power minus seven. और जो सिग्मा आई है ये होता है एम्पियर लूप में मौजूद सभी धाराओं का बीज गणितीय योग। एम्पियर लूप में मौजूद सभी धाराओं का क्या है, ये बीज गणितीय योग है। जैसे यहां करें तो इसके हिसाब से कैसे लिखेंगे, समाकलन बी डॉट डी एल कैसे लिखा जाएगा, धाराएं कितनी है देख लो, वन टू थ्री फोर, तो चारों धाराओं का बीज गणितीय योग I one plus I two plus I three plus I four, ऐसे लिखा जाएगा इसको, ऐसे लिखा जाएगा। क्लियर? हाँ, आदि पांडे ने बिल्कुल सही लिखा है, धारा के बंद तल में धारा का वहन करने के ताव बंद करने पर रेखा समाकलन जो है वो उसके बराबर होता है। ठीक है, सही बात है, मस्त, मजा आ गया आपको। चलो अब एम्पियर सर्किटल लॉ की अपन एक एप्लीकेशन देखते हैं कि ये काम कहाँ पे आता है। तो इसकी एक शानदार एप्लीकेशन है वो अपन करते हैं। जैसे इसमें एक केस और लेके दिखाता हूँ आपको, एक एग्जाम्पल और बताता हूँ, उससे आपकी थोड़ी बुद्धि खुलेगी पहले तो, और जब तक बुद्धि नहीं खुलेगी ना सवाल गलत करके आओगे एग्जाम में। इसके लिए एम्पियर सर्किटल लॉ लगा के बताओ मेरे को कॉपी में, अपनी कॉपी में ट्राई करो।
इसके लिए लगा के दिखाओ, इसके लिए एम्पियर सर्किटल लॉ लगा के दिखाओ फटाफट। इसके लिए एम्पियर सर्किटल लॉ लगा के दिखाओ, कॉपी में करो, लगा दिया। अगर आपने एक बात का ध्यान रखा हो तो मैंने कहा था कि बीज गणितीय योग करना है। जाने वाली धारा को, एक धारा को प्लस लिया है तो उसके अपोजिट जो धारा है उसको माइनस लेना पड़ेगा। I one I three same direction में है, तो अगर आपने I one और I three को पॉजिटिव लिया है तो आपको आई टू को नेगेटिव लेना पड़ेगा। तो बीज गणितीय योग का यही मतलब होता है, जो करंट सेम डायरेक्शन में उसको प्लस ले लीजिए, अपोजिट डायरेक्शन वाली को माइनस ले लीजिए। मतलब डायरेक्शन अगर करंट की चेंज हो रही है तो यहाँ पे साइन को भी आपको क्या करना है, चेंज करना है। तो इस बात का ध्यान रखना, यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा इसमें कि this I two should be negative. ये आई टू क्या होनी चाहिए बेटा, यहाँ पर इस आई टू का नेगेटिव होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस आई टू का नेगेटिव होना यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। डन। अब हम पढ़ने जा रहे हैं एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग। शुरू करें, समझ आ गया? अब तो काफ़ी बात समझ में आई गई होगी इस नियम से संबंधित। हम्म, अब तो बुद्धि काफ़ी खुली जाती है, ऐसी क्या बात है, काफ़ी बुद्धि खुल जाती है बेटा, धीरे धीरे चलते हैं जीवन में। तो आ गया समझ में? चलो फिर लिखो, अब आगे लिखो, एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग। एम्पियर के परिपथीय नियम के, एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग देखते हैं। एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग चेक करते हैं। शुरू करें। पहला है धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की गणना। धारावाही चालक तार के कारण धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की गणना। शुरू करें। मान लो ये आपके पास एक धारावाही चालक तार है और इस धारावाही चालक तार के कारण आपको आर दूरी पर एक बिंदु P स्थित है। इस पॉइंट P पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इस पॉइंट P को सम्मिलित करते हुए एक एम्पियर का बंद लूप बना लेंगे। क्या बना लेंगे? एम्पियर का एक बंद लूप। और वो लूप इस प्रकार से बनाएंगे कि तार उस लूप के अंदर आ जाए, तार उस लूप के अंदर आ जाए। डायग्राम डायग्राम के तरीके से बनाया जाता है बेटा हमेशा। हम्म, तो इस तार में से करंट आई बह रही है। हमने इस तार से आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु P पर गणना करनी है किसकी? चुंबकीय क्षेत्र की। तो हमने क्या किया, उस पॉइंट P को सम्मिलित करते हुए एक एम्पियर का बंद लूप बना लिया। अब एक बात बताओ, इसके कारण इस पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? करंट ऐसे जा रही है, पॉइंट P आपका ऐसा है, तो चुंबकीय क्षेत्र हथेली के नियम के अनुसार अंदर होगा। यहां बनाऊं तो डायरेक्शन ऐसे होगी, ऐसी डायरेक्शन होगी चुंबकीय क्षेत्र की। वास्तव में डायरेक्शन यूं दिखा रखी है, बट ये डायरेक्शन है कैसी मैं आपको समझाता हूं। ये डायरेक्शन वास्तव में ऐसे अंदर की तरफ है, ऐसे। थोड़ा डायग्राम क्या है ना, आपको ये भी समझ में आना चाहिए कि डायग्राम रियल में ऐसा नहीं है, ये एक थ्री डी डायग्राम को टू डी में बनाया हुआ है। कैसे? ये आपका वायर है, रिंग ऐसे है, ऐसे है रिंग, यूं है, तो करंट ऐसे, पॉइंट ऐसे, तो अंदर आएगा चुंबकीय क्षेत्र। तो अपन ने रिंग जो वास्तव में ऐसी है उसको यूं दिखा रखा है, तो रिंग के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र इधर आएगा। और अगर आप यहां पे डीएल वेक्टर भी लेते हैं छोटा सा, तो वो डीएल वेक्टर की डायरेक्शन भी इसी तरफ होगी। तो यहाँ पे एक्चुअल में डीएल वेक्टर और बी वेक्टर एक दूसरे से कितना एंगल बना रहे हैं, डीएल वेक्टर और बी वेक्टर एक दूसरे से जीरो एंगल बना रहे हैं। कैसे बेटा समझो वापस से, ये करंट आई है, इस करंट आई को, इस वायर में करंट है, इसको आपने ऐसे पकड़ लिया, ये आपका एम्पियर का परिपथीय लूप है। अब इसमें यहाँ पे कोई पॉइंट है तो ये आपकी करंट, वो पॉइंट चुंबकीय क्षेत्र ऐसे आएगा, तो उस सर्किल पे चुंबकीय क्षेत्र ऐसे है, और उसी सर्किल का कोई छोटा सा हिस्सा लोगे आप तो उसी सर्किल का, जैसे ये रहा, इसी सर्किल का ये छोटा सा हिस्सा और चुंबकीय क्षेत्र भी इधर, तो ये छोटा सा हिस्सा चुंबकीय क्षेत्र भी ऐसे, क्यों? क्योंकि वायर अगर बीच में है तो चुंबकीय क्षेत्र ऐसे आएगा ना, तो यही चुंबकीय क्षेत्र यूँ और यही छोटा सा हिस्सा, समझ गए? चलो ठीक है। अब यहाँ पे अगर एम्पियर का परिपथीय नियम लगाओगे तो समाकलन B dot D L is equal to mu naught sigma I, ये होता है। लगाना शुरू करें तो समाकलन B D L cos zero degree, A dot B को क्या लिख देते हैं अपन, ए डॉट बी को ए बी कॉस थीटा लिख सकते हैं। अरे बिल्कुल भी अगर आपने नहीं पढ़ रखा है पुरानी चीज़ तो उसमें तो हम क्या ही करें बेटा। ए डॉट बी को अपन क्या लिख सकते हैं, ए डॉट बी को हम ए बी कॉस थीटा लिख सकते हैं, तो ये लिख दिया अपन ए बी कॉस थीटा। अब कॉस जीरो है क्यों, यहाँ पे एंगल कितना आ रहा है, डी एल और बी के बीच का एंगल मैंने आपको समझा दिया कितना है, यहाँ पे जीरो है। तो is equals to mu naught sigma I, current कितनी है आई, क्योंकि इस इसके अंदर क्या है, वायर है, उस वायर में कितनी करंट है, आई करंट है, कॉस जीरो वन होता है, तो बी समाकलन हो जाएगा केवल डी एल का is equals to mu naught I. अब समझिए डी एल क्या चीज़ है, इस छोटे से इस एम्पियर का लूप, ये है एम्पियर लूप, इस एम्पियर लूप का छोटा सा हिस्सा, तो अगर इस एम्पियर लूप के ऐसे छोटे छोटे हिस्सों को जोड़ते हैं पूरी परिधि प्राप्त हो जाएगी आपको आर त्रिज्या के रेडियस, आर त्रिज्या के सर्किल की, तो ये आ जाएगा टू पाई स्मॉल आर बराबर म्यू नॉट आई। तो यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आ रहा है, mu naught I upon two pi R. आगे ध्यान रखना, इसका प्रयोग करूंगा बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन में आज मैं। तो अगर आपके पास एक सीधा तार है, <clears throat> आया समझ में, अगर आपके पास एक सीधा तार है प्यारे बच्चों, अगर आपके पास एक सीधा तार है, उस सीधे तार के कारण आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु P पर अगर आपको चाहिए तो आप इस तरह से चुंबकीय क्षेत्र की गणना कर सकते हैं। बोलो भाई साहब सही है क्या? बोलो सही है क्या?
समझ आ गया? बायो-सावर्त के नियम से भी नहीं, बायो-सावर्त के नियम से कैसे करोगे? बायो-सावर्त का नियम के लिए तो आपको डीएल का समाकलन चाहिए होगा ना, तो इसका जब अल्पांश का समाकलन कैसे कर पाओगे? या तो ये एम्पियर का लूप आपने मान लिया तो एम्पियर के लूप का समाकलन संभव है, तो ये होगा एम्पियर के नियम से ही, ये होगा भाई साहब किससे होगा? तो ये एम्पियर के नियम से ही, ठीक है। चलो अब ncert में एक सवाल है इसी से संबंधित, जो बड़ा अच्छा सवाल है ये, इस सवाल को करते हैं। ये सवाल ब्रेक के बाद करेंगे, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा सवाल है, इस सवाल को ब्रेक के बाद करेंगे। ये चित्र दे रखा है, मोटा तार है, उसके बाहर एक बार आपने परिपथ लिया, एक बार अंदर लिया, तो अगर बाहर लें और अंदर लें या सतह पे लें तो क्या फ़र्क आता है, ये और डेरिवेशन अपन को करना है। ये एक सवाल है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये इंपॉर्टेंट सवाल एग्जाम में आ भी सकता है, तो इम्पोर्टेंट सवाल है ये। आपने जो अभी तक मेहनत की है पता कब वसूल होगी? जब आप ये सवाल सीखोगे। This question is very important. तो ये एम्पियर के परिपथीय नियम पर ही बेस है। तो ये फिर अपन ब्रेक के बाद करते हैं। ब्रेक आपका ज़्यादा लंबा नहीं दे रहा मैं, ब्रेक आपका है टेन मिनट्स का, चलो पाँच से बढ़ा के टेन कर दिया मैंने। टेन मिनट के ब्रेक के बाद मिलेंगे और इस चैप्टर के बचे हुए पोर्शन को फिनिश करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो पढ़ाऊंगा वो बचा हुआ Oneshot में ख़त्म करूंगा, इसके बाद ब्रेक नहीं दूंगा फिर मैं, ठीक है। उसके बाद एक घंटा लगेगा, सवा घंटा लगेगा, मुझे नहीं पता, बट जितना भी टाइम लगेगा वो एक साथ में होगा। तो ये दस मिनट के ब्रेक के बाद अपन मिलेंगे और इस ब्रेक में आप लोग खाना वाना खा सको तो खा लो, नहीं तो कोई टेंशन नहीं है यार, बस अपने आप को फ्रेश करके आ जाओ फटाफट से, ताकि आप लोग आगे की चीज़ को अच्छे से समझ सको।
बोर्ड ही हैंग हो रहा है। ठीक है, चलो।
हेलो, सरप्राइज, आपको लगा वॉइस प्रॉब्लम है, वॉइस प्रॉब्लम नहीं थी, मैं बोल ही ऐसे रहा था। मैं चाहूं तो वॉइस प्रॉब्लम ऐसे भी क्रिएट कर सकता हूं। तो इस बार तो खैर वॉइस प्रॉब्लम नहीं थी, बाकी आप लोग थोड़ा सा मजाक बन गया। वॉइस प्रॉब्लम नहीं है, मैं वॉइस प्रॉब्लम है। <laughs> चलो तो इस मजाक के साथ आज की इस क्लास को वापस से कंटिन्यू करते हैं। हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में फिर से। चलिए ठीक है जी, शुरू करें। चलो हाँ, तो इस सवाल को फटाफट से कर लेते हैं, बड़ा मुश्किल सवाल नहीं है, बहुत ही लल्लू सा सवाल है, ऐसे ही हो जाएगा। ये सवाल बोल रहा है कि ऐसा एक वायर है जिसमें करंट आई फ्लो कर रही है। आपको इस वायर के सबसे पहले बाहर स्थित किसी बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। तो बाहर स्थित किसी बिंदु P पर करोगे तो वही एम्पियर का बंद लूप बनाओगे। जब एम्पियर का बंद लूप बनाओगे तो ये बिल्कुल सेम हो जाएगा पहले वाले डेरिवेशन के। मान लेते हैं ये वाली त्रिज्या कैपिटल आर है और आपने ये जो दूरी ली है ये स्मॉल आर है। तो पहला केस जब स्मॉल आर ज़्यादा है कैपिटल आर से, तो ऐसे केस में ये तो वही केस बन गया ये वाला। आप ऐसे बंद लूप बनाओगे, अंदर करंट चेक करोगे, अंदर पूरा का पूरा बेलन आ रहा है, तो अगर पूरा का पूरा बेलन आ रहा है तो वही सेम कैलकुलेशन होगी, वही करंट आएगी, तो वही आना है answer mu naught I upon two pi R. तो अगर बाहर करोगे तो बाहर स्थित पॉइंट पर तो विद्युत क्षेत्र सॉरी चुंबकीय क्षेत्र वही आएगा आपका जो अभी निकल करके आया। एग्जाम में आया तो सेम डेरिवेशन कर देना, वही आएगा mu naught I upon two pi R, बाहर तो यही आएगा। अब बात करते हैं सतह पर। अगर आपका यही पॉइंट P सतह पे स्थित हो तो सतह पर जब एम्पियर का पथ बनाओगे तो करंट तो पूरी की पूरी काउंट होगी आई, सेम डेरिवेशन होगा, बस यहां पर जो स्मॉल are है वो किसके बराबर हो जाएगा, कैपिटल आर के। तो इसमें बाहर स्थित बिंदु के लिए तो सेम हो जाएगा पहले जैसा, बाहर स्थित बिंदु के लिए तो बाहर स्थित बिंदु के लिए तो सेम हो जाएगा पहले के जैसा। सतह पे जब आप देखोगे तो सतह पे small r is equal to capital R होता है प्यारे बच्चों, तो बस स्मॉल are की जगह कैपिटल आर जाएगा और सतह के ऊपर जो बी का फॉर्मूला आएगा वो आएगा म्यू नॉट आई, करंट पूरी की पूरी आएगी, divide by two pi capital R. क्योंकि यहां भी जब आप एम्पियर का पथ बनाओगे सतह के ऊपर, यहां भी जब आप <clears throat> यहां पर भी जब आप यहां पर इस प्रकार से बनाएंगे तो आपको मज़ा तो बहुत आएगा बेटा, क्योंकि सतह के ऊपर small r is equal to क्या होने वाला है, small r is equal to capital R जो है वो होने वाला है। ठीक है, सतह पे ऐसा हो जाएगा। पॉइंट आएगा, दिक्कत आएगी अंदर स्थित किसी बिंदु के लिए, तो ये तो हो गया सेकंड पॉइंट। अब आते हैं थर्ड पे, दिक्कत आएगी अंदर स्थित किसी बिंदु के लिए, तो थर्ड पॉइंट है अंदर स्थित बिंदु के लिए प्रॉब्लम आएगी जब आप अंदर स्थित किसी बिंदु के लिए निकालोगे। देखना कैसे, मान लेते हैं ये हमारा बेलन है, इसके पूरे अनुप्रस्थ काट से I current जा रही है और इसकी त्रिज्या है कैपिटल आर। अब आपने अंदर पॉइंट ले लिया, तो अंदर पॉइंट लेने से क्या होगा समझना। अंदर पॉइंट लेने से अब जो एम्पियर का पथ बनेगा वो ये वाला बनेगा, स्मॉल are त्रिज्या का। तो जो ये पूरा पथ है, इस पूरे क्षेत्रफल में से जो करंट जा रही है वो है आई। आपको ये करंट नहीं चाहिए, आपको करंट चाहिए ये वाली जो इतने हिस्से में से जा रही है। मतलब जब आप यहां पे फॉर्मूला लगाएंगे उसका, किसका, एम्पियर के परिपथीय नियम का, तो बी डॉट डी एल वही आएगा, B D L cos zero, mu naught sigma I में आप फंस जाओगे, क्योंकि सिग्मा आई होता है एम्पियर के लूप में जो करंट है, एम्पियर के लूप में जो धारा है। अब यहां पर पूरी की पूरी आई एम्पियर के लूप में थी, यहां पे पूरी की पूरी आई एम्पियर के लूप में थी, पर यहां पे पूरी की पूरी आई एम्पियर के लूप में नहीं है। मान लेते हैं एम्पियर के लूप में जो धारा है वो I dash है, तो यहां पे ऐसे लिखा जाएगा बी समाकलन डीएल बराबर म्यू नॉट I dash, तो वही बी इंटू टू पाई और बाकी सब कुछ सेम रहेगा, म्यू नॉट I dash. तो यहां से बी is equal to आ जाएगा mu naught I dash upon two pi R. फर्क किस चीज का आएगा, जो करंट पहले आई थी अब एम्पियर के लूप के अंदर पूरी करंट आई नहीं है, अब जो अंदर करंट दिख रही है इस छोटे से लूप में जो करंट है वही काउंट होगी। तो छोटे वाले लूप में कितनी करंट है, I dash, तो I dash current ही ली जाएगी। अब क्या आई और I dash में कोई संबंध है, निकाल सकते हैं। देखिए कैसे बेटा, ये जो आई जा रही है ये इस पूरे क्षेत्रफल में से जा रही है, मतलब capital pi capital R square में से कितनी करंट जा रही है, आई जा रही है। आराम से देखो, ये आराम से चेक करो, क्या ये पूरी की पूरी current pi into capital R square में से जा रही है क्या, चेक करो। क्या ये पूरी की पूरी करंट, क्या ये पूरी की पूरी current pi into capital R square क्षेत्रफल में से जा रही है क्या? आप देखेंगे तो ये बात आपको तुरंत समझ में आ जाएगी कि हाँ ashish sir एकदम सही कह रहे हैं कि ये जो पूरी करंट है ये किस में से जा रही है, ये पूरी करंट आपके इस क्षेत्रफल में इसके अंदर से जा रही है। तो सच में देखें बेटा, ये पूरी की पूरी करंट जो है वो कितने क्षेत्रफल से जा रही है, ये पूरी की पूरी करंट, ये पूरी की पूरी current pi into capital R क्षेत्रफल से जा रही है। तो बताएं मुझे एकांक क्षेत्रफल से कितनी करंट जाएगी, एकांक क्षेत्रफल से जाएगी आई बटा पाई कैपिटल आर स्क्वायर। अगर पूरे के पूरे, हो रहा है समझ में आ रहा है, अगर पूरे के पूरे, सर रफ्तार Batch कब तक स्टार्ट होगा सर? परसों से स्टार्ट हो रहा है ना बेटा, और उसका टाइम टेबल कल शाम को आ जाएगा छः बजे। रफ्तार Batch का टाइम टेबल कल शाम को छः बजे आएगा। हाँ, तो pi capital R square, pi capital R square क्षेत्रफल से ये ये जो करंट जा रही है, आराम समझ लो वापस, ये जो करंट जा रही है ये इस क्षेत्रफल से जा रही है ना, इससे ये क्षेत्रफल कितना है, पाई कैपिटल आर स्क्वायर। तो पाई कैपिटल आर स्क्वायर क्षेत्रफल किसकी त्रिज्या आर है ना, तो पाई कैपिटल आर स्क्वायर से जा रही है करंट स्मॉल आई, तो एकांक क्षेत्रफल से कितनी जाएगी। अब आपको कितने क्षेत्रफल की करंट चाहिए, आपको चाहिए पाई स्मॉल आर स्क्वायर क्षेत्रफल की करंट। तो अगर एकांक में से इतनी जा रही है तो पाई आर स्क्वायर में से, पाई स्मॉल आर स्क्वायर में से कितनी जाएगी, I divide by Pi capital R square into pi small R square. तो इससे ये कट जाएगा, तो I dash का मान कितना आ गया, I small R square divide by capital R square. इसी को समझना इंपॉर्टेंट होता है, इसी को वापस से एक बार समझते हैं, और समझ में आ जाए तो हाँ कर देना एक बार में ही, क्योंकि अब ये चैप्टर ज़्यादा बचा नहीं है, इस चैप्टर का मोटा मोटा पोर्शन अपन ने कर लिया है। देखो क्या बात है, इस पूरे क्षेत्रफल में से, इस पूरे अनुप्रस्थ काट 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 में से जो विद्युत धारा जा रही है, इस पूरे अनुप्रस्थ काट में से जो विद्युत धारा जा रही है वो कितनी है, आई, मतलब पाई कैपिटल आर स्क्वायर से, इसको भले ही चाहो तो पहले लिख लो कि पाई कैपिटल आर स्क्वायर से कितनी धारा जा रही है, आई, तो एकांक से कितनी जाएगी, एकांक से इतनी जाएगी। अब आपको कितने क्षेत्रफल से गुजरने वाली धारा चाहिए, पाई स्मॉल आर स्क्वायर से, तो पाई स्मॉल आर स्क्वायर से कितनी गुजरेगी, एकांक क्षेत्रफल से अगर इतनी धारा जा रही है तो इतने क्षेत्रफल से कितनी जाएगी, एक पेन की कीमत अगर पाँच रुपये है तो इतने पेन की कितनी होगी, ऐसे निकल सकती है। हाथ ऊपर करें समझ में आ जाए तो। अब I dash का मान यहाँ पे रखेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र का मान प्यारे बच्चों क्या निकल के आएगा, म्यू नॉट I dash का मान यहाँ से उठा के रख दो, I small R square divide by capital R square into two pi small R, तो स्मॉल आर से स्मॉल आर कट जाएगा, तो यहाँ से बी का जो मान है दिख रहा है क्या, ओके, तो यहाँ से बी का मान आएगा म्यू नॉट आई छोटा वाला R divide by R square two pi capital R square. ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, देख लीजिए आराम से, समझ आ गया। ओहो, पढ़ने वाले बच्चे हैं ये तो, पढ़ने वाले बच्चे हैं, इनको सब समझ में आता है। चलिए तो अब इसका कंक्लूजन देखते हैं अपन, समरी देखते हैं इसकी क्या है। समरी ये है कि अगर ऐसे कैपिटल आर अब बेलन है और उसमें से करंट आई जा रही है, तो जब R greater than capital R पे आप चेक करेंगे तो सूत्र क्या आएगा चुंबकीय क्षेत्र का, mu naught I upon two pi R, मतलब बी जो है वो आर के व्युत्क्रमानुपाती होगा। अगर R is equals to capital R पे चेक करेंगे तो बी का फॉर्मूला आएगा mu naught I upon two pi capital R, ठीक है। और R is less than capital R पे चेक करेंगे तो बी का फॉर्मूला निकल के आएगा प्यारे बच्चों mu naught I R upon two pi R square.
Mu naught I R upon two pi capital R square. यहाँ से देखें तो बी जो है वो आर के क्या आ जाएगा, समानुपाती। यहाँ व्युत्क्रमानुपाती था, यहाँ एक तरह से इसकी हो गई मैक्सिमम वैल्यू और ये हो गया समानुपाती। तो अगर एग्जाम में ऐसा हो सकता है कि एग्जाम में आपको ग्राफ बनाने के लिए भी कहें, ऐसा हो सकता है कि एग्जाम में आपको ग्राफ बनाने के लिए भी कहें, ऐसा हो सकता है बेटा कि एग्ज़ाम में आपको ग्राफ बनाने के लिए भी कहें, तो घबराना नहीं है, ग्राफ बना सकते हैं। अगर यहाँ देखें अपन r is equals to zero से r is equals to capital R, देखना जब r capital R के बराबर नहीं है, छोटा है, तो b r के समानुपाती है। तो समानुपाती का ग्राफ कैसा जाता है सभी को पता है, समानुपाती का ग्राफ ऐसा जाता है इस तरह से। तो यहाँ पे मैं ये कह सकता हूँ कि स्टार्टिंग में जब तक स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर नहीं है, छोटा है, तो बी स्मॉल आर के समानुपाती है। फिर ये वैल्यू हो गई सतह पे, कितनी है सतह पे वैल्यू, बी बराबर mu naught I upon two pi capital R. और इसके बाद यह है small r is less than capital R. जब small r is greater than capital R है, आगे की बात कर रहे हैं पर, जब small r is greater than capital R है तो बी जो है वो आर के व्युत्क्रमानुपाती है, ये रहा। जब small r is greater than capital R है तो बी जो है वो स्मॉल आर के व्युत्क्रमानुपाती है, और बी के स्मॉल आर के व्युत्क्रमानुपाती होने का मतलब है ये ग्राफ ऐसा जाएगा। तो आगे का जो ग्राफ है बी, ये जो आर है ये बी के क्या है व्युत्क्रमानुपाती, तो आगे का ग्राफ ऐसा जाने वाला है इस तरह से। तो आगे का ग्राफ ऐसा जाएगा बेटा। बोलिए समझ में आ गया क्या? जल्दी से हाथ ऊपर करो। ठीक है, तो ये ncert का एक सवाल था, है ना, ये ncert का एक छोटा सा सवाल था। तो ncert के सवाल भी इम्पोर्टेंट होते हैं। ब्रेक से पहले मैंने आपको ये सवाल दिया था। अब इसने ए लिया था त्रिज्या को, मैंने डेरिवेशन में कैपिटल आर ले लिया त्रिज्या को, इतना ही फर्क है। इसने बेलन की जो त्रिज्या है, इसने बेलन की जो त्रिज्या है उसको ए लिया था, मैंने अपने डेरिवेशन में उसको कैपिटल आर बोला है। तो परेशान मत होना, सेम चीज़ ही है। और ये अपन ने जो किया है ये इसका सॉल्यूशन है। एग्जाम में आएगा, थोड़ा सा लैंग्वेज ऐड करके आपको लिखना है। इसका जो फर्स्ट पार्ट है, ये जो अपन ने यहाँ सॉल्व किया था ना बेटा, उसके जैसा है बिल्कुल।
बस इसमें आपको बड़ा सा बना देना है ये, और क्या, ये लो, करंट तो आई आएगी, इतना सा चेंज करना है, ठीक है साहब। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है जो इससे संबंधित है वो है परिनालिका अर्थात सोलेनॉइड। तो हेडिंग लगाइए परिनालिका। अब हम पढ़ने जा रहे हैं परिनालिका। क्या परिनालिका, क्या परिनालिका, क्या परिनालिका, सोलेनॉइड। बड़ा मजा आता है इसको पढ़ाने में। टोरोइड तो आपके कोर्स में है नहीं, सोलेनॉइड है, उसको पढ़ते हैं। बहुत सिंपल चीज़ है। इस तरह से स्प्रिंग के फॉर्म में तार को लपेट दीजिए, ऐसे। तो स्प्रिंग की फॉर्म में तार को लपेट दीजिए और मान लेते हैं अपन ने इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, तो यहां से करंट जा रही है, यहां से करंट आ रही है, ठीक है। अपन ने इसको बैटरी से क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया। वैसे आप कैसे भी कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप चाहें तो बैटरी को उल्टा लगा दीजिए, आपको समझाने के लिए मैं जो डेरिवेशन करना चाह रहा हूँ उसमें मैं बैटरी को उल्टा लगा देता हूँ, ज़्यादा बेटर समझ में आ जाएगा। मतलब इसमें करंट ऐसे बाहर आ रही है, तो यूँ चल रही है करंट, यहाँ से गई ऐसे बाहर आई, अंदर गई, बाहर आई, अंदर गई, बाहर आई, अंदर गई, बाहर आई, अंदर गई। इसके कारण अगर आपको चुंबकीय क्षेत्र निकालना है तो पहले इसके डायग्राम को थोड़ा सा स्पेशल तरीके से बनाना पड़ता है। सारा खेल इसके डायग्राम में छुपा हुआ है डेरिवेशन करने के लिए। मैंने ये मान लिया यहां पे, अब यहां एक बात ध्यान रखना, यहां डॉट तथा क्रॉस धारा की दिशा को बता रहे हैं, धारा की दिशा को बताने में यहाँ डॉट एवं क्रॉस धारा की दिशा को बताने में प्रयुक्त किए गए हैं, प्रयुक्त किए गए। एक तार को स्प्रिंग हो गई, स्प्रिंग में धारा लगा दो, बस वही है, ये होता है सोलेनॉइड। एक स्प्रिंग लो, उसमें करंट लगा दो। तो पहले बच्चों यहाँ पे डॉट और क्रॉस, इसके डेरिवेशन में एक ही पंगा है, वो मैं सॉल्व कर रहा हूं। यहाँ पे डॉट और क्रॉस के मायने अलग हैं। यहाँ पे डॉट और क्रॉस चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाने में काम नहीं आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट बात है। यहां हम डॉट और क्रॉस को किस चीज में काम में ले रहे हैं? यहां हम डॉट और क्रॉस को काम में ले रहे हैं विद्युत धारा की दिशा बताने के लिए। ओके बोलो, चलो बताओ, हाथ ऊपर करके बताओ, समझ आ गया? लिखो इसको कॉपी में, कमेंट में लिख लो कि डॉट और क्रॉस यहां पर करंट है, डॉट और क्रॉस यहां पर करंट है। अब एक बात समझा दूं आपको, <clears throat> करंट कैसे चल रही है, गई अंदर, वायर में लपेटी, तुम्हारी तरफ गई, फिर अंदर, तुम्हारी तरफ, फिर अंदर, ऐसे हो रहा है ना। करंट यूं जा रही है ना, यहां से आई बाहर, तुम्हारी तरफ, फिर अंदर, यहां से आई बाहर, तुम्हारी तरफ, फिर अंदर, यहां से आई बाहर, तुम्हारी तरफ, फिर अंदर, यहां से आई बाहर। करंट वो चेंज करता हूं, करंट क्या चल रही है, पीछे से आई करंट बाहर, यहां से बाहर निकली अंदर चली गई, फिर यहां से बाहर निकली फिर अंदर चली गई, समझ, यहां से बाहर निकली फिर अंदर चली गई। तो क्या आपको करंट की डायरेक्शन समझ में आ रही है, करंट कैसे चल रही है? बोलो मित्रों। करंट ऐसे चल रही है, ऐसे, मतलब करंट इस प्रकार से है कि यहां से गई फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर। तो ऊपर जितने भी पॉइंट हैं सब में करंट बाहर निकल रही है। तो डॉट को यूज किया जा रहा है करंट को दिखाने में।
यहां से बाहर निकली फिर अंदर चली गई, तो नीचे की तरफ जो भी करंट है वो अंदर की तरफ जाती हुई दिखाई देगी, ऐसे है। तो इसी परिनालिका की करंट को दिखाने के लिए अपन ने इसको यूज किया है। आराम से समझो। मैं कहने का मतलब यह है कि करंट इस प्रकार से जा रही है, हाँ जैसे हीटर में वायर होता है, सही कह रहा हूँ, कॉइल, कॉइल ऐसी होती रही है, ऐसी कॉइल होती है, ये होता है और कुछ नहीं है। परिनालिका कुछ नहीं है, ऐसी होती है सिंपल स्प्रिंग जैसी, बस ये यही परिनालिका होती है और कुछ नहीं है। हाँ तो करंट क्या चल रही है, अंदर गई, बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर, तो ऊपर की तरफ, ऊपर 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 ऊपर, ऐसे तुम्हारी तरफ आती हुई, फिर नीचे तुम्हारे से दूर जाती हुई, तो तुम्हारी तरफ ऊपर आ रही है तो हमने करंट के लिए डॉट यूज कर लिया, और तुम्हारे से नीचे जाकर के करंट दूर जा रही है ऐसे अंदर, तो उसके लिए अपन ने क्रॉस यूज कर लिया। तो ये क्रॉस और डॉट बच्चों करंट को दिखा रहे हैं, चुंबकीय क्षेत्र को नहीं दिखा रहे हैं। ये डॉट और क्रॉस किसको दिखा रहे हैं? कम ऑन यार, ये डॉट और क्रॉस किसको दिखा रहे हैं? ये डॉट और क्रॉस करंट को दिखा रहे हैं। ये डॉट और क्रॉस किसको दिखा रहे हैं? करंट को दिखा रहे हैं। ठीक, अब चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा सर? ध्यान से देखो। वैसे ये होता है कि अगर करंट की दिशा में उंगलियां घुमाओ तो अंगूठा चुंबकीय क्षेत्र को बताता है। ओहो, ऐसा भी होता है? हाँ, ये अपन को टेंथ क्लास में सिखा दिया था। तो करंट कैसे है? इधर से अंदर ऊपर से बाहर। करंट कैसे? इधर से अंदर ऊपर से बाहर। तो करंट की डायरेक्शन में उंगलियां घुमाइए, अंगूठा चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा। करंट की डायरेक्शन में उंगलियां घुमाइए, अंगूठा चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा। ठीक, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या आ गई? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आ गई ये। और बाहर चुंबकीय क्षेत्र नहीं होगा, परिनालिका के अंदर ही होगा। तो ये परिनालिका के अंदर होगा एक समान चुंबकीय क्षेत्र, ये परिनालिका के अंदर हो गया एक समान चुंबकीय क्षेत्र। अब अपन क्या कर रहे हैं? अब अपन यहां पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की गणना करने के लिए परिनालिका के भीतर हम यहां पर एक एम्पियर का पथ मांग रहे हैं छोटा सा। तो हमने यहां पर ये एम्पियर का, हमने यहां पर एम्पियर का एक छोटा सा पथ ले लिया ऐसा, ये ये हमने एक एम्पियर का छोटा सा पथ ले लिया अंदर।
चुंबकीय क्षेत्र की गणना करने के लिए, चुंबकीय क्षेत्र की गणना करने के लिए हमने एम्पियर का एक पथ ले लिया। इस डायग्राम में देखोगे तो ऐसा दिखेगा, ये हमने एक एम्पियर का जो पथ है वो ले लिया चुंबकीय क्षेत्र की गणना करने के लिए, उसको हमने नाम दे दिया ए बी सी डी। अब इस ए बी सी डी के ऊपर, इस ए बी सी डी के ऊपर अपन लगाएंगे, या पी क्यू आर एस बोल लो जो आपको ठीक लगता है, चाहे तो आप इसको पी क्यू आर एस बोल लो, चाहे ए बी सी डी बोल लो। इस पे एम्पियर का परिपथीय नियम लगाएंगे। तो अब पी क्यू आर एस पे अपन लगाते हैं एम्पियर का परिपथीय नियम। लगाएं, क्या बोलता है एम्पियर का परिपथीय नियम? समाकलन बी डॉट डी एल बराबर होता है म्यू नॉट सिग्मा आई के, यही होता है। अब यहां पे पूरा का पूरा हिस्सा जो आपने लिया है वो क्या है? पी क्यू आर एस। तो यहां पे जो पूरा हिस्सा आपने लिया है वो है पी क्यू आर एस, ये पी क्यू आर एस आपने यहां पे ले लिया। अब जब यहां पे अपन चलेंगे तो P से Q, फिर Q से R, फिर R से S और फिर S से P चलेंगे। तो इसके अपन चार हिस्से कर सकते हैं, इस पूरे पी क्यू आर एस के अपन चार हिस्से कर सकते हैं। यहां करके बताता हूं। P से Q अपन लिख सकते हैं B D L cos theta अलग, फिर Q से R, Q से R अपन लिख सकते हैं B D L cos theta अलग, फिर R से S अपन लिख सकते हैं B D L cos theta अलग, फिर हम S से P लिख सकते हैं B D L cos theta अलग। ऐसे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते बताओ यार, बोलो ना यार, ये मेहनत से पढ़ रहे हैं, कुछ बोलिए तो सही। आप नहीं बोलेंगे तो कैसे चलेगा बेटा, कुछ तो आपको बोलना ही पड़ेगा ना। <clears throat> और इसको किसके बराबर कर देंगे? म्यू नॉट सिग्मा आई के। अब ध्यान से देखना, यहां डीएल वेक्टर ऐसे होगा, यहां डीएल ऐसे होगा, यहां डीएल ऐसे होगा और यहां डीएल ऐसे होगा। अब समझिएगा, P से Q में डीएल वेक्टर की डायरेक्शन और B की डायरेक्शन सेम है, तो यहां पे थीटा इज इक्वल्स टू है जीरो डिग्री, परफेक्ट। यहां पर डीएल और B की डायरेक्शन एक दूसरे के 90 डिग्री पर है, यहां पर डीएल और B की डायरेक्शन, यहां पर डीएल और B की डायरेक्शन, यहां पर डीएल और B की डायरेक्शन 90 डिग्री पर है। इधर इधर तो मतलब ही नहीं है, चुंबकीय क्षेत्र ही जीरो है, तो यहां पे B ही जीरो है, तो बात खत्म, ये तो जीरो ही हो गया, हटा दो इसको, छोड़ दो। इधर डीएल और B के बीच का एंगल, इधर डीएल और B के बीच का एंगल 90 डिग्री है। कहां पे? इसमें भी थीटा बराबर कितना है, 90 डिग्री। जब हम थीटा 90 डिग्री रखेंगे तो कॉस 90 का मान शून्य होता है, तो इसमें भी आ जाएगा शून्य, ये शून्य हो ही गया, ये भी हो जाएगा शून्य, बस ये बचेगा क्योंकि कॉस जीरो वन होता है। तो यहां से केवल क्या चीज निकल के आएगी, केवल ये P से Q तक बचेगा BDL, बाकी सब छोड़ दो आप, बराबर आ गया mu naught sigma I. Done. अब आपको अच्छे से पता है, अब अच्छे से पता है आपको कि B बाहर आ जाएगा, समाकलन dl कहां से कहां तक, P से लेके Q तक। इस बात का ध्यान रखना कि आपको ये जो dl आपने लिया है ये केवल P से Q तक का लिया है, तो मान लेते हैं P से Q तक की लेंथ L है, तो यहां पे इस dl का समाकलन हो जाएगा L, तो ये आ गया B इंटू एल बराबर म्यू नॉट सिग्मा आई। अब हमें बस क्या चाहिए इसमें, सिग्मा आई चाहिए। देखो अपन ने इंटीग्रेशन को अलग अलग पार्ट में तोड़ दिया था, तो कोई बच्चा ये बुद्धि ना चलाए कि डीएल इस पूरे को जोड़ना पड़ेगा। आपने पूरे के समाकलन को, ये कहां ये रहा, आपने पूरे के समाकलन, ये था पूरे का समाकलन, तो आपने पूरे के समाकलन पी क्यू आर एस को ऑलरेडी पी से क्यू, क्यू से आर, आर से एस और एस से बी में तोड़ दिया था। तो अब ये जो डीएल है, ये डीएल यहां से यहां तक का छोटा अल्पांश है, ये जो डीएल है ये यहां से यहां तक का छोटा अल्पांश है, तो इस डीएल का समाकलन करेंगे तो यहां से यहां तक की लेंथ आएगी। इस डीएल, ये डीएल यहां से यहां तक का छोटा सा हिस्सा है, तो अगर इस डीएल का समाकलन करेंगे तो यहां से यहां तक की लेंथ आएगी। ये जो डीएल है वो डीएल इसका छोटा सा हिस्सा है, तो अगर एस से पी तक का समाकलन करेंगे तो ये पूरी लेंथ आएगी। समझिए बात को। हाँ, यहां पर जो डीएल होता वो पूरा पी क्यू आर एस का होता, तो हमने पी क्यू आर एस को अगर चार पार्ट में तोड़ दिया तो हमारे डीएल भी एक तरह से चार पार्ट में टूट गए हैं। तो समाकलन करने के बाद ऐड करने में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
गलती मत करना प्लीज, है ना, गलती मत करना। ऐड करने में थोड़ा सा ध्यान रखना प्लीज, मिस्टेक मत करना। ऐड करने में गलती कर दोगे फिर बड़े मुठभेड़ में मारे जाओगे, बचीड़ पड़ेगी भयंकर। तो ये बचीड़ से बचना है आपको। किससे बचना है? बचीड़ से बचना है। चलो साहब आगे बढ़ जाएं, अब खेलते हैं आगे। अब हमें सिग्मा आई चाहिए। सिग्मा आई क्या है? इस हिस्से में जो करंट है, इस हिस्से में जो करंट है। अब यहां पे खेलते हैं उसके लिए अलग से। मान लेते हैं एकांक लंबाई में, मान लेते हैं इस परिनालिका में, माना परिनालिका में एकांक लंबाई में फेरे, मान लेते हैं परिनालिका में एकांक लंबाई में जो फेरे हैं वो स्मॉल एन है, ठीक। मतलब एकांक लंबाई का मतलब एक सेंटीमीटर, एक मीटर, एक एमएम ऐसे। तो हमारे, हमने यहां से यहां तक की लेंथ को क्या माना है? एल माना है। तो अगर एकांक लंबाई में फेरों की संख्या छोटा वाला एन मान लिया जाए तो एल लंबाई में फेरे कितने होंगे? एकांक लंबाई में फेरों की संख्या छोटा वाला एन, तो एल लंबाई में फेरों की संख्या कितनी होगी बोलो? एन इंटू एल, है ना। तो माना परिनालिका में एकांक फेरों के, एकांक लंबाई में फेरों की संख्या कितनी है? एन। अभी बताओ एल लंबाई में फेरे कितने होंगे? एल लंबाई में फेरे कितने हैं? एल लंबाई में फेरे होंगे एन इंटू एल। कोई दिक्कत? अब धारा कितनी होगी? एक फेरे में धारा अगर आई है तो इतने फेरों में कितनी होगी? N into L into I, N into L into I, N into L into I. सही है भैया जी? स्माइल प्लीज। हमने मान लिया कि परिनालिका में एकांक लंबाई में, हमने मान लिया कि परिनालिका में एकांक लंबाई में फेरों की जो संख्या है वो छोटा वाला एन है।
तो अगर परिनालिका में एकांक लंबाई में फेरों की संख्या छोटा वाला एन है तो एल लंबाई में फेरे कितने हुए, एन इंटू एल। अब एक फेरे में करंट अगर आई है तो हमारे पास उस एल लंबाई में कितने फेरे हैं, एन इंटू एल। तो टोटल करंट उस एल लंबाई में कितनी हो गई, N into L into I, N into L into I, N into L into I. Perfect, क्या बात है। नाली मत लिखो यार, क्या क्या कर, क्या कर, नल्ली नाली क्या लिख रहे हो तुम, पागल हो गए हो क्या? नाली लिख रहा है एक बच्चा, अरे नाली नहीं है वो, N into L into I है वो। अरे सच में प्रभु, नाली लिख रहे हो उसको, पागल वागल हो गए हो क्या? चलो देखो इधर, दिमाग उड़ गया दिखता है पढ़ते पढ़ते तुम्हारा। गधे कहीं के। बी एल बराबर म्यू नॉट सिग्मा आई की जगह आ जाएगा N into L into I. वैसे मैं प्यार से बोलता हूँ गधा है ना, दिल पे मत लिया करो। एल से एल गया तो यहाँ से बी बराबर कितना आ गया, म्यू नॉट एन आई। ये हो गया परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये हो गया परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये हो गया परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र। बोलो साहब, आ गया समझ में? अब केवल आपको दो बड़े बड़े डेरिवेशन करने हैं मेरे साथ आज की क्लास में। अब अपनी सारी एनर्जी को इकट्ठा कर लो, अब आपको मेरे साथ दो डेरिवेशन अच्छे अच्छे और करने। उसके बाद टॉपिक में केवल एक टॉपिक बचेगा, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर, और उसके साथ में एक टॉपिक और है। ये दोनों टॉपिक मैंने रिकॉर्डेड वीडियो में बहुत अच्छा पढ़ा रखा है और मैं आज तक उससे अच्छा नहीं पढ़ा पाया। उसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि उसमें मैंने प्रैक्टिकली समझा रखा है। तो लास्ट में 28 मिनट का एक वीडियो देखने के लिए आपको बोलूँगा और आपको खुद बताऊंगा यहाँ पे मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, तब आपको समझ में आएगा सर वो वीडियो देखने के लिए क्यों बोल रहे हैं। और उस वीडियो को देखने के बाद आपकी आत्मा तृप्त हो जाएगी। तो मोटे मोटे तौर पे अभी आपको मेरे से बस दो डेरिवेशन और सीखने हैं, तो प्लीज़ मेहरबानी करके थोड़ा ध्यान दीजिए, वो दो डेरिवेशन अपन करेंगे। शुरू करें? चलो प्लीज़ बच्चों हैं अच्छे से सुनना।
अब हम जो डेरिवेशन करने जा रहे हैं वो बड़े शानदार डेरिवेशन है। एक तो बहुत सिंपल है, एक थोड़ा सा अच्छा है। वो डेरिवेशन है, लिखो हेडिंग, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल। लिखो, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, बेटा मैं न्यू ncert के हिसाब से करा रहा हूँ, ओल्ड ncert में एक आध टॉपिक एक्स्ट्रा थे टोरोइड वगैरह, वो मैं यहाँ नहीं ले रहा हूँ, अभी न्यू ncert के हिसाब से ले रहा हूँ। बिहार बोर्ड वाले बच्चों को रफ्तार में मैं अलग से कराऊंगा वो टॉपिक, तो परेशान नहीं होना है, ठीक है। टोरोइड बिहार बोर्ड वाले बच्चों को अलग से पढ़ाया जाएगा रफ्तार के अंदर। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे धारावाही चालक पर, धारावाही चालक पर, धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल, धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल। ध्यान से देखना इस टॉपिक को, चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल। इसको इंग्लिश में बोलते हैं force on a, force on a current carrying conductor. वैसे मैंने पढ़ा रखा है ये सारे टॉपिक, अगर आपको टोरोइड पढ़ना है मेरे से, आपको कुछ नहीं करना है, नेट पे जाके सर्च करना है टोरोइड by Ashish Sir, आ जाएगा वीडियो, कोई दिक्कत नहीं है। तो force on a current carrying conductor placed on, placed in a, placed in an uniform magnetic field, placed in an uniform magnetic field, placed in an uniform magnetic field, placed in an uniform magnetic field. ठीक है, शुरू करें, चलो स्टार्ट करें। इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, एग्जाम में आता भी है, और ये नहीं आएगा तो इसका एक भाई है, इसके ठीक बाद में उसको पढ़ना है अपन को, वो एग्जाम में आ जाएगा। अगर ये नहीं आएगा तो वो आ जाएगा, पर ये आ जाते हैं एग्जाम में। शुरू करें बेटा। आपने अपन ने ऐसा मान लिया कि अपने पास एक चुंबकीय क्षेत्र है इस दिशा में, ये अपन ने एक चुंबकीय क्षेत्र ले लिया, इस डायरेक्शन में हमारे पास एक चुंबकीय क्षेत्र है ऐसे।
और ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, ये एक एक समान चुंबकीय क्षेत्र है। इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में अपन ने एक चालक को रख दिया। इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में अपन ने एक चालक को रख दिया। इस चालक के अंदर यहां से करंट जा रही है इस डायरेक्शन में, और मान लेते हैं जो आवेश वाहक है हम पॉजिटिव लेके चल रहे हैं, अगर इलेक्ट्रॉन लेंगे तो वो इस करंट के डायरेक्शन के विपरीत होगा। हम यहाँ प्लस को लेके समझ रहे हैं, तो प्लस जो आवेश है वो करंट के डायरेक्शन में जाएगा, इलेक्ट्रॉन करंट के विपरीत चलता है। हमने प्लस को लेके समझना शुरू किया है, तो इस तरह से चल रहा है। और आपको पता है कि जब भी आवेश वाहक चलता है किसी भी चालक में तो उसकी स्पीड थर्ड चैप्टर में आप पढ़ चुके हो, अपवहन वेग वीडी के बराबर होती है। मान लेते हैं विद्युत क्षेत्र से जो एंगल बन, चुंबकीय क्षेत्र से एंगल बन रहा है वो थीटा बन रहा है, चुंबकीय क्षेत्र से एंगल बन रहा है वो थीटा बन रहा है। तो भाई जिस तरफ करंट है, वैसे अगर आप चाहें तो एक काम कर सकते हैं, अगर आपको इलेक्ट्रॉन को लेकर ही समझना है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ, आप इलेक्ट्रॉन को लेकर ही समझ लो। ऐसा मान लो कि इलेक्ट्रॉन करंट के डायरेक्शन ये है, करंट के डायरेक्शन ये है, ठीक है, और इसके विपरीत है आवेश वाहक। मैंने अभी उसका नाम इलेक्ट्रॉन नहीं दिया, मैंने अभी क्यू को नेगेटिव नहीं बोला, प्लस मान के ही कर रहे हैं। जब नेगेटिव आ जाए तो डायरेक्शन चेंज कर देना, इतना ही है, और कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इलेक्ट्रॉन ले भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं, बस लास्ट में क्यू की जगह क्या रखना होगा, माइनस का ई, घबराना नहीं है, फॉर्मूला हमारा बन जाएगा। ये एंगल आपने ले लिया थीटा, पक्का बेटा। अब ध्यान से देखना, मैं लिख रहा हूं एक आवेश वाहक पर, एक आवेश वाहक पर, एक आवेश वाहक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल, एक आवेश वाहक पर, एक पे देख रहे हैं अपन, एक आवेश वाहक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल, इसको चेक करेंगे कि एक आवेश वाहक पर, सिंगल एक पर, एक आवेश वाहक पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा बल कितना लग रहा है। ये बल क्या होता है बेटा, आपको अच्छे से पता है, क्यू वी क्रॉस बी, या फिर वैसे लिखें तो Q V B sine theta. अगर हम यहां के हिसाब से लिखना चाहें, इधर के हिसाब से, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि उसको कैसे लिखेंगे अपन? आवेश को तो अपन ने क्यू मान लिया, जो आवेश वाहक करंट के टाइम पे जिस स्पीड से चलता है उसको थर्ड चैप्टर में ड्राइव कर चुके हैं अपन, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, अपवहन वेग। तो यहां पे, यहां पे जो वेग होगा वो होगा वीडी, तो Q V B sine theta. हमने समझ लिया है कि वीडी का जो एंगल बन रहा है चुंबकीय क्षेत्र से वो कितना है, थीटा है। क्लास कितनी देर और चलेगी? 20-25 मिनट और चलेगी बस, डन। तो एक आवेश वाहक पर जो बल लग रहा है, समझना, करंट फ्लो कर रही है, एक आवेश वाहक पर जो बल लग रहा है उसका फॉर्मूला होगा F बराबर Q V B sine theta, Q V B sine theta, Q V B sine theta. तो क्यू वी क्या होगा? अपवहन वेग। अब संपूर्ण चालक पर बल लिखते हैं, अब संपूर्ण चालक पर बल, अब लिखते हैं अपन, अब संपूर्ण चालक पर बल कैसे लिखोगे? एक आवेश वाहक पर बल, एक आवेश वाहक पर बल गुणा चालक में कुल आवेश वाहकों की संख्या, चालक में कुल आवेश वाहकों की संख्या, चालक में कुल आवेश वाहकों की संख्या, चालक में कुल आवेश वाहकों की संख्या। तो आप संपूर्ण चालक पे बल कैसे लिखेंगे? एक आवेश वाहक पे जितना बल लग रहा है गुणा कितने आवेश वाहक है उन सबको गुणा कर दो। तो भाई एक पे बल लग रहा है गुणा कितने आवेश वाहक है आपके पास, ऐसे पूरे चालक पे बल निकल करके आ जाएगा। ठीक है भाई, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। अब अपन को मोटे मोटे तौर पे क्या निकालना है भाई? एक आवेश पर जो बल है, एक आवेश वाहक पे जो बल है वो तो अपन निकाल चुके हैं, ये रहा, ये तो निकल चुका है। हमें निकालना है चालक में कुल आवेश कितना है। चलो निकालते हैं। इसके लिए थोड़ा अलग कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। माना, माना चालक के एकांक आयतन में, एकांक आयतन में, माना चालक के एकांक आयतन में, माना चालक के एकांक आयतन में आवेश वाहकों की संख्या, आवेश वाहकों की संख्या, आवेश वाहक कौन है वैसे पता है ना आपको, इलेक्ट्रॉन ही है। और इलेक्ट्रॉन भी कौन से, मुक्त इलेक्ट्रॉन। जिस बच्चे ने current electricity बहुत डीप में अच्छे से पढ़ा होगा, मैंने पढ़ाया था, बताया था आपको कि एक्चुअल में आवेश वाहक कौन होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन ही होते हैं, है ना। तो चालक के एकांक आयतन में आवेश वाहक, बात किसकी हो रही है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की। तो चालक के एकांक आयतन में आवेश वाहकों की संख्या, एकांक आयतन में अपन मान लेते हैं कि आवेश वाहकों की संख्या कितनी है, एन है बेटा, ठीक। अगर एकांक आयतन में आवेश वाहकों की संख्या अगर एन है तो आपके चालक का कुल आयतन कितना होगा, सोचो। चालक का कुल आयतन कितना है, सोचो। चालक का कुल आयतन कितना है। अगर अपन चालक का कुल आयतन निकालने की सोचें तो बताओ कमेंट करके चालक का कुल आयतन कितना है, सोचिए। बेलन का आयतन कैसे निकलता है, मान लेते हैं कि चालक की जो लंबाई है, कलर चेंज करना ही पड़ेगा, मजा नहीं आएगा जीवन में अदरवाइज। तो मान लेते हैं, मान लेते हैं कि चालक की जो कुल लंबाई है वो L है और इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो है वो कैपिटल A है। तो मान लेते हैं चालक की कुल लंबाई L है और इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल A है, ठीक है। तो अब इधर ध्यान दो मेरी बात पे, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो चालक का कुल आयतन कैसे निकालोगे, चालक का कुल आयतन कैसे निकल करके आएगा, A इंटू एल आ जाएगा, क्योंकि बेलन का आयतन होता है उसके गोलाकार भाग का क्षेत्रफल गुना उसकी लंबाई। तो यहां पर अपन ने मान लिया कि हमारा ये बेलन के रूप में है, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है, उसकी लंबाई एल है, तो आयतन आ जाएगा ए एल। अब एकांक आयतन में आवेश वाहक इतने हैं और हमारे पास चालक का आयतन इतना है, तो चालक के पूरे आयतन में कुल आवेश वाहक कितने हुए? तो अब अब चालक में कुल आवेश वाहक कितने होंगे? चालक में कुल आवेश वाहक होंगे, बताओ ना दोस्त, बताओ ना दोस्त, अरे बताओ ना दोस्त कितने होंगे? N into A into L, सही है, हो गया फिर तो आपका काम, यही तो चाहिए था आपको। तो ये N into A into L आप यहां रख सकते हैं, खत्म बात। तो अब आपका संपूर्ण चालक पे बल का फॉर्मूला क्या निकल करके आ रहा है? एक आवेश वाहक पे बल ये रहा और ये रहा आवेश वाहकों की संख्या, तो N into A into L को आप गुणा कर सकते हैं।
Q V D sine theta से। अब थोड़ा सा इसको रीअरेंज करके लिखें तो N Q A V D L sine theta ऐसे लिख देता हूँ। सब कुछ लिखा हुआ है, बस मैंने थोड़ा सा आगे पीछे करके लिख दिया उसको, है ना। देखो ऐसे आगे पीछे करके लिख सकते हैं क्या? अब बताओ यहाँ पे कुछ बन रहा है क्या? आप पढ़े लिखे बच्चे हो, काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हो, बताओ यहाँ पे कुछ बन रहा है क्या? बताओ बेटा देख करके यहाँ पे कुछ बन रहा है क्या? कुछ बन रहा है क्या? एक मिनट, हम्म, हाँ, आपने थर्ड चैप्टर में पढ़ा था, तो ई की जगह क्यू है, एक ही तो बात है। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे I is equals to N E A V D, ये आई बन जाएगा। तो यहाँ से आपका आ जाएगा एफ बराबर आई, एक चीज़ रह गई बी, बी रह गया ना, जल्दी जल्दी मैं बी लिखना भूल गया, तो यहाँ बी भी तो आएगा, यहाँ बी भी तो आएगा, जल्दी जल्दी में बी लिखना रह गया, कोई बात नहीं, अभी लिख देते हैं। हम्म, तो ये आ जाएगा I L B sine theta, ठीक है। और इसमें अगर आपको वेक्टर चाहिए तो I L cross B. अब अगर इसमें आपको डायरेक्शन चाहिए हो तो आप एल से उंगलियां किसकी तरफ घुमाओगे, बी की तरफ, और एल की डायरेक्शन वही होगी जो करंट की है। अभी इस डायरेक्शन को अपन अच्छे से देखेंगे, क्लियर। चलिए साहब, तो मज़ा आ गया आपको। अब आ गया है समय इस दिन के आखिरी डेरिवेशन को करने का। अब आप इस दिन का आखिरी और सबसे शानदार डेरिवेशन करने जा रहे हो, ठीक है। तो बहुत बहुत बधाई आप सभी को, आप इस दिन का आखिरी और सबसे, कह सकते हो सबसे शानदार derivation, one of my favourite, you are going to do that. शुरू करें।
बस सबसे पहले इस फॉर्मूले का मतलब अच्छे से समझ लेना, नहीं तो तुम्हारा, तुम्हारे साथ हो जाएगी बचीड़। क्या हो जाएगी? बचीड़। तो अगर आपको बचीड़ से बचना है तो आपको इस फॉर्मूले का मतलब अच्छे से समझना पड़ेगा। अगर आपने फॉर्मूले का मतलब अच्छे से नहीं समझा तो आपके साथ क्या हो जाएगी? बचीड़। तो बचीड़ से बचने के लिए आपको इस फॉर्मूले का मतलब अच्छे से समझना पड़ेगा। फॉर्मूले का मतलब क्या है? बल का फॉर्मूला है I L B sine theta. ध्यान से देखना, इसमें करंट है चालक की खुद की, इसमें चुंबकीय क्षेत्र है सामने वाले का जो इस चालक पे बल लगा रहा है। ये चुंबकीय क्षेत्र इसका थोड़ी है, ये तो घूम रहा था, ये तो घूम रहा था, घूमते घूमते आ गया, तो ये इसकी करंट खुद की है। तो चालक के पास, चालक के पास खुद की करंट है। हाँ, मोए मोए हो जाएगा। चालक के पास खुद की करंट है, चालक के पास खुद की करंट है। चुंबकीय क्षेत्र सामने वाले का है जो इस चालक पे बल लगा रहा है। ये थीटा अगर आपको ashish sir का कैप्सूल चाहिए तो सिंपल भाषा में ये करंट और बी के बीच का एंगल देख लेना। पर ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग सही नहीं है। फिजिक्स के अकॉर्डिंग ये जो एंगल है ये इन दोनों के बीच में है, एल व बी का एंगल, ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग है। पर एल का, एल का एंगल वही एल वेक्टर का वही डायरेक्शन होगी जो करंट की होगी। तो इसलिए अगर आप ashish sir के कैप्सूल की बात, ये गलत है वैसे स्टेटमेंट, ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग गलत है, पर तुम्हारे समझने के लिए ठीक है कि करंट और बी के बीच का एंगल वही होगा। अब देखो एल की डायरेक्शन क्या होती है जो करंट की होती है। अब आई वेक्टर, आई तो करंट, आई तो वेक्टर होता नहीं है, तो इसलिए हमें एल वेक्टर बनाना पड़ता है यहाँ पे। पर एल वेक्टर की डायरेक्शन वही है जो करंट की है, तो ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग सही है। तो एग्जाम में ये लिखना, ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग सही है, पर क्वेश्चन करते वक्त आई और बी के बीच का एंगल लेके रख सकते हो, ठीक है। पर ध्यान रखना ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग गलत है, ये फिजिक्स के अकॉर्डिंग सही है। ओके बच्चा, अब इस बात को जो जितना अच्छे से याद रखेगा उसको आ जाने वाला है जीवन का मजा, क्योंकि अब आप बहुत शानदार वाला टॉपिक करने वाले हो ashish sir के कैप्सूल में। ये लिख के रख लेना कहीं पे भी, पर एग्जाम में ध्यान रखना, ये मत लिखना बचीड़ पड़ जाएगी नहीं तो। ओके चलो, तो मक्खन होगा कि बचीड़ पड़ेगी इसी बात पर डिपेंड करता है कि तुम कितने अलर्ट हो।
ओके साहब, बढ़े आगे। अब हेडिंग लगाएं, दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल। दो समांतर धारावाही, दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल। अब अपन क्या निकालेंगे? अब अपन निकालेंगे दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल, force between two parallel conductors. बहुत मजा आएगा इसमें आपको, ठीक है, शुरू करें। तो आपके पास दो वायर हैं, एक ये वायर है और दूसरा वायर ये है, इसके समांतर है ये। दोनों में धारा एक ही डायरेक्शन में है, इसमें भी धारा ऊपर की तरफ है, करंट आई, इसमें इसमें करंट मान लेते हैं I one है, ये पहला वाला कंडक्टर है, ये दूसरा वाला कंडक्टर है, इसकी करंट I one मान लो, इसकी करंट I to मान लो। खेल शुरू करें। <clears throat> प्यारे बच्चों, क्योंकि आज का आखिरी डेरिवेशन है तो मैं चाहता हूं कि इसको अपन एकदम जोश के साथ पढ़ें, क्योंकि इसमें 90% कंसेप्ट है, 10% फॉर्मूला, 10%, केवल 10%, 90% साहब इसमें कंसेप्ट है। तो जो बच्चा इतना मेरे साथ सफर तय, अब देखो मैं कहता हूं ना कंपटीशन बहुत कम है, 1500 बच्चों से आज की क्लास शुरू हुई थी, 500 बच्चे बचे हैं वैसे ही बाहर। इसलिए बोल रहा हूं, रफ्तार से पढ़ने वाले हजारों बच्चे हैं साहब। जब रफ्तार बैच लॉन्च हुआ था तो 2000 एडमिशन हो गए थे दो दिन में ही रफ्तार में, अभी तो पता नहीं कितने हो गए होंगे। तो भारत के कितने बच्चों ने रफ्तार बैच लिया है? पहली बात तो भारत के पता नहीं कितने हिंदी माध्यम के बच्चे हैं, उनमें से इतने से बच्चे ऐसे हैं जो asl पर जुड़े हुए हैं पढ़ने वाले हमारे, और उस बच्चों में से भी रफ्तार बैच में जुड़ने वाले बच्चे देख लो आप। और मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, रफ्तार बैच के अंदर भी बहुत ऐसे कम बच्चे होंगे जो लास्ट तक बने रहेंगे, हार मान जाते हैं एक दो दिन के अंदर। तो सबसे पहले तो आप देखो आपकी खुद की क्लास में कंपटीशन नहीं है।
तो घबराने की और डरने की तो जरूरत है ही नहीं। जो लास्ट तक टिका रहा भाई साहब हो जाएगा उसका। Hard work beats talent if talent doesn't work hard. लिख लो इसको कहीं पे भी। हार्ड वर्क, मेरी ये बात याद रखना हमेशा, हार्ड वर्क बीट्स टैलेंट। मेहनत एक टैलेंटेड बंदे को भी पीछे कर सकती है यदि टैलेंटेड बंदा मेहनत नहीं करे। If talent doesn't work hard. Ashish sir ने जिंदगी में एक बात बोली थी, उस बात को नोट कर लो। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप में टैलेंट की कमी है, कोई बात नहीं, मेहनत कर ले भाई। तो hard work beats talent if talent doesn't work hard. और सोचो, अरे सोचो, अरे सोचो, what happen, what will happen, क्या होगा यदि टैलेंट वर्क्स हार्ड। अगर टैलेंटेड ने मेहनत शुरू कर दी तो क्या होगा, सोचो। तो ये बात उन दोनों बच्चों के लिए है जो टैलेंटेड है, मेहनत कर ले, नहीं तो निकल जाएगा कोई आगे। क्योंकि अगर तू मेहनत कर लेगा तो सोच, इफ टैलेंट वर्क्स हार्ड, भाई साहब क्या ही होगा। और कोई बात नहीं, आपको ऐसा लगता है आप में टैलेंट नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। Hard works beat talent because most of the time talent doesn't work hard. तो क्यों डर रहा है भाई? अरे क्यों डर रहा है? घबराओ मत। छह बजे पढ़ाना शुरू किया था, टाइम क्या हो रहा है? ओहो साढ़े दस हो गई। तो निकल लिए भाई, निकल लिए। कोई होगा महान, सोच रहा होगा मेरे को तो आता है, तो टैलेंटेड तो निकल लिया। अगर कोई यहां पे ऐसा है जिसको आता है और फिर भी बैठा है, तो तुम ये हो। और जब ये होता है ना तो मचता है। और अगर ये नहीं हो तो इसमें से इसमें से कोई एक हो। तो अगर तुम इसमें से कोई एक हो तो भी तुम जीत में हो, और तुम इसमें से एक हो तो भी तुम जीत में हो। बट देखो तो सही, कंपटीशन हैज रिड्यूस्ड मेरा बच्चा, कंपटीशन हो चुका कम, कंपटीशन कम हो चुका। घबराने वबराने की जरूरत नहीं है, बस रफ्तार में लगे रहना और टिके रहना लास्ट तक। अगर आप रफ्तार में लास्ट तक टिके रहे तो result is just a result is just a by product, result बस एक बाय प्रोडक्ट है। इस बात को ध्यान रखना हमेशा कि ashish sir ने ये बात बोली थी। ठीक है बॉस, बढ़े आगे, खत्म करते हैं इस डेरिवेशन को। फिर आ गया जोश, आ गया, शुरू करें, चलो। तो इसकी करंट I one, इसकी करंट आई टू। अब मजा आएगा, इधर फोकस भाई साहब, मान लेते हैं इनके बीच की दूरी डी है, ये यहां पर विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। तो ये वाले तार में जो करंट फ्लो हो रही है, कम ऑन, इस वाले तार में जो करंट फ्लो हो रही है वो यहां पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगी। दिशा निकाल लें, करंट की डायरेक्शन में अंगूठा कर दीजिए, किस पॉइंट पे चेक करना है उस तरफ उंगलियां कर दीजिए, हथेली बताएगी डायरेक्शन, अंदर की तरफ मतलब क्रॉस। और ये चुंबकीय क्षेत्र किसका है? B1 का है। इसका चुंबकीय क्षेत्र यहां पे आएगा और इसका चुंबकीय क्षेत्र यहां पे आएगा। अंगूठा कर दीजिए करंट की डायरेक्शन में, जिस पॉइंट पे चुंबकीय क्षेत्र देखना है उंगलियां कर दीजिए, हथेली बताएगी चुंबकीय क्षेत्र। तो इसका चुंबकीय क्षेत्र यहां पर है, डॉट की फॉर्म में है। और क्योंकि बात हो रही है येलो और कलर चल रहा है तो इसका कलर यहां पे ले आता हूं, इसका चुंबकीय क्षेत्र डॉट के फॉर्म में है, B2 है। ओके, और अगर आपको कुछ ज़्यादा ही कलर से प्यार है तो इसको भी चेंज कर लेते हैं, इसका कलर भी वाइट कर देते हैं, इसका कलर भी वाइट कर देते हैं, और इसका कलर, ओहो गोला कहाँ चला गया, इधर आओ बेटा, इसका कलर भी येलो कर देते हैं और इसका कलर भी येलो। अब आपको बढ़िया समझ में आएगा। तो इसकी करंट के कारण यहां चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ और इसके करंट के कारण यहां चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ। किसी तार से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का फॉर्मूला क्या होता है, याद करो। एक तार के कारण आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का फॉर्मूला होता है mu naught I upon two pi R, mu naught I upon two pi R, mu naught I upon two pi R, two pi R, mu naught I upon two pi R, mu naught I upon two pi R. तो mu naught I upon two pi R. तो एक करंट आई फ्लो कर रही है, आर दूरी पे कितना होगा, mu naught I upon two pi R, सही है।
तो B1 का मान कैसे निकालोगे? तार एक के कारण चुंबकीय क्षेत्र कैसे निकालोगे? म्यू नॉट, करंट कितनी है इसमें? I one. और इसके कारण कितनी दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र देख रहे हो? डी दूरी पर, टू पाई डी। इसकी दिशा कैसी है? क्रॉस है साहब, अंदर की तरफ है। आया मजा? तार दो के कारण चुंबकीय क्षेत्र, तार दो के कारण चुंबकीय क्षेत्र, तार दो के कारण चुंबकीय क्षेत्र। अरे इसके कारण डी दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा? ये रहा। इसके कारण डी दूरी पर यहां चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा? तो B2 बराबर म्यू नॉट, करंट कितनी? I to. कितनी दूरी पे चेक कर रहे हो? डी दूरी पे, और ये डॉट की फॉर्म में है। बढ़िया बेटा, चलो अब अपन देखते हैं, अब आएगा मेन मजा शुरू। एक सवाल पूछ रहा हूं, मुझे जवाब देके बताना, इस तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? फर्स्ट तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? फर्स्ट तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? केवल मुझे इतना कमेंट करके बता दो। पहले वाले तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? पहले वाले तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? पहले वाले तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? पहले वाले तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? पहले वाले तार के ऊपर कौन सा चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा? वेरी गुड, मजा ही आ गया। मतलब अगर मैं एफ वन टू लिखता हूं तो यह होगा तार वन पर दो के चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल।
सही बात है ना? कैसे लिखेंगे देखो, एफ वन टू बराबर I L B sine theta, ऐसे लिखते हैं। अब ashish sir ने बताया था कि करंट खुद की, चुंबकीय क्षेत्र सामने वाले का, ध्यान से देखो, तो करंट आएगी खुद की, बल किस पे लग रहा है? तार वन पे, तो करंट आएगी खुद की, बल लगा कौन रहा है? सामने वाले का चुंबकीय क्षेत्र, तो यहां आएगा सामने वाले का चुंबकीय क्षेत्र। और एंगल क्या होता है? इसकी लंबाई ऐसे है, चुंबकीय क्षेत्र क्या है? चुंबकीय क्षेत्र बाहर की तरफ है, देख लो इसकी लंबाई ऐसे है और चुंबकीय क्षेत्र बाहर की तरफ है, एंगल कितना बन रहा है? नब्बे डिग्री, तो ये हो गया साइन नाइंटी डिग्री ऐसे। इसी प्रकार अगर आप लिखते हैं एफ टू वन, तो ये होगा तार दो पर एक के चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल, चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल। मजा आ जाएगा, अभी समझा दूंगा बढ़िया, चिंता मत किया करो, डरा मत करो ऐसे। <clears throat> तो एफ टू वन बराबर क्या हो जाएगा? I L B, I L B sine theta. देखें इसके ऊपर बल देख रहे हो तो करंट तो इसकी खुद की होगी, पर चुंबकीय क्षेत्र सामने वाले का होगा, तो चुंबकीय क्षेत्र होगा बी वन। एंगल करंट ऐसे है और चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ ऐसे, तो एंगल कितना बन रहा है? नब्बे डिग्री। तो एंगल है यहां पे भी नब्बे डिग्री। अब जरा बात डायरेक्शन की भी तो कर ली जाए, अब जरा बात डायरेक्शन की कर ली जाती है, ठीक है। अब डायरेक्शन की बात करते हैं। हे, इधर आओ। डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? एल से बी की तरफ उंगली घुमाएंगे, अंगूठा डायरेक्शन बताएगा। ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? ए से बी की तरफ उंगली घुमाते हैं, तो उस तार की करंट से उंगली घुमाओ उस चुंबकीय क्षेत्र की तरफ जो उस पर बल लगा रहा है, अपने आप डायरेक्शन आ जाएगी, कितना बल है, कौन सी डायरेक्शन है। चलो खेलते हैं, खेला हो बे, चलो आओ खेला हो बे, खेलते हैं। पहले वाले तार में करंट किस तरफ है? पहले वाले तार में करंट किस तरफ है? पहले वाले तार में करंट ऊपर की तरफ है, चुंबकीय क्षेत्र करंट ऊपर की तरफ, ये लो ये करंट है। चुंबकीय क्षेत्र किस तरफ है? डॉट, डॉट का मतलब होता है तुम्हारी तरफ, ये लो।
बेटा अभी तक कुछ टफ तो नहीं था। पहले वाले तार के कारण यहाँ चुंबकीय क्षेत्र लिख लिया, दूसरे वाले तार के कारण यहाँ चुंबकीय क्षेत्र लिख लिया, उसके बाद ये बल लगाएगा इसके ऊपर, इसका चुंबकीय क्षेत्र बल लगाएगा इसके ऊपर, तो इस पे बल कितना लगेगा, करंट इसकी चुंबकीय क्षेत्र सामने वाले का, इस पे कितना बल लगेगा, करंट इसकी चुंबकीय क्षेत्र सामने वाले का। अब तक तो कुछ किया ही नहीं है, अब तो बस आगे बढ़ना है, आगे करंट की डायरेक्शन के साथ खेलते हैं। आ जाओ आ जाओ, ध्यान दो, इसमें करंट ऊपर की तरफ, चुंबकीय क्षेत्र डॉट है बाहर की तरफ, ऐसे करंट की तरफ उंगली कर दो, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगली घुमाओ, करंट की तरफ उंगली, सॉरी सॉरी ऐसे ही करना है वैसे तो, ये लो करंट की तरफ उंगली कर दी, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाओ तो करंट की तरफ उंगली कर दो, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाओ, करंट की तरफ उंगली कर दो, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाओ, करंट की तरफ उंगली कर दो, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाओ, करंट की तरफ उंगली कर दो, चुंबकीय क्षेत्र पर घुमाओ। अंगूठा बताएगा बल की डायरेक्शन, तो बल की डायरेक्शन अंगूठा किस तरफ बता रहा है, बल की डायरेक्शन अंगूठा बता रहा है इस तरफ। वन पे लगने वाला बल दो के चुंबकीय क्षेत्र के कारण। ठीक है साहब, इधर देखो करंट किस तरफ है, ऊपर, चुंबकीय क्षेत्र कहां है, अंदर, ऐसे। करंट किधर है, ऊपर, इस पे जो चुंबकीय क्षेत्र बल लगा रहा है वो किस तरफ है, अंदर। तो चुंबकीय उंगली रख दो करंट की तरफ, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगली घुमाओ, उंगली रख दो करंट की तरफ, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ उंगली घुमाओ, किस तरफ आ रहा है अंगूठा, इधर। ये डायरेक्शन होगी एफ टू वन की। चिड़िया रानी बड़ी सयानी, अंडे दिए खास। बोलो आया मजा? बस लास्ट टॉपिक है बेटा, हो गया। <clears throat> ऊपर की तरफ करंट है, चुंबकीय क्षेत्र बाहर की तरफ है, ऐसे तुम्हारी तरफ। करंट से चुंबकीय क्षेत्र की तरफ घुमाइए अंगूठा, करंट डायरेक्शन बताएगा बल की। करंट से चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, ऐसे यूं घुमाइए, ये आ जाएगा। मतलब समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो समांतर धारावाही चालकों में आपस में क्या होता है, आकर्षण होता है।
अरे ये तो मजा वाला टॉपिक है। इसमें जो करंट है इसके कारण वहां चुंबकीय क्षेत्र अंदर, इसमें जो करंट है उसके कारण वहां चुंबकीय क्षेत्र बाहर। अब I L भी लगाएंगे, करंट ऊपर की तरफ है, चुंबकीय क्षेत्र बाहर की तरफ है, ऐसे घुमाया बल आ गया। करंट ऊपर की तरफ है, चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, घुमाया बल आ गया, खत्म। कहीं कंफ्यूजन हो वीडियो को पीछे लाके आप देख सकते हो। अब थोड़ा सा बचा गया है डेरिवेशन, हल्का सा वो कंप्लीट कर लेते हैं, बस अब मान रखना है। तो ये hard work beats talent, if talent doesn't work hard, ये वाली बात याद रखना, इसको भूल मत जाना बेटा। ये बात गोल्डन पॉइंट है, ये मेरे द्वारा आपको दिए गए, इसको ध्यान रख लेना। रफ्तार से पहले मैं आपको एक तगड़ी चीज़ दे रहा हूँ, ये गोल्डन पॉइंट, इनको मत भूल जाना। चलो साहब, तो डेरिवेशन आगे बढ़ाए, साइन 91 होता है, साइन 91 होता है, तो आगे वैल्यू करते हैं। एफ वन टू का मान कितना आ जाएगा देखना, एफ वन टू बराबर I one L B कितना है, बी टू कितना है, बी टू है mu naught I two upon two pi D, तो ये ये ना एल बी टू, और ऐसे एफ टू वन क्या है, एफ टू वन है I two L B one, sine ninety one हो गया। चलो मान रखें, तो यहाँ से F one two divide by L कर लेते हैं, इस एल को नीचे ले आते हैं, किसके बराबर होगा I one into B two के, तो बी टू का मान कितना है mu naught I two upon two pi D, और यहाँ से देखें तो ये हो जाएगा F two one divide by L बराबर I two L B one, तो आई टू बी वन का मान कितना है, बी वन का मान है mu naught I one upon two pi D. तो क्या आप यहाँ से देख पा रहे हैं कि क्रिया प्रतिक्रिया का बल हो गया भाई साहब, ये तो F one two upon L बराबर आ रहा है mu naught I one I two upon two pi D, और ये भी एकांक लंबाई पे जो बल लग रहा है F two one upon L जो है ये भी आ गया, सेम आ गया बेटा, mu naught I two I one I two upon two pi D. इसका मतलब ये गति के तृतीय नियम की पालना कर रहे हैं, एफ वन टू जो है वो बराबर है माइनस के एफ टू वन की, दोनों परिमाण में तो बराबर है, बस साइन में डिफरेंस है, देख लो ना साइन में अंतर है ना, ये इस तरफ लग रहा है इस तरफ लग रहा है, तो ये हो गया थर्ड लॉ ऑफ मोशन की पालना यहाँ पे हो रही है। एक और बात आप लिख सकते हो कंक्लूजन में कि समांतर धारावाही चालक, समांतर धारावाही चालक, समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को <clears throat> आकर्षित करते हैं। तो समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ठीक है, डन हो गया, चलो खत्म। अब दो टॉपिक हैं, उनके बारे में बताता हूं कि मैं उनको आपको रिकॉर्डेड कंटेंट से देखने के लिए क्यों बोल रहा हूं, उसके पीछे एक कारण है, हम आपको भी समझाते हैं। कैसा लगा ये टॉपिक वैसे, मजा आया आपको इसको पढ़ के? और इसलिए एक बात बोल दूं मैं आपको, जैसे मान लो अगर आपने ऐसा कोई सर्किट बनाया ना, यहाँ से करंट निकली और यहाँ जाकर के दोनों में डिवाइड हो गई। इस प्रकार का अगर आपने सर्किट बनाया ना, तो थोड़ी देर बाद पता है आप क्या देखोगे, अगर आपने इस प्रकार का कोई सर्किट बना लिया तो थोड़ी देर बाद बताऊं क्या होगा, थोड़ी देर बाद ये होगा कि ये समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को करने लग जाएंगे आकर्षित, और आप खुद देखोगे कि थोड़ी देर में आपका सर्किट ऐसा हो जाएगा, ये दोनों एक दूसरे को आकर्षित करते हुए ऐसे पास आ जाएंगे, क्योंकि समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। <clears throat> और ashish sir का कैप्सूल और लिख लो साथ में। अगर आपने प्रति समांतर ले लिया तो जैसे समांतर धारावाही चालक मतलब सेम डायरेक्शन में करंट चल रही है तो आकर्षित करेंगे, विपरीत करंट है तो प्रतिकर्षित करते हैं, ये ध्यान रखना। अगर समांतर धारा है, वापस सुन लो, अगर प्रति समांतर है, एक करंट ऊपर एक करंट नीचे, तो ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, भले आप खुद डायग्राम बना के करके देख लेना। अगर ये समांतर हैं ऐसे तो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो समांतर में आकर्षण होता है और प्रति समांतर में प्रतिकर्षण होता है। समांतर में आकर्षण होता है, समांतर में आकर्षण होता है और प्रति समांतर में प्रतिकर्षण होता है। ठीक है, बोलो साहब समझ आ गया क्या? देखो एक मिनट स्क्रीन जाएगी, उसके बाद वापस आ जाएगी, है ना, एक सेकंड स्क्रीन जाएगी आपकी।
हाँ जी, तो अब अगर आपको <clears throat> नेट पे जाके बस इतना सर्च करना है, यूट्यूब पे जाना है, मैं आपको लिंक दे दूंगा। वैसे अगर आप यूट्यूब पे जाएंगे तो आप सर्च करेंगे moving coil galvanometer class twelfth by Ashish sir, आपके पास वीडियो आएगा। एक लेक्चर नंबर 14 आएगा ये, एक आएगा 77 ये। इन लेक्चर्स को ध्यान से देखना बेटा। जब आप इन लेक्चर्स को ध्यान से देखेंगे तो आप पता है क्या पाएंगे, जब आप इन लेक्चर्स को ध्यान से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि इन लेक्चर्स के अंदर बहुत शानदार तरीके से प्रॉपर प्रैक्टिकल के साथ में आपको मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर समझा रखा है। देखो आप प्रॉपर प्रैक्टिकल के साथ आप खुद देख सकते हैं, मैंने मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर को उठा करके बाकायदा उसका प्रैक्टिकल करके समझाया हुआ है। तो आप इस प्रैक्टिकल से पूरा मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर अच्छे से पढ़ पाओगे। आप, आपको ये वीडियो अच्छा लगता है आप इस वीडियो से पढ़ लेना, नहीं तो ये भी एक वीडियो है, इससे भी आप आराम से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। इससे भी पढ़ सकते हो। इसके अंदर भी मैंने पूरा मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर लेके आया था मैं क्लास में, और मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर ला करके प्रॉपर तरीके से वो अंदर कैसे फंक्शन करता है, कैसे फंक्शन नहीं करता है, उसके बारे में अच्छे से समझाया हुआ है सब कुछ। देख लो आप बहुत प्यार से। मैं चाहता हूं कि आप यहां से इसको समझें, ये आपके लिए बेटर रहेगा। और एक चीज, क्योंकि इस पर प्रैक्टिकल है ना बेटा, तो प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ में समझेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है वो सुन लो। इसके साथ आपको एक वीडियो और देखना पड़ेगा, वो इसके डिस्क्रिप्शन में होगा, इसके ठीक पहले वाला 76 लेक्चर आपको और देखना पड़ेगा, क्योंकि उसमें, या फिर एक काम करना आप, तो मैं आपको सिंपल बताता हूँ, या तो 76 लेक्चर भी देख लेना इसका, मैं लिंक दे दूंगा आपको, या फिर इसकी प्लेलिस्ट है पूरी, उस प्लेलिस्ट में जब आप जाओगे तो एक ये टॉपिक और है आपका जिसमें आपको ये समझा रखा है चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर बल। तो चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर बल, ये टॉपिक भी आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि इस टॉपिक के अंदर भी बहुत शानदार तरीके से आपको धारावाही कुंडली पे कैसे बल लगता है ये समझा रखा है, तो ये आपको देखना पड़ेगा। इसमें भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। ये दो वीडियो है, एक 25 मिनट का वीडियो हो जाएगा और एक आपका लगभग 16 मिनट 17 मिनट का वीडियो है। तो ऐसे आपका थोड़ा देखो, इसमें प्रॉपर डायग्राम वायग्राम के साथ में समझाया हुआ है, ये देखो। तो ये इसके बाद आपको चल कुंडली गैल्वेनोमीटर समझ में आएगा। तो दो वीडियो के लिंक दे दूंगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, तो आप खुद सर्च कर लेना, मैंने आपको बता ही दिया है। एक तो लेक्चर 76 77 देख लेना, और अगर 76 77 नहीं देखना है तो मेरे पास तरीका है इस प्लेलिस्ट का, ये जो प्लेलिस्ट है इसका लेक्चर नंबर 12 और 13 देख लेना, 12 13 14 ये देख लेना आप, आ जाएगा आपके समझ में। ठीक है, तो बस बेटा इतना ही करना है, इसके अलावा कुछ है नहीं। ये दो तीन लेक्चर देखने से आपका काम बन जाएगा बचे हुए दो टॉपिक के लिए। और मैं चाहता हूँ आप ये लेक्चर देखो ताकि आपको समझ में आए, ताकि आपको समझ में आए कि हम लोग कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं। ऐसे भी पढ़ाते थे अपन पहले।
पहले ऐसे भी पढ़ाते थे अपन, बहुत मज़ा आता था ऐसे पढ़ाने में भी। जब ये, जब अपने पास स्मार्ट बोर्ड वगैरह नहीं था तो ऐसे बोर्ड के ऊपर समझाना पड़ता था, वाइट बोर्ड के ऊपर, और बच्चों को हंड्रेड परसेंट समझ में आए उसके लिए मैं कोशिश करता था कि इस तरह से चीज़ें लेके चलूँ, है ना। तो <clears throat> ये बात है बेटा, बड़ा मज़ा आता था यार उस टाइम पढ़ाने में। देखो आप प्रॉपर तरीके से आपके लिए डायरी वायरी सब लेके आए हैं, ये देखो, ये प्रॉपर डायरी वायरी अच्छे तरीके से, शानदार, मज़ा आ जाएगा। ये देखना यार आप प्लीज़, यही देखना, और ये देखो, ये देखो, बड़ा मज़ा आएगा आपको। ये देखो, अरे वाह क्या बात है, क्या बात है। बच्चों को लगता है कि ashish sir physics नहीं पढ़ाते थे। <laughs> फिजिक्स मैं 2019 से पढ़ा रहा हूँ बेटा, और जब ये स्मार्ट बोर्ड स्मार्ट बोर्ड नहीं हुआ करते थे ना, तो भी उस टाइम ऐसे इस तरीके से फिजिक्स पढ़ाई जाती थी, इतने शानदार तरीके से बच्चों को समझ में आ जाए, उसके लिए कुछ भी करना पड़े वो हम करते थे। तो इस प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, इस प्लेलिस्ट से आपको एक काम करना, थोड़ा सा यहाँ से शुरू कर लेना, लेक्चर नंबर 12, 13, 14, 15, ये चार लेक्चर देख लेना, और ncert क्वेश्चंस भी करवाए हुए हैं, देखना चाहो तो देख सकते हो। तो 13, 14, 15, लेक्चर नंबर 13, 14, 15, इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, अभी दे दूँ क्या इसका लिंक मैं आपको अभी दे देता हूँ ना यार, ऐसी क्या बात है। इस प्लेलिस्ट का लिंक दे रहा हूँ, इसके लेक्चर देख लेना आप, ठीक है। चैट बॉक्स में अभी ही लिंक दे देता हूँ ना मैं आपको, पेस्ट। अब तुम दो मिनट चैट नहीं करोगे ना तो मैं लिंक को पिन कर सकता हूँ, और तुम लोग चैट करते रहोगे तो मैं लिंक को पिन नहीं कर पाऊँगा। पिन मैसेज हो गया, ये लो, इस पे जाओगे सीधा आपका प्लेलिस्ट खुल जाएगी, और इस प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना फिर, ठीक है। अरे आपको तो प्लेलिस्ट का लिंक देना था ना मेरे को, देख लेना यार, यहाँ से शुरू कर देना, इसके बाद 12, 13, 14 यहाँ से देख लेना। ओके बढ़िया, कर लोगे? चलो साहब, तो ये था बेटा आपका चैप्टर, मज़ा आ गया आप लोगों को पढ़ा करके। तो इसी के साथ बस आज की क्लास में इतना ही, बाकी आपको मिल ही गया है लिंक, तो बड़ा मज़ा आया आपको पढ़ा करके। और हाँ, एक बार वो मैं जो हमेशा करता हूँ वो कर देता हूँ कि भाई ncert का कुछ टॉपिक छूट तो नहीं गया, क्योंकि बच्चे बोलते हैं सर ncert का कोई टॉपिक हमारा छूटना नहीं चाहिए साहब, तो ठीक है देख लेते हैं एक बार। ncert बुक्स, इसमें जाएंगे, आपका लेक्चर, आपका ट्वेल्थ क्लास है, आपका फिजिक्स है, आपका भौतिकी वन है, गो ओके, चैप्टर नंबर फोर है, आ जाओ इसके अंदर देख लें। तो आप चैप्टर नंबर फोर में आपको इन भाई साहब के ऑरेस्टेड भाई साहब के बारे में बता दिया, आपको पूरा समझा दिया कि भाई क्या होता है लॉरेंज बल। लॉरेंज बल पूरा कंप्लीट समझाने के बाद में आपको फिर ये पढ़ाया गया कि कैसे ये काम करता है, धारावाही चालक पे कितना बल लगता है, आइडियल साइन थीटा लास्ट में डेरिवेशन करवा दिया, उसके बाद न्यूमेरिकल भी करवा दिया, चुंबकीय क्षेत्र में गति कैसे होती है, देखो ये रहा, ये टॉपिक अपने कर लिया, हेलिकल गति कैसे होती है, कुंडलिनी गति कैसे होती है वो कर लिया, उसके बाद आपका बायोसावर्त का नियम कर लिया, बायोसावर्त के नियम के बाद में ये एक क्वेश्चन है जो आपके लिए होमवर्क मान लो, ये रिंग का डेरिवेशन तो अपन ने बहुत बुरी तरीके से किया, हर एक बच्चे को समझ में आए उसके लिए थालियों का भी प्रयोग किया, थाली का प्रयोग करने के बाद में ये देखो फिर आपका ये एम्पियर का परिपथीय नियम आया, उसके पश्चात आपका फिर सोलोनॉइड आ जाएगा, सोलोनॉइड से पहले ये सवाल करवा दिया गया, सवाल करवाने के बाद सोलोनॉइड परिनालिका पढ़ा दिया गया, टोरोइड आपके कोर्स में नहीं है। उसके बाद आगे बढ़े समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल, ये टॉपिक भी आपको अच्छे से करा दिया गया। उसके बाद में आपको दो टॉपिक का लिंक दिया गया, एक तो इस कुंडली के लिए और लास्ट टॉपिक आपका जो था वो था चल कुंडली, इन दोनों का आपको लिंक दिया गया और उसका कारण भी बताया गया कि लिंक में इतनी मेहनत से समझाया गया है विथ प्रैक्टिकल, तो आपको लिंक से ही पढ़ना चाहिए। और ये चल कुंडली गैल्वेनोमीटर भी आपको समझा दिया गया। तो बेटा <clears throat> कुछ भी नहीं छोड़ा है, सब कुछ कंप्लीट किया है। हाँ एक चीज़ रह गई यार, ये कन्वर्जन, ये रह गया यार गैल्वेनोमीटर का कन्वर्जन। जब आप चल कुंडली गैल्वेनोमीटर पढ़ोगे तो चल कुंडली गैल्वेनोमीटर में कन्वर्जन भी मैंने समझा रखा है। अब यहाँ पे जाके आप देखोगे ना, तो जब आप इसका अगला लेक्चर वगैरह देखोगे तो चल कुंडली गैल्वेनोमीटर में आपको कन्वर्जन भी समझाया गया है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं समझाया। एक बार देखें, इससे पहले हम कहाँ थे, ये तो ये लेके जा रहा है, उसमें देखना, उस लिंक प्लेलिस्ट में आपको कन्वर्जन भी मिल जाएगा गैल्वेनोमीटर से एमीटर, और नहीं मिलेगा तो लेक्चर नंबर 77 वाला जो था उसमें मिल जाएगा। ठीक है, चलिए साहब, तो परेशान नहीं होना है आपको, सब करा दिया गया है। और इसी के साथ बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, खुश रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें। और थैंक यू सो मच यार, आप लोगों ने इस क्लास को सक्सेसफुल बनाया उसके लिए। बस मुझे कमेंट चाहिए, और आज कमेंट में मुझे पता है क्या चाहिए, मुझे आज कमेंट में ये चाहिए, आपको याद रखना है ये कि hard work beats talent if talent doesn't work hard, और what will happen if talent work hard. तो अब आप किस कैटेगरी में फिट होते हो देख लो, बट आप ध्यान रखना मेहनत तो आपको करनी ही है। अब परसों से आपका रफ्तार शुरू हो रहा है और कल आपके पास आ जाएगा रफ्तार का टाइम टेबल। तो कल टाइम टेबल रफ्तार का जो है मैं अपलोड करूंगा। बेटा प्लीज़ आज एक मेहनत आपसे रिक्वेस्ट है कि आज जो भी क्लास हुई है आप कमेंट जरूर करेंगे, सभी बच्चे जितने भी लाइव हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे क्लास कैसी लगी, मैं आपके सारे कमेंट पढ़ूंगा। Thank you so much, hashtag जिद कर, हम ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे। और ये तो केवल ट्रेलर था, पूरी पिक्चर जो है वो रफ्तार नाम की पिक्चर जो है वो अभी बाकी है। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। asl आपके साथ था, है और रहेगा। मैं आपके साथ था, हूँ और रहूँगा। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो, बस ऐसे ही पढ़ते रहो और कमेंट कर देना। जय हिंद। कमेंट जरूर करना, फिर से बोल रहा हूँ, कमेंट जरूर करना, लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और अपने जूनियर्स को भी बताना। अब आपको देखो, पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, शेयर करना इंपॉर्टेंट होता है। अपने जूनियर्स को बताना कि आपको पढ़ना चाहिए यहाँ से, अगर आपको अच्छा लगता है तो।